हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप लोग एकदम मस्त हो गए। सो मैं हूँ तान्या मुंजाल। सो बच्चा आज हम शुरुआत करते हैं हमारे Indian economics से। चैप्टर नंबर वन है आपका। चैप्टर का नेम आप देख पा रहे हो बेटा, Indian economy on the eve of independence, यानी just before the independence. Eve of independence का मतलब है, ईव ऑफ independence का मतलब, independence का मतलब क्या होता है? आजादी। ईव ऑफ independence का मतलब है a day just before the independence, यानी independence से जस्ट बिफोर हमारे देश की क्या हालत थी, हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो बेटा इस चैप्टर में बेसिकली मैं क्या बात कर रही हूँ, हम क्या पढ़ेंगे? एक तो हम ये पढ़ेंगे कि अंग्रेजों के आने से पहले हमारे देश की क्या हालत थी और अंग्रेजों के आने के बाद यानी independence से पहले तक हमारे देश की क्या हालत थी, हम वो पढ़ेंगे। इवन independence के बाद भी हम थोड़ा बहुत पढ़ेंगे कि independence होने के बाद हमारे देश की क्या सिचुएशन थी, उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। ठीक है जी, तो शुरुआत करें। सो अपनी नोटबुक वगैरह पेन वगैरह लेके बैठिए, साथ के साथ नोट्स बनाइए, बढ़िया तरीके से मेरे साथ पढ़ाई करें, बहुत मज़े से स्टोरी की तरह पढ़ेंगे, मज़े से कहानी की तरह समझेंगे। एक इस चैप्टर को एक मूवी की तरह समझना, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। देखो इकोनॉमिक्स, Indian economics एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप इंटरेस्टिंग बनाना चाहो तो उतनी ही इंटरेस्टिंग है और उसको आप जितना बोरिंग बनाना चाहो वो उतनी ही बोरिंग लगती है आपको। ठीक है, तो हम इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ेंगे। चलिए जी, तो एक बार शुरुआत करते हैं बच्चा। आज की क्लास में क्या-क्या टॉपिक्स करने वाले हैं, तो ये आपकी देख पा रहे होंगे, ये सारे हम टॉपिक्स करेंगे। सबसे पहले कॉलोनियल रूल क्या है, स्टेगनेंट economy क्या है, Indian economy before colonial period ये क्या टॉपिक है, ये सारे टॉपिक्स हम कवर करेंगे। एक एक करके टॉपिक को समझेंगे। अभी सिर्फ टॉपिक्स के नेम मेंशन कर रही हूँ मैं। Agriculture and industrial sector on the eve of independence, इसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, फेमिनिज्म क्या होता है, फेमिनिज्म इन इंडिया के बारे में हम समझेंगे। पार्टीशन ऑफ द कंट्री, जब देश का बंटवारा हुआ था और उसमें क्या इंपैक्ट पड़ा था एग्रीकल्चर सेक्टर पे, हम उसके बारे में बात करेंगे यहाँ पे। Foreign trade under British rule, ये वाला टॉपिक करेंगे। Infrastructure on the eve of independence, इसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे Indian economy during British rule, यानी अंग्रेजों के समय में हमारे देश की क्या हालत थी, हम उसके बारे में जरूर पढ़ेंगे। उसके बाद कुछ और टॉपिक्स हैं आपके, आपके इस चैप्टर में। Demographic profile during the British rule, ठीक है, पॉपुलेशन सेंसस क्या है, was there any positive impact of the British rule, British rule in India, ये टॉपिक है। लास्ट में आपका एक सुएज कैनाल का भी टॉपिक है। ठीक है जी, तो इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ऐसा नहीं है कि चैप्टर इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ से बेटा आपका एक नंबर का क्वेश्चन, दो नंबर का क्वेश्चन, तीन नंबर का क्वेश्चन, चार नंबर का क्वेश्चन, छह नंबर का क्वेश्चन, कुछ भी बन सकता है। तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ाई करते हैं। चलिए जी, सो शुरुआत करते हैं। चलिए जी, तो ये जो आपको डेफिनेशन लिखी हुई है, कॉलोनियल रूल क्या है या स्टेगनेंट economy क्या है, ये आपकी किताब में नहीं मेंशन होगी, लेकिन ये जो वर्ड है, ये जो वर्ड है ना कॉलोनियल रूल, ये जो वर्ड है स्टेगनेंट economy, ये आप देखोगे इस चैप्टर में काफी बार रिपीट होते हैं। ठीक है जी, तो सबसे पहले इसका मतलब ही समझ लेंगे कि होते क्या। ठीक है, तो चैप्टर की शुरुआत करने से पहले अगर मैं आपको बता दूं तो इस चैप्टर में हम भारत और अंग्रेजों का उसके बारे में पढ़ेंगे। आपको पता है हमारे देश को अंग्रेजों ने कम से कम 200 वर्ष तक क्या बना के रखा था, गुलाम बना के रखा था। हमारा देश जो सोने की चिड़िया कहलाता था, अंग्रेजों ने हमारे क्या कर दिए थे, पंख काट दिए थे, है ना। तो हमें क्या बना दिया था, कम से कम 200 वर्ष तक हमें क्या बना के रखा था, गुलाम बना के रखा था। अगर आपको पता है हमारे देश को आज़ादी कब मिली थी, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, एक नंबर के एमसीक्यू में भी आ जाता है, हमारे देश को आज़ादी कब मिली थी, independence कब हुआ था हमारे देश का, independence, independence डे कब होता है भाई, independence डे कब होता है भाई, फटाफट से बताइए। फिफ्टींथ अगस्त 1947 में हमारे देश को क्या मिली थी, आज़ादी मिली थी। बहुत स्ट्रगल किया, बहुत बहुत ज़्यादा, कितने लोग, कितने लोग मरे थे हमारे देश को आज़ादी दिलवाने में, आपको पता है, ठीक है। लेकिन 1947 में जो हम कह रहे हैं ना आज़ादी मिली थी, independence डे हुआ था, लेकिन पूरी तरह हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था, स्वतंत्र नहीं हुआ था, पूरी तरह हमारे देश को आज़ादी नहीं मिली थी। यानी अंग्रेज़ों को दफा करने में उसके बाद भी हमें तीन साल और लग गए थे। ऐसा नहीं है कि 1947 में आज़ादी मिल गई तो सारे के सारे अंग्रेज सारे के सारे उसी टाइम चले गए थे, नहीं, फिर भी हमें तीन और साल लगे थे अंग्रेज़ों को पूरी तरह हमारे देश से दफा करने में, ठीक है जी। तो इसलिए हमारे देश का जो रिपब्लिक डे आता है, हमारे देश का जो रिपब्लिक डे कब आता है, फटाफट से बताइए। 26 जनवरी 1950 में हमारे देश को रिपब्लिक मिली थी, यानी पूरी तरह आज़ादी हमारे देश को कब मिली थी, 1950 में मिली थी, यानी तीन साल लग गए थे हमारे भारत को अंग्रेजों को पूरी तरह दफा करने में। तो ये चैप्टर पूरा आप समझ ही पा रहे होंगे, हम इंडिया और अंग्रेजों के यानी ब्रिटिश की बात कर रहे हैं, तो ये चैप्टर पूरा उस पर, ठीक है जी। चलिए जी, तो बेटा शुरुआत करते हैं, धीरे धीरे आप देखते जाओगे कि चैप्टर में क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। सबसे पहले हम समझते हैं बेटा कॉलोनियल रूल क्या है, ये डेफिनेशन वर्ड क्या है, what is colonial rule. Colonial rule का मतलब क्या होता है बेटा, जब एक देश यानी one, one country rule over the other country, यानी जब एक देश दूसरे देश को गुलाम बना के रखता है, यानी रूल करता है दूसरे देश पे, और वो देश दूसरे देश के सारे डिसीजंस लेता है कि देश में क्या होना है, कैसे होना है, क्या करना है, क्या करना है, कब करना है, कुछ करना है, ये जो भी डिसीजंस होते हैं देश से रिलेटेड, वो सारे के सारे डिसीजंस ये वाला देश उस पर ले रहा है। समझते हैं क्या मैं बोलना चाह रही हूँ, बट ध्यान समझना। अब जैसे हमें पता है, एक तरफ मैं इंडिया ले लेती हूँ और एक तरफ मैं ब्रिटेन ले लेती हूँ, ठीक है, ब्रिटेन ले लेती हूँ, ठीक है जी। आपको पता है ब्रिटिशर्स वगैरह ब्रिटेन वगैरह ले लो। हमें पता है ब्रिटेन ने यानी अंग्रेजों ने हमारे देश को गुलाम बना के रखा था। When one country rule over the other country, है ना। And this country takes all the decisions related, जो भी डिसीजंस होते हैं देश से रिलेटेड, कौन से, इंडिया से, इंडिया में क्या होगा, कैसे होगा, क्या प्लानिंग्स, क्या पॉलिसीज लेके आनी है, क्या करना है, क्या सिस्टम, क्या मतलब कुछ भी जो भी प्लानिंग करनी है, जो भी डिसीजंस होते हैं देश से रिलेटेड, देश में डेवलपमेंट लाने के लिए, वो तो किया नहीं खैर उन्होंने, ठीक है। जो भी डिसीजंस होते हैं देश से रिलेटेड, वो कौन सा देश ले रहा है, ये वाला देश ले रहा है, ठीक है। तो उसी को हम कहते हैं कॉलोनियल रूल, यानी जब एक देश, जब एक देश दूसरे देश को रूल कर रहा है, यानी जब एक देश दूसरे देश को क्या कर रहा है, गुलाम बना के रख रहा है, और ये देश सारे डिसीजंस ले रहा है रिलेटेड टू दिस देश, ठीक है जी। तो एक बार डेफिनेशन पढ़ लेते हैं तो क्या है। So colonial rule refers to a system, एक ऐसा सिस्टम है किसके बीच में, बिटवीन टू कंट्रीज, दो देशों के बीच में एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर where one country rule the another country, जिसमें एक देश दूसरे देश को क्या कर रहा है, रूल कर रहा है, यानी गुलाम बना के रख रहा है, यानी सारे के सारे रूल रेगुलेशन जो भी होगा वो एक देश कर रहा है दूसरे देश पे, ठीक है जी। And takes all the decisions related to the economy, और ये जो देश है वो सारे के सारे डिसीजंस ले रहा है related to this economy. Am I clear? Simple. तो this is about your colonial rule. चलिए जी, नेक्स्ट डेफिनेशन क्या है, फटाफट से समझिए, फटाफट से। स्टेगनेंट इकोनॉमी क्या है? स्टेगनेंट इकोनॉमी, स्टेगनेंट का मतलब होता है रुक जाना, यानी ऐसा देश जो रुक गया है, यानी उस देश में कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, कोई ग्रोथ नहीं हो रही, या अगर ग्रोथ हो भी रही है तो बहुत ही कम हो रही है, समझ पा रहे हो? तो ये होती है आपकी stagnant economy. Stagnant economy refers to that economy which is not growing, जो ग्रो ही नहीं कर रहा, डेवलप ही नहीं कर रहा, कोई डेवलपमेंट ही नहीं हो रही इस देश में, या अगर डेवलपमेंट हो भी रही है तो बहुत ही स्लो रेट से हो रही है, बहुत ही कम डेवलपमेंट हो रही है उस देश में। स्टेगनेंट का मतलब ही होता है रुक जाना, यानी ऐसी इकोनॉमी जो रुक गई है, जिसमें कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, कोई ग्रोथ नहीं हो रही, या अगर हो भी रही है तो बहुत ही कम हो रही है। तो हमारा इंडिया क्या हो गया था उस टाइम पे, जब अंग्रेजों ने हमारे देश को गुलाम बना के रखा हुआ था, है ना, तो हमारे देश क्या हो गई थी, हमारे देश की इकोनॉमी स्टेगनेंट हो गई थी, रुक गई थी, ग्रोथ ही नहीं हो रही थी हमारे देश में, क्योंकि अंग्रेज जो कर रहे थे वो खुद के लिए कर रहे थे, खुद के फायदे के लिए कर रहे थे, हमारे लिए क्या कर रहे थे यार, वो हमारे लिए क्या किया उन्होंने, ठीक है। तो हमारा देश रुक गया था, ग्रो नहीं कर रहा था, ठीक है जी। तो यही हम बात कर रहे हैं, बाकी हम धीरे धीरे समझेंगे कि कैसे क्या क्या किया उन्होंने, हम आगे चलेंगे। चलिए जी, तो एक बार अगला जो टॉपिक है आपका फटाफट से देख लीजिए। नेक्स्ट टॉपिक है आपका Indian economy before colonial period. Colonial period का मतलब अंग्रेजों के समय की बात करी गई है कि अंग्रेजों के समय से पहले बिफोर मतलब पहले, अंग्रेजों के समय से पहले हमारी Indian economy यानी हमारे देश की क्या हालत थी, हम उसके बारे में बात करें। तो सबसे पहले चैप्टर की शुरुआत जैसे यहीं से हो रही है मान लो, ठीक है जी। तो हम क्या बात कर रहे हैं कि अंग्रेज आने से पहले हमारे देश की क्या सिचुएशन थी और अंग्रेजों के आने के बाद जब अंग्रेजों ने हमारे देश को गुलाम बना लिया उसके बाद हमारे देश की क्या सिचुएशन रही टिल independence तक हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। On the eve of independence मतलब independence से जस्ट पहले तक हमारे देश की क्या हालत थी, इस चैप्टर में हम बात कर रहे हैं। तो एक बार इस टॉपिक को अच्छे से समझते हैं। तो टॉपिक है कि भाई अंग्रेजों के आने से पहले हमारे देश की क्या हालत थी, तो हम देख लेते हैं सबसे पहले। सो फर्स्ट पॉइंट ये है that agriculture was the main source of survival and employment generation. उस टाइम पे अंग्रेजों से पहले जो जो लोग हैं वो एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड रहते थे, यानी खेती बाड़ी पे जो लोग हैं वो डिपेंड रहते थे। मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन वो खेती बाड़ी पे ही डिपेंड रहती थी और अपना पालन पोषण करती थी, अपना पेट पालती थी। सिंपल सी बात है। एंड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन मतलब agriculture is the main source of employment generation, मतलब मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन किस पे डिपेंड थी, एग्रीकल्चर पे थी। तो एक तरह से मैं क्या हूँ, वो एम्प्लॉयड कहाँ थी, एग्रीकल्चर पे। तो एग्रीकल्चर जो है एक मेन सोर्स है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का, ठीक है, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट है आपका only the crops were grown for self consumption, only the crop was grown for the self consumption, जिसको हम सबसिस्टेंस फार्मिंग भी कहते हैं। उस टाइम पे क्या होता था, जो लोग फसल उगाते थे ना वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए उगाते थे, यानी खुद के कंजम्पशन के लिए उगाते थे, बेचने पर्पस के लिए नहीं उगाते थे, क्योंकि लोगों को कोई ना मोह ना माया ना लालच कुछ था नहीं यार। उनको बस ये होता था बस उतना उगाना है कि बस अपना पेट पाल सको, बस उतना उगाते थे, कोई मोह माया सबसे दूर, कोई लालच नहीं। वो तो लालच हमारे देश के जो लोग लालची बने कब, अंग्रेजों के आने के बाद बने, क्योंकि अंग्रेज लोग लालची थे तो वो हमारे अंदर भी आने लगे। इससे पहले तो लोग बहुत ही शरीफ से लोग होते थे, कोई लालच नहीं, कोई मोह माया से दूर रहते थे, कुछ नहीं था भाई, बड़ा बिंदास तरीके, बस उतना करते थे कि अपना पेट पाल सके, बस उतना। तो जो भी क्रॉप्स ग्रो होती थी, जो लोग ग्रो करते थे क्रॉप्स, वो खुद के सेल्फ कंजम्पशन के लिए करते थे, यानी बेचने पर्पस के लिए नहीं करते थे, सेल करने के पर्पस के लिए नहीं करते थे। और इसी को हम क्या बोल देते हैं बेटा, सबसिस्टेंस फार्मिंग कहते हैं। क्या कहते हैं मेरा बच्चा, सबसिस्टेंस फार्मिंग कहते हैं। सबसिस्टेंस फार्मिंग का मतलब ध्यान से समझो, सेम ही है, एक नंबर की डेफिनेशन आ जाती है व्हाट इज सबसिस्टेंस फार्मिंग, तो आपको पता होना चाहिए। सबसिस्टेंस फार्मिंग का मतलब होता है when the crops are grown for the self consumption, जब एक पर्सन क्रॉप को ग्रो कर रहा है खुद के सेल्फ कंजम्पशन के लिए ग्रो कर रहा है, not for the sale purpose, sale के लिए नहीं कर रहा, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, सबसिस्टेंस फार्मिंग भी कहते हैं। चलिए जी, नेक्स्ट है मेरा बच्चा, India was very famous for the handicraft industries. बड़े ध्यान से समझ लेना, हमारा जो भारत है वो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज के लिए बहुत फेमस है। What is handicraft industries? ये हैंडी, ये जो वर्ड है ना, हैंडी, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज है ना, हैंडी मतलब हाथ, हाथ से बात करिए, हाथ, हैंडी मतलब हाथ, क्राफ्ट मतलब कलाकारी होना, है ना, क्राफ्ट करते ना, कलाकारी, कलाकारी, है ना, यही स्पेलिंग होगी, देख लेना है स्पेलिंग, ठीक है। हैंडीक्राफ्ट मतलब हाथों की कलाकारी वाले जो प्रोडक्ट्स जो हाथों से बनाए जाते थे, यानी हमारी जो, हमारी जो इकोनॉमी थी उस टाइम पे, अगर मैं उस टाइम की बात करें, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज में बहुत ज़्यादा फेमस थी, यानी हाथों से प्रोडक्ट्स बनाती थी, जैसे कि कॉटन की बेड, कॉटन या फिर नहीं, आ, जैसे स्वेटर बुनना हाथों से, जूट के कारपेट्स बना देना, मटके हो गया हाथों से, मतलब इन प्रोडक्ट्स की डिमांड सिर्फ हमारे भारत में नहीं थी, पूरे विश्व में थी, पूरे वर्ल्ड में थी। बहुत बढ़िया एक्सपोर्टर था हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स का, हैंडीक्राफ्ट गुड्स का हमारा देश। बहुत बढ़िया पैसा कमा रहे थे हम हैंडीक्राफ्ट गुड्स को बेच के, हमारा देश में बहुत पैसा आ रहा था उससे, तो बहुत बढ़िया, मतलब बहुत ज्यादा फेमस थे हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट से, यानी हाथों की कलाकारी, हाथों से बनाए जाते थे प्रोडक्ट्स उस टाइम पे, क्योंकि मशीनें ही नहीं होती थी ना उस टाइम, तो वैसे भी आपको पता। चलिए जी, तो वही है। नेक्स्ट है आपका peaceful trade between Asia and Europe, है ना। पीसफुल मतलब बहुत ही शांतिपूर्वक ट्रेड होता था। ट्रेड का मतलब व्यापार, व्यापार मतलब बाय और सेल, खरीदना बेचना, एक्सपोर्ट इंपोर्ट की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि एशिया और यूरोप के बीच में बात कर रहे हैं कि एशिया और यूरोप के बीच में बहुत ही जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता था, बहुत ज़्यादा शांतिपूर्वक ट्रेड होता था, ऐसी नहीं कोई लड़ाइयाँ झगड़े ऐसा कुछ नहीं था, बहुत ही शांतिपूर्वक होता था। अब आपको पता है एशिया मतलब इंडिया कहाँ आता है, एशिया में आता है, ब्रिटेन कहाँ आता है, यूरोप में आता है, यानी दोनों कंट्रीज के बीच में बहुत ही शांतिपूर्वक प्रेम होता था अंग्रेजों के आने से पहले, है ना, ब्रिटिशर्स के आने से पहले हमारे देश में बहुत ही शांतिपूर्वक कह सकते हैं ट्रेड होता था, व्यापार होता था, एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता था। लेकिन जब अंग्रेज आ गए हमारे देश में तो आपको पता ही है, हम बात करेंगे आगे कि उन्होंने क्या किया हमारे देश के साथ और हमारे देश की क्या हालत होगी थी, हालत होगी थी उसकी वजह से, ठीक है। चलो वही है बात, इंडिया वॉज इंडिपेंडेंट, अंग्रेजों के आने से पहले हमारा देश आजाद था, आजाद सोने की चिड़िया था, लेकिन जब अंग्रेज आ गए तो इस चिड़िया के पंख काट दिए। सोने की चिड़िया क्यों बोला जाता था? क्योंकि हमारा देश गरीब नहीं था उससे पहले, बढ़िया बढ़िया एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता था हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स का, मतलब बढ़िया, अगर मैं बात करूं देश का जीडीपी भी अच्छा था, मतलब गरीब भी नहीं था हमारा देश। लेकिन जब अंग्रेज आ गए तो उनसे हमारी खुशी कहाँ देखी गई, हमारे देश को निचोड़ के रख दिया। जो देश सोने की चिड़िया था उसके पंख काट दिए, ये हमें पता है, ठीक है जी। तो वही है, सो इंडिया वॉज इंडिपेंडेंट अंग्रेजों के आने से पहले, <laughs> आजाद था। चलिए जी, अब आगे अगर हम बात करें, अब आगे भाई अंग्रेज, ठीक है जी, आपकी बुक में है, अगला जो टॉपिक होता है वो आपकी बुक में ये होता है कि अंग्रेजों के आने के बाद यानी ड्यूरिंग ब्रिटिश रूल इंडिया की क्या हालत थी, है ना, वो था। लेकिन हम उसको करने से पहले मैं लेके आई हूँ, ऐसा नहीं है वो नहीं है, आगे होगा आपका वो टॉपिक, लेकिन वो हम बाद में पढ़ेंगे। कहाँ पे है भाई, आ, और मैं दिखाऊं, चलो जी ये रहा Indian economy during British rule, अगर आप देख पा रहे हो, ये हम टॉपिक करेंगे, यही सारे पॉइंट्स आपकी बुक में भी, ठीक है जी। लेकिन इसको करने से पहले हम क्या-क्या हमारे देश की हालत हुई डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में, हम उसकी बात करेंगे, ठीक है जी। तो सबसे पहले हम इस, हम क्या करेंगे, वो जो आपका वो टॉपिक वो एक पूरे चैप्टर का निचोड़ है, तो उस निचोड़ को पढ़ने से पहले पहले पूरे चैप्टर की हम वो पढ़ लेते हैं कि हमारे देश में एग्री-, अंग्रेजों के आने के बाद एग्रीकल्चर सेक्टर पे क्या हालत हुआ था, क्या इंपैक्ट पड़ा था एग्रीकल्चर सेक्टर पे, इंडस्ट्रीज पे क्या इंपैक्ट पड़ा था, या अंग्रेजों के आने के बाद हमारे देश के इंफ्रास्ट्रक्चर पे क्या इंपैक्ट पड़ा था, various aspects of population demographic की हम बात करेंगे, ठीक है जी, फॉरेन ट्रेड की बात करेंगे, विदेशी व्यापार, एक्सपोर्ट इंपोर्ट पे क्या इंपैक्ट पड़ा था हमारे देश के, हम सारे उस टॉपिक के बारे में बात करेंगे एंड then last में उस चैप्टर का निचोड़ है हम उस पर आएंगे, ठीक है जी। तो पहले कभी भी मत पढ़ना उस टॉपिक को, वो हमेशा लास्ट में करना, क्योंकि जब चैप्टर पूरा पढ़ लोगे तो वो आपके लिए आसान हो जाएंगे पॉइंट समझना। चलिए जी, तो सबसे पहले हम एग्रीकल्चर की बात करते हैं कि भाई अंग्रेज आ गए अब देश में, तो हमारे एग्रीकल्चर पे क्या इंपैक्ट पड़ा। तो जो सबसे पहला जो पॉइंट है यही है, agriculture sector on the eve of independence, यानी जस्ट बिफोर द independence हमारे देश के एग्रीकल्चर सेक्टर की क्या हालत थी। तो आसान भाषा में अगर मैं इसको बात करूं तो भाई अंग्रेजों के समय में हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर की क्या हालत थी, अभी आज़ादी मिली नहीं है, उससे पहले हमारे देश की क्या एग्रीकल्चर सेक्टर की हालत थी, हम उसकी बात कर रहे हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो आपका लैंड रेवेन्यू सिस्टम, जिसको मैं जमींदारी सिस्टम भी बोल देती हूँ या फिर टेन्योर सिस्टम भी बोल देती हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, आपका क्वेश्चन तीन से चार नंबर का आ जाता है, आपके बोर्ड्स के एग्जाम में आने की संभावना बहुत ज्यादा है। तो इस क्वेश्चन को बेटा आप क्या कर लीजिए, स्टार मार्क कर लीजिए, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। चलिए जी, तो एक बार इसको हम करेंगे, यहाँ पे आ जाइए, सबसे पहले यहीं पे हम समझते हैं। तो आपका जो टॉपिक है वो है जमींदारी सिस्टम। क्या है? जमींदारी सिस्टम। जमींदारी सिस्टम क्या होता है? देखो भाई, अगर मैं पहले की बात करूं, अंग्रेजों के आने से पहले की हम बात करते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर की, एंड then अंग्रेजों के आने के बाद की बात करते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर की। तो चलते फटाफट से देखिए, पहले क्या था बेटा, पहले ही होता था कि मान लो ये एक लैंड है, ये क्या है, खेत है। फार्मर क्या करते थे, इस लैंड पे क्या करते थे, खेती करते थे, फसल उगाते थे। और जो फार्मर्स इस लैंड पे खेती करते थे, फसल उगाते थे, वो लैंड, वो जमीन जो है वो उस फार्मर की ही होती थी। ये अंग्रेजों के आने से पहले की बात कर रही हूं मैं कि अंग्रेजों के आने से पहले क्या होता था, जो किसान इस पे फसल उगा रहा है वो खेत जो है वो उस किसान का ही होता था, ठीक है जी। बढ़िया चल रहा था, किसान खुश था अपनी जिंदगी से, कोई दिक्कत नहीं थी, बढ़िया तरीके से अपना पेट पाल रहा था, सब बढ़िया चल रहा था। लेकिन अब कौन आ गए भाई, अंग्रेज आ गए। अब कौन आ गए भाई, अंग्रेज आ गए। कौन आ गए भाई, ब्रिटिश गवर्नमेंट। ब्रिटिश गवर्नमेंट यानी ब्रिटिशर्स आ गए, अंग्रेज आ गए, ठीक है। ब्रिटिश सरकार आ गई हमारे देश में, अंग्रेज आ गए, ब्रिटिश गवर्नमेंट यानी ब्रिटिश सरकार आ गई, ठीक है। अब उनसे हमारी खुशियां तो देखी नहीं गई। उन्होंने देखा ये क्या चल रहा है भाई, ये तो जमीन पे यार ऑब्वियसली वो क्या कमाने आए थे, वो हमें गुलाम बनाने आए थे और हमारे देश से पैसा लूटने आए थे, ठीक है। तो उन्होंने देखा यार भाई ये तो फार्मर तो अपनी फसल उगाया जा रहा है, अपने में बिजी है, ठीक है यार, अपना ही कमाया जा रहा है यार, सही है इसका तो, ठीक है जी। वो ये देख रहे थे, उन्होंने कहा भाई मुझे भी पैसा कमाना है इससे।
ये तो नहीं चलेगा, क्योंकि उसका वो थे क्या, लालची थे, एक एक नंबर के, है ना, एक नंबर के लालची थे। उनको हर चीज में क्या कमाना था, अपना फायदा देखना था, अपना प्रॉफिट कमाना था, अपना पैसा कमाना था, ठीक है। तो इसी के चक्कर में जो अंग्रेज थे, यानी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, वो एक जमींदारी सिस्टम को लेके आई थी। कौन से सिस्टम को लेके आई थी? जमींदारी सिस्टम को लेके आई थी। इस सिस्टम के तहत क्या किया उन्होंने, उन्होंने अंग्रेजों ने क्या, किसको अपॉइंट किया, जमींदार को अपॉइंट किया। उन्होंने किसको अपॉइंट किया, जमींदार को अपॉइंट किया। किसको अपॉइंट किया, जमींदार को अपॉइंट किया। और उसको क्या बना दिया, owner of the land, owner of the land, owner of the land. इस जमीन के, लैंड को हम सॉइल भी बोल देते हैं, इस जमीन के मालिक बना दिया। जो जमीन का मालिक पहले कौन होता था, फार्मर्स होते थे। अब किसको बना दिया, जमींदार को बना दिया। ये जमींदार होते कौन थे? जमींदार बेसिकली उसको बनाया जाता था जो अंग्रेजों के एक तरह से पालतू होते थे कि भाई हाँ, अंग्रेजों ने बोला खड़ा हो तो खड़ा हो गया, बैठ तो बैठ, जो अंग्रेजों के पीछे पीछे दुम हिलाए फिरते थे। ठीक है जी, मैं कुछ नेगेटिव में नहीं बोलना चाह रही, आप फिर शुरू हो जाते हो। मैं जनरली आपको यहाँ पे बता रही हूँ जो अंग्रेजों के बिल्कुल पालतू हो गए, पालतू इन द सेंस कि जो अंग्रेज कहते थे वो उनकी बात मान लेते चुपचाप, ठीक है, तो उनको क्या बना देते थे वो, जमींदार बना देते थे। क्या बना देते थे मेरा बेटा, जमींदार बना देते थे, ठीक है जी। तो उनको क्या बना दिया उन्होंने, जमींदार बना दिया, यानी इस जमीन के मालिक बना दिया। अब अंग्रेज इनको बोलते हैं जमींदार को, देख भाई अब तो इस जमीन का मालिक है, ठीक है, मुझे मतलब नहीं है, मुझे मेरा एक फिक्स रेंट चाहिए, मुझे मेरा एक फिक्स अमाउंट ऑफ रेंट चाहिए कि इस जमीन पे, इस जमीन का मुझे किराया चाहिए, ठीक है जी। तो जमींदार को उसने अपॉइंट कर दिया। उसने बोला कि तू जितने मर्जी फार्मर्स अपॉइंट कर ले, जो मर्जी कर, फार्मर्स को मारना है, धाड़ना है, चाबुक से मारना है, जो मर्जी कर तू, जो मर्जी कर, मुझे घंटा फर्क नहीं है, मुझे फर्क ही नहीं है। तो उनको मार रहा है या कितना मर्जी उनसे पैसा निकालने की कोशिश कर, कितना मर्जी उनको लूटने की कोशिश कर, जितना मर्जी उनको एक्सप्लॉइट कर, मुझे घंटा फर्क नहीं है, मुझे फर्क ही नहीं पड़ता उस चीज से। मुझे बस मेरा एक फिक्स अमाउंट ऑफ रेंट चाहिए, मुझे मेरा एक बस फिक्स अमाउंट ऑफ रेंट चाहिए, ठीक है जी। तो अंग्रेजों ने जमींदार को बोला, तो जमींदार कहता है ठीक है जी, ठीक है जी, तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं अपॉइंट कर लेता हूँ फार्मर्स को। फार्मर्स को लगा लिया उसने खेतों पे, ठीक है, और फार्मर्स को लगा लिया। इस फार्मर्स को हम टिलर्स ऑफ सॉइल भी बोलते हैं, टिलर्स ऑफ सॉइल या टिलर्स ऑफ लैंड एक ही बात है, या इसको लैंडलेस लेबर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लैंडलेस लेबर भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं अभी समझाऊंगी, ठीक है जी। तो उन्होंने जमींदार ने किसको अपॉइंट कर लिया, फार्मर्स को अपॉइंट कर लिया। अब सारा दिन फार्मर इस खेत में खेती बाड़ी करता है, बेचारा खून पसीना निकालता है, अपना पूरा दिन मेहनत करता है, लेकिन अब मेहनत करके जो फसल उगी, फसल उगी, जो मार्केट में बेचा, बेच के जो पैसा कमाया उसने, फार्मर के पास जो पैसा है वो सारा का सारा जमींदार ले जाता था, लगभग सारा पैसा जमींदार ले जाता था। जमींदार क्या करता था, इतना सारा उसके पास जब पैसा है, जो फिक्स अमाउंट ऑफ रेंट जो देना था अंग्रेजों को वो दे देता था, और बाकी का पोर्शन अपनी जेबों में क्या कर लेता था, दबा लेता था। और बेचारे फार्मर के पास कुछ नहीं बचता था। जो फार्मर सुबह से लेकर रात तक मेहनत कर रहा था उसके पास क्या बचा?
कुछ नहीं बचता था। अरे इतना पैसा भी नहीं बचता था कि अगले साल फिर से खेती करनी है, फिर से बीज बोने हैं, फिर से खाद लानी है, उसके लिए भी पैसा नहीं बचता था उस बेचारे फार्मर के पास। ये हालत थी, क्योंकि जो कमाई होती थी वो तो जमींदार ले जाता था, मार धाड़ करके उससे जमींदार एक्सप्लॉइट करके ले जाता था। और जमींदार क्या करता था, जो fix amount of rent government को देना है, सरकार को देना है, ब्रिटिश गवर्नमेंट को देना है, वो दे देता था और बाकी का पोर्शन अपनी जेब में दबा लेता था। ठीक है, तो ये हालत हो गई थी बेचारे फार्मर्स की। ये तो चलो ठीक है, फसल उग गई, वो वाली हालत है कि फसल उग गई, बिक गई, बिक गई तो पैसा आया, पैसा आया तो दे दिया जमींदार को, जमींदार ने कुछ पोर्शन उसको दे दिया, बाकी का पोर्शन दबा लिया। ठीक है, लेकिन अगर फसल उगी नहीं, उगी नहीं मतलब बारिश ही नहीं, क्योंकि उस टाइम तो क्या था, बारिश पे डिपेंड थे। अरे भाई बरसों रे मेघा मेघा, वो वाली हालत थी। अरे भाई बरस गए तो ठीक है भाई, बारिश हो गई तो ठीक है जी, बारिश होगी तो भाई बल्ले बल्ले होगी भाई हमारी, भाई फसल उग गई हमारी। लेकिन अगर बारिश ही नहीं हुई तो फसल उगी ही नहीं, जब उगी नहीं तो बिकी ही नहीं, और बिकी नहीं तो पैसा आया ही नहीं, और जब पैसा आया नहीं तो कैसे दूंगा जमींदार को, कैसे दूंगा। लेकिन उनको घंटा फर्क नहीं था, उनको था भाई मेरे को मतलब नहीं है, बारिश आए नहीं आए, तुम्हारे पास पैसे हैं नहीं है, मुझे मेरा फिक्स अमाउंट ऑफ रेंट चाहिए। ये वाली सिचुएशन थी। अब बेचारा फार्मर करे तो क्या करे, किसान करे तो क्या करे, अरे भाई जमींदार को पैसा देना है, पैसा नहीं है मेरे पास, मैं कैसे दूं, फसल नहीं होगी, इस साल फसल फेल हो गई, क्या करे, बारिश नहीं हुई ना भाई। तो बेचारा लास्ट में क्या करता है कि भाई कर्जा मांगता है, मनी लेंडर से उधार दे दो, उधार दे दो, उधार दे दो। बेचारा इतने हाई इंटरेस्ट रेट पे उधार ले लेता है, चुकाने की औकात नहीं है लेकिन ले लेता है भाई। अब पैसे ले लिया, इसको दे दिया भाई, अब वो दोनों तो राजी हो गए, उसने उसको दे दिया, उसने खुद ठग लिया, दबा लिया। अब बेचारा फार्मर ये तो कर्जा चुका दिया, कर्जा तो सिर पे चढ़ गया उसके। अब भाई कर्जा इतना इंटरेस्ट के साथ कर्जा, बेचारा कर्जा चुका ही नहीं पाता, चुका नहीं पाता बेचारा। लास्ट में क्या कर लेता है भाई, सुसाइड कर लेता है भाई, उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचता। तो ये हालत थी हमारे देश में उस टाइम एग्रीकल्चर की, ये हालत कर दी थी अंग्रेजों ने उस टाइम एग्रीकल्चर की। अरे उससे पहले एक फार्मर बड़ा खुश था यार, उससे खुशी नहीं देखी गई। अरे भाई वो आराम से अपनी खेती बाड़ी कर रहा था, उसकी जमीन थी, कोई किराया नहीं भरना पड़ता था। अब उसको इतना किराया भरना पड़ता है जमीन पे काम करने के लिए, ठीक है। उसके बाद इतना भी पैसा नहीं बचता था कि वो अगले बार फिर से बीज बोने, फिर से खाद खरीदनी, उस उतने भी पैसे नहीं बचते थे उसके पास। ये हालत थी। और कौन सा ये जमींदार लोग उसकी हेल्प करते थे, ऑनर मालिक थे ना जमींदार, यहाँ पे मंजी डाल के बैठ जाते थे, आराम से ऐसे खड़े होके बैठ जाते थे, उगाओ जो करना है करो, उसको फर्क ही नहीं पड़ता था भाई तू जमीन का मालिक है, बारिश नहीं आई, कुछ कुआं वगैरह खुदवा दे, उनको बीज वगैरह खरीद के दे दे, कुछ हेल्प कर दे उनकी, नहीं उसको फर्क ही नहीं है, जो मर्जी हो, मुझे मेरे पैसे से मतलब है, बस ये था उनका, जितना बस पैसा निकाल लूं निकाल लूं निकाल लूं बस, और कुछ नहीं था।
ठीक है जी, तो ये हालत थी हमारे देश की। तो इसी को हम बोलते हैं जमींदारी सिस्टम, क्योंकि जमींदार को अपॉइंट किया गया था तो इसलिए हमको बोलते हैं जमींदारी सिस्टम। इसी को लैंड रेवेन्यू सिस्टम भी बोला जाता है। लैंड रेवेन्यू क्यों? क्योंकि लैंड से यानी इस खेत से जो भी रेवेन्यू जनरेट होता है, जो भी पैसा जनरेट होता है, वो जमींदार ले जाता है। और जमींदार क्या करता है, जो fix amount of rent British government को देना है वो देके बाकी अपना दबा लेता है। तो इसी को हम लैंड रेवेन्यू सिस्टम भी बोलते हैं और इसी को हम टेन्योर सिस्टम भी बोलते हैं। टेन्योर का मतलब होता है रेंट, एक फिक्स अमाउंट ऑफ रेंट जो है वो किसको देना पड़ता है हमें, ब्रिटिश गवर्नमेंट को देना पड़ता है। तो इसको हम टेन्योर सिस्टम भी बोलते हैं। तो कुछ भी पेपर में आ जाए तो ध्यान रखना। इसको हम लैंड सेटलमेंट सिस्टम भी कहते हैं, लैंड सेटलमेंट सिस्टम भी बोला जाता है। तो कुछ भी पेपर में आया तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है जी। एम आई क्लियर? तो एक बार देख लेते हैं फटाफट से, एक बार हम पॉइंट्स पे पढ़ लेते हैं, ठीक है जी। पेपर में अगर आप देखोगे आपकी बुक के ही पॉइंट्स हैं, लेकिन बच्चे मुझे कई बार कमेंट करते हैं कि मैम ये ना बुक का पॉइंट नहीं समझ आता, प्लीज़ एक बार करा दो, तो इसलिए आपके लिए नोट्स ले आई हूँ। नोट्स तो क्या आपकी बुक के ही पॉइंट्स है, आपको समझा देती हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो। बहुत बच्चे कहते हैं मैम याद नहीं होती, अरे भाई आप समझो, याद करने के लिए किसने बोला है, समझो, पॉइंट्स याद क्या करो बस, अंदर का मैटर तो अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, अंग्रेजी तो आती है आपको इतनी, ठीक है। चलिए अब आ जाइए। अच्छा सुनिए, एक चीज मैं आपको पहले बोल देती हूँ, क्योंकि भारत और अंग्रेजों की बात है तो कई बार हम ऐसा वर्ड भी मेंशन कर देते हैं, बट कोई इंटेंशनली नहीं है, वो एक फील आ जाती है ना कहानी बताते बताते कि हमारे भारत के साथ ऐसी हालत हुई तो हम बोल देते हैं। प्लीज़ आप लोग कई बार कमेंट कर देते हो, भाई रिक्वेस्ट ऐसे मत करना, ठीक है, बढ़िया बढ़िया कमेंट्स करना <laughs> ठीक है, अगर समझ आ रहा है तो बढ़िया से, ठीक है, मेन मोटिव आपको समझना है, ठीक है जी। चलिए जी यहाँ पे आइए, एक बार चलिए फटाफट से आ, चलते हैं। तो क्या है टॉपिक आपका? The British government in India introduced unique system of land settlement. जो हमारे देश की सरकार है, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, जो हमारे सॉरी ब्रिटिश गवर्नमेंट, जो विदेशी सरकार है, देश की सरकार की बोल रही हूँ, जो विदेशी सरकार थी उस टाइम ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, उन्होंने एक इंट्रोड्यूस किया एक unique system of land settlement का एक यूनिक सिस्टम इंट्रोड्यूस किया। उस सिस्टम को हम क्या बोलते हैं? जमींदारी सिस्टम बोलते हैं, लैंड रेवेन्यू सिस्टम बोलते हैं, टेन्योर सिस्टम बोलते हैं, ये सब बोलते हैं, ठीक है जी। It set up a triangular relation among the government, government मतलब British government, the owner of the soil यानी जमींदार, and the tillers of the soil यानी फार्मर्स। इन तीनों के बीच में एक ट्रायंगुलर रिलेशन था। अगर मैं यहाँ पे आपको लिख देती हूँ तो यहाँ सबसे पहले ब्रिटिश गवर्नमेंट आ गई आपकी, ठीक है जी। ब्रिटिश गवर्नमेंट किसको अपॉइंट करते हैं? जमींदार को अपॉइंट करते हैं, ठीक है जी, जमींदार को अपॉइंट करते हैं और इसको ऑनर ऑफ द लैंड बना देते हैं, ठीक है जी। और जमींदार किसको अपॉइंट करते हैं? फार्मर्स को अपॉइंट करते हैं, जिसको हम टिलर्स ऑफ सॉइल बोलते हैं। तो इन तीनों के बीच में एक ट्रायंगुलर रिलेशन होता है, क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट, जमींदार भी गवर्नमेंट के अंदर आते हैं और फार्मर्स तो दोनों के अंडर ही आते हैं, जमींदार के अंडर भी आते हैं और ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर भी आते हैं। अगर आपने मूवी देखी हो लगान तो आपको हर एक चीज रिलेट कर पा रहे होगे। तो आपने कभी देखा हो जब एक फार्मर नहीं दे पाता था ना पैसा, तो वो क्या कहते थे, दुगना लगान वसूल किया जाएगा, तिगुना लगान वसूल किया जाएगा। बहुत बुरी हालत हो जाती थी। एक बार लगान मूवी जरूर देना, आप हर एक चीज को खुद से फील कर पाओगे, रिलेट कर पाओगे, ठीक है जी। तो वही हालत हम बात करें तो इन तीनों के बीच में एक ट्रायंगुलर रिलेशन था और इसको हम क्या बोलते हैं, this was popularly, popularly known as zamindari system of land, या लैंड है, लैंड सेटलमेंट इसको बोला जाता है। तो कुछ मेन फीचर्स हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। तो पहला जो फीचर है फटाफट से देख लीजिए, the zamindars were recognised as permanent owner of the soil. जो जमींदार थे, जमींदार को क्या बना दिया था, एक permanent owner of the soil बना दिया था कि भाई अब इस जमीन के मालिक कौन हो तुम, जमींदार हो। फिर जमींदार किसको अपॉइंट करता था, फार्मर्स को अपॉइंट करता था। जमींदार फार्मर्स को बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट करता था और कोशिश करता था जितना ज्यादा वो रिवेन्यू जनरेट कर सके उतना रिवेन्यू जनरेट करने की कोशिश करता था। जो फिक्स अमाउंट ऑफ रेंट है वो गवर्नमेंट को दे देता था, यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट को दे देता था, और बाकी पैसा अपनी जेब में दबा लेता था। तो वही बात है। तो zamindars were recognized as the permanent owner of the soil, which implied that the profit generated from the cultivation, जो भी प्रॉफिट जनरेट हो जा-, होता था कल्टीवेशन पे, यानी जो भी खेती बाड़ी से, जो भी फार्मिंग से जो भी प्रॉफिट जनरेट होता था, were to accrue to zamindar instead of the cultivators. वो जो प्रॉफिट, जो भी फार्मिंग करके, जो भी कल्टीवेशन करके, जो भी प्रॉफिट जनरेट होता था, वो जमींदार अपने पास ठग लेता था, वो जमींदार अपने पास रख लेता था, ना कि फार्मर्स के पास। कल्टीवेटर्स मतलब फार्मर्स के पास कुछ भी नहीं रहता था, सारा का सारा जमींदार जो है उनसे निकाल लेता था, उनकी, उनसे निकाल लेता था। ये आपको पता है। फिर कुछ पोर्शन जो फिक्स अमाउंट ऑफ रेंट है वो दे देता था गवर्नमेंट को, ब्रिटिश गवर्नमेंट को, बाकी अपनी जेब में दबा लेता था। नेक्स्ट क्या है, the zamindars were to pay a fix sum to the government as a land revenue. जो जमींदार थे, जो भी उन्होंने वसूल किया, वसूल कर लिया फार्मर से, जमींदार से, जो फिक्स अमाउंट ऑफ रेंट जो है उसको ब्रिटिश गवर्नमेंट को देना पड़ता था, ये हम बात करें, और बाकी पोर्शन जमींदार अपनी जेब में दबा लेते, तो वही है। तो zamindar were to pay a fix sum जो है to the British government, British government को जो है उसको पे करना पड़ता था एज अ लैंड रेवेन्यू। जो भी लैंड से रेवेन्यू जनरेट होता था उसका कुछ पोर्शन उसको फिक्स सम अमाउंट जो है अंग्रेजों को देना पड़ता था। ठीक है जी। नेक्स्ट क्या आपका, द जमींदार वर फ्री, आजाद थे, to extract as much as from the tillers of the soil as they could. जो, अ, जो जमींदार थे वो फ्री थे, आजाद थे, जितना मर्जी फार्मर से वसूल कर ले, as much as they can वसूल, जितना मर्जी वो वसूल कर ले, उस चीज के लिए वो फ्री थे, क्योंकि अंग्रेजों ने उनको फुल्ला खुला छूट दे रखी थी, तुम जो मर्जी करो, मारो धाड़ो, जो मर्जी करो, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता, मुझे बस मेरे पैसे से मतलब है, मुझे मेरे बस रेंटल इनकम, रेंट से मेरी जो रेंट है ना, ये जो किराया है, इस जमीन का किराया, बस मुझे वो चाहिए, फिक्स सम अमाउंट मुझे चाहिए, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता, तुम जो मर्जी करो, मारो धाड़ो, जो मर्जी करो। ठीक है जी।
कहाँ पे थे यार हम, चलिए जी, तो वही है। सो, कहाँ थे, हाँ, in fact the only interest of the zamindar was to maximise revenue collection. बल्कि जो जमींदार का जो इंटरेस्ट था, जो मोटिव था, वो सिर्फ सिर्फ क्या था, ज्यादा से ज्यादा रिवेन्यू को जनरेट करना, फार्मर से ज्यादा से ज्यादा पैसा निकलवाना, वो उनका मेन ऑब्जेक्टिव था। Ignoring the plight of the tillers, ignoring the plight of the tillers मतलब फार्मर्स को तो वो सोचते ही नहीं थे, फार्मर्स को तो इग्नोर किया जाता था। Ignoring the interest of the farmer, यानी फार्मर्स के बारे में कुछ नहीं सोचा जाता था, बस जमींदार का मेन ऑब्जेक्टिव था कि जितना मर्जी उसको निकाला जा सके। अरे वो इतनी भी हेल्प नहीं करते थे फार्मर्स की कि भाई बारिश नहीं आई, भाई तुम कुछ पानी का म-, सोर्स ले आओ, कोई कुआँ वगैरह खुदवा दो, अरे कोई बीज वगैरह के लिए उनको थोड़े बहुत पैसे दे दो, बीज वगैरह तुम खरीद के दे दो, कुछ तो हेल्प कर दो, एग्रीकल्चर में कुछ थोड़ी डेवलपमेंट कर दो, खेत में थोड़ा बहुत कुछ कंट्रीब्यूट कर दो, कुछ नहीं करते थे, बस पैसा निकालना है भाई, पैसा निकालना है भाई, वो हालत थी, ठीक है। सो सो जमींदार did nothing to improve the conditions of the agriculture. जो जमींदार से कुछ भी नहीं किया कि एग्रीकल्चर की कंडीशंस क्या हो सके, इंप्रूव हो सके। तो यही हम बात कर रहे हैं इसमें। चलिए जी, तो कुछ इम्प्लीकेशंस अगर हम और बात करें, कुछ और पॉइंट्स आपके फटाफट से देखिए, ये आप देख पा रहे हो खेत है आपका। चलिए जी फटाफट से देखिए, it led to unlimited exploitation of the tillers of the soil by the zamindars. जो हमारे जमींदार थे वो अनलिमिटेड एक्सप्लॉइट करते थे, बेअंत एक्सप्लॉइट करते थे किसको, फार्मर्स को, टिलर्स ऑफ द सॉइल यानी फार्मर्स को इतना ज्यादा एक्सप्लॉइट करते थे, उनको मारते थे, करते थे कि भाई तुम बस खेती करो, बस मुझे तो मेरा पैसा चाहिए, पैसा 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 पैसा, बस यही था, ठीक है जी। तो वही है, तो अनलिमिटेड एक्सप्लॉइट किया जाता था फार्मर्स को, ठीक है, बाय दी जमींदार, बाय दी जमींदार्स, ठीक है, यहाँ फार्मर्स लिख देना। चलो जी नेक्स्ट पॉइंट क्या, the rates of land revenue were frequently raised by the zamindars which led to frequent eviction of the tillers of the soil. हर बार मतलब अगर मान लो जो रेट्स है ना लैंड के वो ज्यादा ज्यादा हर साल उनको ये होता था कि अगर इस साल मैंने 2 लाख रुपए वसूल कर लिए तो अगले साल मुझे 2.5 लाख चाहिए, अगले साल मुझे 3 लाख, उससे अगले साल मुझे 3.5, मतलब उनका मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि हर बार उनको ज्यादा ज्यादा पैसा वसूल करना है, ज्यादा ज्यादा पैसा निकालना है फार्मर से, हर बार की यही कोशिश होती थी। तो मैं एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं बात कर रही हूँ, ठीक है जी, कि मतलब उसका क्वेश्चन होता कि उसको बस रेज करे, लैंड रेवेन्यू को रेज किया जाए, मतलब ज्यादा ज्यादा उस लैंड से रेवेन्यू को जनरेट किया जा सके। अगर इस साल इतना है तो अगले साल और बढ़ा देते थे, और बढ़ा देते कि मुझे इतना पैसा चाहिए। तो ये जो रेंट है ना वो बढ़ाया जाता था, बढ़ता जाता था, बढ़ता जाता था, बढ़ता जाता था। तो वही बात करें, जो रेट्स थे लैंड रेवेन्यू के वो फ्रिक्वेंटली रेट बढ़ाए जाते थे जमींदार के द्वारा, और इस चक्कर में frequent eviction of the tillers of the soil, यानी फार्मर्स का तो कुछ सोचा ही नहीं जाता था, बेचारा फार्मर्स कहाँ हो जाता, बुरी हालत में हो जाता था फार्मर्स।
चलिए जी, तो टिलर्स वर रिड्यूस, ठीक है, to the status of landless labour. जो अगर मैं बात करूं जो फार्मर्स थे, टिलर्स मतलब जो फार्मर्स थे, फार्मर्स जो है वो क्या बन गए थे, एक लैंडलेस लेबर बन गए थे। लैंडलेस मतलब लेबर तो थे, मजदूरी तो कर रहे, बट लैंडलेस है, यानी वो लैंड अब उनकी नहीं है, पहले वो लैंड उनकी थी, मजदूरी पहले कर रहे थे लेकिन वो जमीन तो उनकी थी, अब वो अब वही सेम मजदूरी तो कर रहे हैं बेचारे, सुबह से लेकर रात तक काम कर रहे हैं, लेकिन वो जमीन अब उनकी नहीं है, लैंडलेस लेबर बन चुके हैं वो, ठीक है जी। Farming was the farming was the principal source of livelihood. जो फार्मिंग थी वो जनरली उनकी फार्मर्स के लिए क्या थी, एक लाइवलीहुड के लिए, मतलब उन पेट पालने के लिए फार्मिंग चाहिए होती थी। फार्मिंग से वो उन, वो जी रहे थे, सरवाइव कर रहे थे फार्मिंग से, खेती बाड़ी करके वो सरवाइव कर रहे थे, अपने अपने परिवार को पाल रहे थे, अपने बच्चों को पाल रहे थे, है ना। लेकिन वही फार्मिंग उनको कहाँ लेके चल गई, was driven to was driven to deep backwardness and long period of stagnation. उसी से, उसी फार्मिंग से हमारे देश एकदम बिछड़ गया, बैकवर्ड हो गया। क्यों? बेचारे फार्मर्स की ऐसी हालत होगी, हमारे देश में गरीबी आ गई, क्योंकि सारा पैसा तो अंग्रेज और अंग्रेज के जो पालतू लोग थे वो ले जाते थे। बेचारे हमारे देश के पास क्या बचता था, कुछ नहीं बचता था, सारा तो वो ले जाते थे। भूखमरी भी आ गई थी, सब कुछ तो वो ले जाते थे, बुरी हालत हो गई थी, पैसा नहीं होता तो खाने के लिए भी बहुत दिक्कत होती थी लोगों को, मतलब बहुत बुरी हालत हो गई थी हमारे देश की, बहुत बुरी। ठीक है जी, तो हम वही बात कर रहे हैं। चलिए जी नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं मेरे बच्चों। चलिए जी नेक्स्ट पॉइंट क्या है, वही हम सेकंड पॉइंट पे चल रहे हैं। सेकंड पॉइंट आपका कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर, यानी अंग्रेजों के आने के बाद हमारे देश में कमर्शियलाइजेशन हो गया था एग्रीकल्चर का। कमर्शियलाइजेशन का मतलब क्या है, इससे पहले हमारे देश में सबसिस्टेंस फार्मिंग थी। सबसिस्टेंस फार्मिंग का मतलब यह है कि जो लोग उगाते थे वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए उगाते थे, मोह माया से दूर, बेचने पर्पस के लिए नहीं उगाते थे। लेकिन अब अंग्रेज आ गए देश में, उन्होंने कहा भाई ये क्या सिस्टम है, खुद के लिए उगाते, भाई बेचो ना, बेचो पैसा कमाओ, मतलब बेचो, उन्होंने बोला। तो यही जो सबसिस्टेंस फार्मिंग थी वो कमर्शियल फार्मिंग में क्या होगी, कन्वर्ट होगी। कमर्शियल फार्मिंग का मतलब है अब जो लोग हैं वो क्या करने लगे थे, अब फसल उगाने लगे थे बेचने पर्पस के लिए। पता है इसका रीजन क्या था, इससे पहले लोग लालची नहीं थे, बिल्कुल लालच नहीं था, मोह माया से दूर। जब अंग्रेजों को देखा लालच लालच लालच, तो उनको भी पैसों का लालच आने लग गया। तो एक तरह से उन्होंने फोर्स किया, ऊपर से उनके मन में भी लालच आ गया पैसा कमाने का, पैसा कमाना है भाई, सीधी सी बात। <laughs> तो उन्होंने भी क्या करा, सबसिस्टेंस फार्मिंग से कमर्शियल फार्मिंग की तरह वो क्या हो गए, शिफ्ट हो गए। कमर्शियल फार्मिंग का मतलब है कि अब जो क्रॉप्स उगा रहे थे वो खुद के पर्पस के लिए, सेल्फ कंजम्पशन के लिए, बल्कि बेच के पैसा कमाने के पर्पज से कमा रहे थे। तो वही है, तो उन्होंने फोर्स किया फार्मर्स को कि वो प्रोड्यूस करे crops for the sale in the market, कि मार्केट में बेचने के लिए क्या करो आप, आ, क्या कहते हैं, प्रोड्यूस करो, फसल उगाओ, rather than for the self consumption, कि खुद के कंजम्पशन के लिए नहीं, वो तो चलो करनी करनी है, बट इसके साथ साथ मार्केट में बेचने के लिए भी क्या करो, फसलों को उगाओ। इसको हम कहते हैं कमर्शियलाइजेशन होना। ठीक है, दूसरी चीज क्या फोर्स करी फार्मर्स को कि वो कैश क्रॉप्स उगाए। कैश क्रॉप्स मतलब जिसको कैश में कन्वर्ट किया जा सके, यानी कैश क्रॉप्स अगर मैं बात करूँ, जैसे कि आपकी कॉटन होगी, जूट होगी, इंडिगो होगी, ये होती है आपकी कैश क्रॉप्स। इसका रीजन क्या था, बड़े ध्यान से समझ लेना। ये इंडिया है मान लो, ठीक है जी, ये इंडिया ले लेती हूँ, समझा रही हूँ, ध्यान से समझ लो। ये आपका ब्रिटेन है, ठीक है जी, ये आपका क्या है बेटा, ब्रिटेन है। अब बड़े ध्यान से समझिए क्या होता था, ये भारत है, ठीक है, हमें बोला गया, अंग्रेज आए हमारे देश में, अंग्रेज आए हमारे देश में, अंग्रेज जब हमारे देश में आए तो हमें बोला गया कि तुम कैश क्रॉप्स उगाओ। कैश क्रॉप्स मतलब कॉटन उगाओ, जूट उगाओ, इंडिगो उगाओ। क्यों उगाओ, हमें क्यों फोर्स किया गया, क्यों? क्योंकि उनके देश में कॉटन, जूट, इंडिगो इतनी ही नहीं उगती थी, तो उनको चाहिए होती थी एज अ रॉ मटेरियल, है ना। तो वो कहते हैं तुम ये उगाओ ताकि ये जो तुम कॉटन उगाओगे, जूट उगाओगे, इंडिगो उगाओगे, तो ये उगाओ, अगर तुम इसको उगाओगे, क्यों बोला जाता है, ताकि ये जो रॉ मटेरियल है वो अपने देश में ले जाए और अपने देश में से क्या करे, प्रोडक्शन करे, उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करे और वापस आके हमारे देश में ही आके हमें बेचे, हमें लूट के क्या करे, खा जाए। ये इनकी प्लानिंग थी। मैम एक बार दोबारा समझा दीजिए, एग्जाम्पल के तौर पे समझा दीजिए। मान लो बेटा हमारे देश में कॉटन की प्रोडक्शन हुई, ठीक है, तो अंग्रेज क्या कर गए, मान लो उस टाइम तो बहुत सस्ता जमाना था, मान लो सौ रुपए की उन्होंने बहुत सारी बल्क में कॉटन खरीद ली, ठीक है, इस सौ रुपए की कॉटन से वो हजारों रुपए की शर्ट, बेडशीट वगैरह कॉटन की बना रहे, ठीक है जी, हजारों रुपए की चीजें बना रहे, बन के फिनिश गुड्स में कन्वर्ट किया, और वही हजारों रुपए की चीजें अब हमारे देश में आके हजारों रुपए में बेच रहे, यानी हमारे देश से सौ रुपए का सामान खरीद के अब हमारे देश में आके हजारों रुपए में बेच के पैसा कमा रहे। ये कर रहे थे अंग्रेज, इसलिए हमें फोर्स किया जा रहा था कि तुम कैश क्रॉप्स उगाओ, ये रॉ मटेरियल वगैरह चीज, रॉ मटेरियल वाली चीजें उगाओ, जैसे कॉटन उगाओ, जूट उगाओ, इंडिगो उगाओ, ताकि हम अपने देश में ले जाए उसको एज अ रॉ मटेरियल और अपने देश में इसकी प्रोडक्शन करे, उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करे और बाद में फिर तुम्हारे हमारे देश में आके वो हमें क्या कर रहे थे, बेच रहे थे और बेच के लूट के क्या कर रहे थे, खा रहे थे। हमारे देश से सौ रुपए की चीज लेके जाके और हमें हमारे देश में आके हजार रुपए में बेच रहे थे। ये तो कर रहे थे हमारे देश के अंग्रेज, ये कर रहे थे अंग्रेज हमारे देश में, ठीक है जी। तो यही हम बात कर रहे हैं, <laughs> ठीक है जी, तो यही हम बात कर रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया, अच्छा एक चीज और ध्यान से समझना, जो इंडिगो है, कुछ बच्चे पूछोगे मैम इंडिगो क्या होती है, तो इंडिगो का मतलब होता है नील की खेती, नील की खेती, ये नील है यार, नील की खेती, किसकी, नील की खेती। इंडिगो मतलब नील की खेती। और आपको पता होगा कि नील की खेती क्या होती है कि एक बार अगर आपने नील की खेती कर ली यानी इंडिगो उगा दी तो वो जमीन बंजर हो जाती है, उसके बाद उसमें कोई और फसल नहीं उगा सकते। तो इसके लिए वो पता है क्या करते थे अंग्रेज, क्या करते थे, हम लोगों को लालच देते थे, कहते थे हम तुम्हें हायर प्राइस देंगे, तुम इंडिगो उगाओ, हम तुम्हें एडवांस में पेमेंट्स देंगे, तुम इंडिगो उगाओ। हमें ये लालच दिया जाता था और हम भी पागल थे, हम भी उगा लेते थे।
ठीक है, तो हमें लालच दिया जाता है कि तुम इंडिगो उगाओ, क्यों? ताकि हम अपने देश में ले जाए, उसे प्रोडक्शन करें और तुम्हारे ही देश में आके तुम्हें ही लूट के क्या कर दे, खा जाए जी। ये तो बेचारे, ये तो हमारे अंग्रेज थे, ठीक है जी, हमारे तो क्या ही थे। चलिए जी, फ्लो फ्लो में निकल जाते हैं कुछ अक्षर, but don't take it personally, ठीक है, जस्ट चैप्टर को समझने की कोशिश करिए, ठीक है जी। चलिए जी, तो वही बात है, फोर्स किया फार्मर्स को, फार्मर्स को, किसान को फोर्स करते थे कि भाई तुम कैश क्रॉप्स उगाओ, कॉटन, जूट, इंडिगो वगैरह उगाओ, ना कि कंजम्पशन वाले क्रॉप मत उगाओ, वीट, राइस ये सब ना उगा के तुम ये उगाओ, क्यों? ताकि, ताकि हम उसे अपने देश में ले जाए, उससे प्रोडक्शन करें, तुम्हारे ही देश में आके तुम्हें बेच के क्या कर जाए, खा जाए। तो वही इवन इंडिगो के लिए तो वो higher prices, even advance payment देने के लिए भी तैयार हो जाते थे फार्मर्स को, ताकि वो क्या करे, इंडिगो की फसल उगाए। और इन क्रॉप्स को वो क्या यूज करते थे, as a raw material use करते थे। क्यों रॉ मटेरियल? मतलब वही ना सेम, इसको एज अ रॉ मटेरियल लेके जाते थे और उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर देते थे, और जो सामान बन जाता था, मतलब कॉटन लेके गए, कॉटन से उन्होंने शर्ट बनाई, बेडशीट बनाई और उसी को आगे हमारे देश में आगे बेचते थे और बेच के पैसा कमाते थे। ये तो वो करते थे। चलिए जी, तो ये पॉइंट थे कुछ आपके, I guess आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अब तीसरे पॉइंट पर आओ। उस टाइम पे जब हमारे देश को आज़ादी नहीं मिली थी तो हम एग्रीकल्चर सेक्टर की बात कर रहे हैं, ठीक है जी। तो पहला आगे आएगा लो लेवल ऑफ प्रोडक्टिविटी, की हमारे देश में जो प्रोडक्टिविटी है, जो प्रोडक्शन कैपेसिटी थी वो बहुत ज़्यादा कम थी। कम होने का मतलब ये है कि मान लो ये खेत है, इस खेत में मैं 100 किलो अनाज उगा सकती हूँ, तो लेकिन सिर्फ और सिर्फ 40 से 50 किलो या 30 से 40 किलो ही अनाज उग रहा है, ये वाली हालत थी हमारी, समझ रहे हो? कैपेसिटी इतनी है लेकिन उग कम रहा है, प्रोडक्शन कम हो रही है। क्यों प्रोडक्शन कम हो रही थी हमारे देश में? तो इसके बहुत सारे रीजन हैं। पहला, lack of irrigation facility, irrigation facility की कमी थी। बारिश आ गई तो ठीक है, बल्ले बल्ले होगी, बारिश आ गई तो फसल होगी, बारिश नहीं आई तो भाई क्या हो गया भाई, हमारे देश में सारी की सारी फसल खराब हो जाती थी, बारिश पे डिपेंड थे। इरिगेशन फैसिलिटीज नहीं थी, कोई ट्यूबवेल या, या कुआँ वगैरह भी नहीं थे, बहुत कम एरियाज थे जहाँ पे कुएँ होंगे, वरना बहुत सारे मेजोरिटी ऑफ एरियाज में कुएँ तक भी नहीं थे। तो पानी की बहुत समस्या थी उस टाइम पे। डिपेंडेंस थी रेनफॉल पे, बारिश पे डिपेंड थे, बारिश आ गई तो फसल होगी वरना गई। चलिए जी नेक्स्ट, लैक ऑफ टेक्नोलॉजी या फिर मॉडर्न मशीनें लाइक ट्रैक्टर। आज के जमाने में तो ट्रैक्टर कॉमन हो गया, ट्रैक्टर लगभग मिला जाता है, उस टाइम पे कोई ट्रैक्टर वगैरह नहीं होते थे, बैलगाड़ी होती थी या फिर बैलगाड़ी, कई लोग तो बैलगाड़ी भी नहीं होती थी, अपने कंधे पे लेके हल लेके जोत रहे होते थे, मतलब इतनी बुरी हालत थी, मतलब इस चक्कर में प्रोडक्शन कैपेसिटी क्या थी, कम थी। Next, lack of use of pesticides and fertilization, fertilizer sorry, pesticides मतलब जो पेस्ट को मारता है, कीड़े वगैरह को मारने की दवाई होती है। फर्टिलाइजर मतलब जो खाद होता है, खाद होता है ये, ठीक है जी। तो ये क्या है, उस टाइम पे एक तो ये लोगों में अवेयरनेस नहीं थी तो लोग इसको यूज ही नहीं करते थे। दूसरा लोगों के माइंड में ये था ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक, तो इस चक्कर में वो यूज नहीं करते थे। पेस्टिसाइड से कीड़े वगैरह मरते हैं और उससे खाद में इससे प्रोडक्शन कैपेसिटी आपकी बढ़ती है, ठीक है जी। और तीसरा, इतना तो पैसा ही नहीं था फार्मर्स के पास कि उसको अफोर्ड कर पाए, उसको अफोर्ड ही नहीं कर पाते थे। और कुछ को पता भी नहीं था कि अच्छा ये सब चीजें भी होती है कुछ, तो बहुत सारी चीजें थी, तो ये सब था ही नहीं। पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर ऐसी कोई चीजें भी नहीं थी। अगर कुछ लोगों को अगर थी भी सही थोड़ी बहुत, अगर मैं बात करूँ तो लोगों में अवेयरनेस नहीं थी, लोग यूज़ ही नहीं करते थे, इस्तेमाल नहीं करते थे, तो ये महंगी भी बहुत होती थी, वो अफोर्ड भी नहीं कर सकते थे, ठीक है जी। तो वही कारण है कि ये ना होने के चक्कर में जो प्रोडक्टिविटी थी वो हमारे देश की, वो फसलों की जो प्रोडक्टिविटी थी वो बहुत ज़्यादा क्या थी, कम थी। चलो जी अब अगले पॉइंट पे चलते हैं फटाफट से। हाई डिग्री ऑफ डिपेंडेंसी, बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी थी। किस पे डिपेंडेंसी थी? रेनफॉल पे डिपेंडेंसी थी, बारिश पे। अरे बरसो रे मेघा मेघा, बरसो रे मेघा मेघा, भाई बारिश आ गई तो भाई बल्ले बल्ले होगी, बारिश आ गई तो फसल उगी, बारिश नहीं आई तो फसल बर्बाद, वो वाली हालत थी। नेक्स्ट पॉइंट क्या आपका, स्कैटर्ड लैंड होल्डिंग्स, या फिर जिसको हम दूसरा नाम भी आपके बुक में शायद ये वाला वर्ड होगा, इसको हम स्कैटर्ड लैंड होल्डिंग्स भी बोलते हैं, या फिर इसको हम स्मॉल एंड फ्रेगमेंटेड होल्डिंग्स भी बोलते हैं। मतलब इसका क्या हुआ, स्कैटर्ड का मतलब होता है बिखरा बिखरा, फैला हुआ, ठीक है। फ्रेगमेंटेड मतलब बिखरा बिखरा, इसका भी मतलब सेम ही है। स्मॉल मतलब छोटे छोटे और फैले फैले थे, बिखरे बिखरे थे, जमीनें लोगों की बिखरी बिखरी थी। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ फटाफट से समझिए। मान लो ये खेत है, ठीक है, उस टाइम पे खेत है, मान लो ये वाला जो पोर्शन है वो एक राम का है, ये वाला पोर्शन है श्याम का है, ठीक है, ये वाला पोर्शन भी श्याम का है, ठीक है, और ये वाला पोर्शन राम का है। तो आप देख रहे हो बिखरे बिखरे, मतलब एक खेत पूरा एक राम का नहीं है, एक खेत पूरा श्याम का नहीं, छोटे छोटे टुकड़े थे वो भी बिखरे बिखरे, एक साथ नहीं थे। एक कहाँ पे है, एक एक जमीन का टुकड़ा मेरा वहां पे, एक जमीन का टुकड़ा मेरा वहां पे, एक जमीन का टुकड़ा मेरा वहां पे। तो इस चक्कर में प्रोडक्शन कम हो पाती थी। देखो सीधी सी बात है, एक छोटा सा टुकड़ा मेरा यहाँ पे, एक छोटा सा टुकड़ा मेरा जमीन का वहां पे, एक छोटा सा टुकड़ा मेरा यहाँ पे। तो अब आप देखो, पहले तो वो बंदा क्या करेगा, पहले तो वो बंदा क्या करेगा, अरे ये मेरा एरिया है, मेरा एरिया है, यहाँ पे नहीं आना, आधा तो वो छोड़ देता है। अरे ये मेरा एरिया है, मेरा एरिया है, यहाँ पे नहीं आना, वो छोड़ देता है। ऐसे ऐसे करके आधी तो वो बाउंड्री बनाने में ही सारा का सारा एरिया निकल जाता है, ठीक है। ऊपर से इस एरिया में अगर मैं ट्रैक्टर भी चलाना चाहूँ ना तो ट्रैक्टर बहुत मुश्किल से मूव होगा, बहुत मुश्किल से चलता है। लेकिन अगर ये पूरा का पूरा एरिया ये पूरा का पूरा मान लो एरिया राम का दे दूं और ये पूरा का पूरा एरिया श्याम को दे दूं, इकट्ठा दे दूं, तो इकट्ठा दूंगी तो एक तो वेस्टेज कम होगी, ठीक है, कम बाउंड्री में वेस्ट होगा, ठीक है, पूरा पूरा शाम राम को दे दूं मान लो, तो एक तो वेस्टेज कम होगी, प्रोडक्शन ज्यादा होगी। और अगर ट्रैक्टर है मान लो किसी किसी भी फार्मर के पास, तो उसके लिए इजी हो जाएगा मूव करना, इजी हो जाएगा प्रोडक्शन करना। तो वही है। तो उस टाइम पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि छोटे छोटे टुकड़ों में लोगों की जमीनें थी, एक जमीन मेरा यहाँ, एक जमीन का कोना मेरे यहाँ पे, तो इस चक्कर में जो प्रोडक्शन कैपेसिटी थी उस टाइम क्या थी, बहुत ही ज्यादा कम थी। तो यही रीजन से प्रोडक्शन जो है लोगों की कम होती थी। तो वही है।
जो लैंड होल्डिंग्स थी, जो जमीन को होल्ड कर रहे थे, वह बहुत स्मॉल, एक तो बहुत छोटे छोटे टुकड़े थे लोगों के पास, एक टुकड़ा मेरा यहाँ, एक टुकड़ा मेरा, ऊपर से फैले हुए, फ्रेगमेंटेड थे, मतलब फैले हुए, एक कहाँ पे, एक कहाँ पे, एक कहाँ पे, एक कहाँ पे, इकट्ठे नहीं थे। क्योंकि इकट्ठे कर लो भाई तुम, ये एरिया पूरा मेरा हो गया, मतलब चार टुकड़े हैं तो इकट्ठा कर लो उसको, इकट्ठा कर लो, इकट्ठे नहीं थे, अलग अलग टुकड़ों में थे, which leads to cause low productivity। और यही कारण कि जो प्रोडक्टिविटी थी उस टाइम पे बहुत ज्यादा क्या थी, कम थी। अब अगले पॉइंट पे चलते हैं फटाफट से, चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका lack of investment in the agriculture infrastructure. Lack of investment मतलब अगर मैं बात करूं, अब एक बात बताइए, जो ये फार्मर इस पे खेती कर रहे हैं, पैसा कौन लेके जाता था? जमींदार या फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट, दोनों ले जाते थे। लेकिन वो कुछ भी इसमें इन्वेस्ट नहीं करते थे, कुछ हेल्प नहीं करते थे फार्मर्स की कि भाई तुम कोई बीज के उनको पैसे दे दो, बीज तुम दे दो उनको, कोई अच्छी क्वालिटी के बीज दे दो उन्हें, ठीक है, कोई मशीनें दे दो, कोई मॉडर्न मशीनें दे दो, कोई पेस्टिसाइड वगैरह दे दो, उनकी हेल्प कर दो। पानी नहीं है, रेनफॉल नहीं आई तो उनको तुम इरिगेशन फैसिलिटी कर दो, कुछ कुछ तो इन्वेस्टमेंट कर दो एग्रीकल्चर पे, लाइक तुम कुआँ वगैरह खुदवा दो या कोई ट्यूबवेल वगैरह लगा दो। कुछ नहीं करते थे, कुछ भी नहीं करते थे। और यही कारण है कि उस टाइम पे प्रोडक्टिविटी क्या थी, बहुत ही ज़्यादा कम थी। जो फार्मर्स थे वो सिर्फ रेनफॉल पे डिपेंड थे, भाई बारिश आ गई, बरसों रे मेघा मेघा अगर हो गया तो भाई ठीक है, वरना गए भाई, है ना, वो वाली बात है। तो भाई द ब्रिटिश गवर्नमेंट और द जमींदार took no interest in promoting investment in agriculture infrastructure. बिल्कुल भी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिशर्स या ब्रिटिश गवर्नमेंट है ना, अंग्रेज, अंग्रेजी है और कह सकते हो सरकार है हमारी, अंग्रेजी सरकार होगी, या जो जमींदार थे, जो ऑनर ऑफ द लैंड जिसको हम बोलते थे, जिसको थप्पा मिला था किसका, ऑनर ऑफ द लैंड का, वो कुछ भी इंटरेस्ट नहीं लेते थे, कुछ भी नहीं करते थे कि वो एग्रीकल्चर पे, एग्रीकल्चर की प्रमोट कर सके या एग्रीकल्चर पे इन्वेस्टमेंट कर सके, ठीक है। There were lack of permanent means of irrigation. एक, एक खेत में कोई परमानेंट मींस ऑफ इरिगेशन नहीं थे, यानी कोई वेल ट्यूबवेल की फैसिलिटी नहीं थी, कोई अच्छी क्वालिटी के सीड्स नहीं थे उनके पास, मॉडर्न मशीनें लाइक ट्रैक्टर्स वगैरह नहीं थे, पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर जैसी चीजें नहीं थी। और यही कारण था कि उनकी जो प्रोडक्टिविटी थी वो बहुत ज्यादा कम थी। वो कुछ भी कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर रहे थे कि भाई कुछ इन्वेस्टमेंट कर दो तुम यार, सारा पैसा तुम लेके जा रहे हो तो कुछ इन्वेस्टमेंट भी कर दो यार, ठीक है, कुछ भी नहीं करते थे। और agriculture was heavily dependence upon rainfall, वो बस जो फार्मर्स थे वो रेनफॉल पे डिपेंडेंट थे। और and therefore continues to be uncertain. Uncertain मतलब पता नहीं फसल उगेगी कि नहीं होगी, क्यों पता ही नहीं, बारिश आएगी कि नहीं आएगी, बारिश आ गई तो फसल उगी, बारिश नहीं आई तो फसल खराब होगी। तो अनसर्टेन हो गया था सब चीजें, पता ही नहीं होगा कि नहीं होगा, वो वाली बात है। तो ये हालत होगी थी। चल जी, एक पॉइंट आपका gulf between owners of the soil and the tillers of the soil. ये पॉइंट अगर आप देख पा रहे होगे, ऑनर ऑफ द सॉइल मतलब जमींदार और फार्मर्स के बीच में, टिलर ऑफ सॉइल मतलब फार्मर्स, क्या है farmers, farmers, owner of soil मतलब जमींदार, जमींदार। गल्फ का मतलब होता है गैप, गल्फ का मतलब क्या होता है गैप, गैप, गैप होना, गैप बिटवीन जमींदार एंड द फार्मर, बहुत बड़ा गैप था जमींदार और फार्मर्स के बीच में। जमींदार सिर्फ एक्सप्लॉइट करता था फार्मर्स को, सिर्फ, अगर मैं यहाँ पे दोबारा आ जाती हूँ, जमींदार सिर्फ एक्सप्लॉइट करता था फार्मर्स को। कहाँ पे था वो डायग्राम ने बनाया था ना जमींदार वाला, रुको ये रहा। जमींदार क्या करता था, सिर्फ सिर्फ एक्सप्लॉइट करता था फार्मर को, जितना पैसा निकाल पाऊँ बस उतना निकाल लूँ, कुछ कंट्रीब्यूट नहीं करता था, एक मंजी भी डाल के बैठ जाता था, कुछ कंट्रीब्यूट नहीं करता था, कुछ हेल्प नहीं करता था फार्मर्स की, कुछ, कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं करता था एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर की डेवलपमेंट हो सके, खेती अच्छी हो पाए, कोई इरिगेशन फैसिलिटीज डेवलप कर दे, कोई कुआँ खुदवा दे, कुछ नहीं करता था, बस अपना पैसा वसूल करना है। बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट करता था, सारा का सारा पैसा लूट लेता था उनसे, उनके पास कुछ पैसा नहीं बचता था। बेचारे फार्मर्स की क्या हालत होगी थी, बेचारे फार्मर्स तो बस पैसा देने में रह गए थे, उनके पास इतना भी पैसा नहीं बचता था कि भाई अगले साल फिर से उनको फिर से खेती करनी है, फिर से बीज खरीदे, फिर से खाद खरीदनी है, उतना भी पैसा नहीं बचता था। अरे भाई कई बार चलो ये तो फसल उग गई वो वाली कहानी है, अरे कई बार फसल नहीं उगती थी तो भी उनको पैसा देना पड़ता था, बेचारा उधारियाँ लेता था, माँगता फिरता रहता था लोगों से, जमीन, अ, अगर मैं बात करूँ मनी लेंडरों से पैसा माँगता फिरता रहता था और पैसा उनको दे देता था, बेचारा खुद कर्जे में डूब जाता था, लास्ट में आके बेचारा सुसाइड कर लेता था। ये हालत हो गई थी हमारे फार्मर्स की। तो बहुत बड़ा गैप था जमींदार और फार्मर्स के बीच में। वही सारी कहानी है जो आपको यहाँ पे लिखनी है, सेम डिटो वही कहानी आपको घूम फिर के यहाँ पे लिखनी है। चलिए जी, तो ये आपके कुछ एग्रीकल्चर के हमने हालात पढ़ लिए हैं, ठीक है जी। उम्मीद है आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं आई होगी, कोई समस्या नहीं आई होगी, बहुत मजे से पढ़ रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। चलिए जी, अब आगे चलते हैं बेटा, फटाफट से चलिए। नेक्स्ट क्या आपका, नेक्स्ट है बेटा आपका famines in India during the British rule. Famines, famines का मतलब होता है भुखमरी। हमारे देश में, इंडिया में जो है, अंग्रेजों के समय की बात करें, अंग्रेजों के समय जब हमारे देश में अंग्रेज थे उस समय हमारे देश में बहुत ज्यादा फेमिनिस्ट की प्रॉब्लम आ गई थी, भुखमरी की प्रॉब्लम आ गई थी। भुखमरी का मतलब है कि भाई क्रॉप ही नहीं उग रही, क्रॉप फेल हो रही है। क्यों क्रॉप फेल हो रही है? क्योंकि बारिश नहीं आ रही, बारिश नहीं आ रही तो फसल नहीं उग रही, फसल नहीं हो रही, क्रॉप फेल हो रही है। इस चक्कर में जो लोग हैं वो भूखमरी, फूड क्राइसिस की प्रॉब्लम, खाने के लिए लोगों के पास दो वक्त की रोटी के लिए भी अगर मैं बात करूँ अनाज नहीं होता था, ये हालत होगी। तो और आप देख पा रहे हो ये ढांचे, लोगों की हड्डियाँ दिखने लगी थी क्योंकि फूड क्राइसिस हो गई थी। लोगों के पास दो वक्त की रोटी खाने के भी वो नहीं थे कि दो वक्त की रोटी उनको मिल पाए, वो भी हालात नहीं थे। देख पा रहे हो स्केल्टन, ये बंगाल फैमिन, ये क्या है? फैमिन का मतलब होता है भूखमरी। ये बंगाल की हालत है कि बंगाल में इतनी ज्यादा भूखमरी हुई थी, तो इसकी सिचुएशन आप देख रहे हो, बेचारों के ढांचे दिख रहे हैं, इतनी इतनी भुखमरी आई थी। तो हम वही बात करें तो फेमिनिस्ट का मतलब होता है सेवरल शॉर्टेज ऑफ फूड, बहुत ज्यादा फूड की क्या हो गई थी, शॉर्टेज हो गई थी। किसकी वजह से? Owing to the crop failure, क्योंकि क्रॉप फेल हो गई थी, फसल नहीं उग रही थी क्योंकि बारिश नहीं आ रही थी, परमानेंट सोर्स ऑफ इरिगेशन नहीं था कि कोई कुआँ वगैरह कि वहां से पानी वगैरह ले ले, तो इस चक्कर में क्या हो रहा था, क्रॉप फेल हो रही थी, फसल उग नहीं रही थी, और फसल नहीं उग रही थी तो बहुत ज्यादा फूड की क्या आ गई थी बेटा, शॉर्टेज आ गई थी, resulting in violent hunger and starvation. इस चक्कर में हमारे देश में बहुत ज्यादा भुखमरी की सिचुएशन आ गई थी। चलिए जी नेक्स्ट क्या आपका, अगर मैं बात करूं 1760 से लेके 1943 तक बहुत ज्यादा हमारे देश में भुखमरी रही है, बहुत ज्यादा, मतलब इतने लोग मरे हैं, इतने लोग मरे हैं, क्योंकि देखो सीधी सी बात है, कितने दिन तक एक इंसान भूखा रह सकता है, है ना। अब भुखमरी आ गई थी, उनके पास, अ, खाने के लिए कुछ था ही नहीं, तो इतने लोग मरे भुखमरी से। तो वही बात करें 1760 से लेके 1943 तक India was hit by terrible famine on a regular basis. जो इंडिया है टेरिबल, अगर मैं बात हिट बाय टेरिबल फैमिन मतलब बहुत ज्यादा भुखमरी रही है इंडिया के अंदर, वो भी रेगुलर बेसिस पे, ऐसा नहीं कि अब रही है तो थोड़ी ठीक होगी फिर आई है, ऐसा नहीं, रेगुलर बेसिस पे बहुत ज्यादा भुखमरी रही थी हमारे देश में। नेक्स्ट क्या आगे, द मोस्ट सिग्निफिकेंट, लेकिन ये तो हम बात करें ना नाइन, अ, 1760 से लेके 1943 तक की बात है, लेकिन एक साल ऐसा था, इसके बीच में एक साल ऐसा था 1769 से लेके 70 तक, 1769 जो भी है, 1769 70 से लेके, यानी एक साल ऐसा था बंगाल के अंदर इतनी ज्यादा भुखमरी मरी थी, इतनी ज्यादा भुखमरी आई थी, इतने लोग मरे थे उस भुखमरी से बंगाल के अंदर, बहुत ज्यादा। और इसी को हम बोलते हैं ग्रेट फैमिन ऑफ बंगाल बोला जाता है। यहाँ से आपका एक नंबर का एमसीक्यू आ जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड्स एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट, आपके CUET के लिए भी इंपॉर्टेंट है कि भाई ग्रेट फैमिन ऑफ बंगाल कब हुआ था, या 1769-70 में क्या आई थी great famine of Bengal. Great मतलब बहुत ज्यादा, फैमिन मतलब भुखमरी आई थी, कहाँ आई थी, बंगाल में आई थी, कब आई थी, 1769-70 के अंदर आई थी, और बहुत सारे लोग जो है उससे क्या करे थे, मरे थे। तो वही बात करें, so the most significant among those, मतलब और इन सब में से, इन सारे सालों में से एक साल ऐसा है जिस जो बंगाल के अंदर आया था, बहुत ज्यादा भुखमरी आई थी बंगाल के अंदर 1769-70 में, which claimed a large toll of life, जिस, जिसने बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई थी, बहुत सारे लोग जिसमें क्या हो गए थे, मर गए थे। ठीक है जी, आप अपनी लैंग्वेज में थोड़ा बहुत लिख सकते हो। More than 85 million people died owing to repeated famine. इतनी ज्यादा फैमिन, इतनी ज्यादा भुखमरी रिपीट हो रही थी, रेगुलर बेसिस पे चल रही थी, इतने सारे लोग मरे थे। More than 85 million people died because of this repeated famine या फिर रेगुलर फैमिन। इतनी ज्यादा रेगुलर बेसिस पे जो भुखमरी थी उसकी वजह से इतने सारे लोग मरे थे। आगे, लेकिन, लेकिन जब हमारे देश को आजादी मिल गई आफ्टर द independence, तो ये फेमिनिस्ट की प्रॉब्लम थोड़ी कंट्रोल में आ गई थी, एटलीस्ट लोग मर नहीं रहे थे भूखमरी से आफ्टर द independence. ठीक है जी, आपको पता है हमारे देश को 1948 में independence मिल, सॉरी 1947 में, सॉरी 1947 में हमारे देश को क्या मिल गई थी, independence मिल गई थी। 43 तक ज्यादा रही थी, 47 तक आगे थोड़ा थोड़ा रिलीफ हो गया था। तो independence के बाद हमारे देश में फेमिनिस्ट की प्रॉब्लम बहुत हद तक कंट्रोल आ गई थी, भूखमरी की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा कंट्रोल में आ गई थी। ठीक है जी, और एटलीस्ट लोग मर नहीं रहे थे भूखमरी से, वो वाली बात है। तो वही लिखा है in contrast there have been no famine, भूखमरी नहीं थी, no famine related death since independence, यानी independence के बाद, यानी जब हमारा देश आजाद हो गया था उसके बाद एटलीस्ट फैमिन से रिलेटेड यानी भूखमरी से रिलेटेड डेथ नहीं हो रही थी देश में, एटलीस्ट मृत्यु नहीं हो रही थी किसी की। ठीक है जी, चलिए जी, तो यहाँ तक क्लियर हो गया आपको, यहाँ तक देख लीजिए, बहुत ईजी है, कुछ नहीं है, ये पॉइंट्स आपके लिए है, बहुत बढ़िया तरीके से आपको एक एक लाइन सबको समझा दी। साथ के साथ नोट्स बनाते रहना, अपनी लैंग्वेज में लिखना चाहते हो लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बच्चों के आते कमेंट, मैम क्या हम इसको अपनी लैंग्वेज में लिख दें, मैम बुक की लैंग्वेज थोड़ी मुश्किल लगती है, मैम याद नहीं होते ऐसे पॉइंट्स, अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, बट अपनी लैंग्वेज में लिखने का मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी घुमा दो, वो पॉइंट का मतलब ही कुछ और निकाल दो, वो नहीं। लैंग्वेज आसान कर सकते हो, बट ये चीज़ें पॉइंट्स कुछ कीवर्ड ज़रूर याद रखना नोट्स बनाते वक्त। <clears throat> चलिए जी, नेक्स्ट पॉइंट क्या आपका, partition of the country and its impact. Impact मतलब इंपैक्ट ऑन एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं हम, एग्रीकल्चर वाला टॉपिक कर रहे हैं ना, तो इंपैक्ट्स ऑन एग्रीकल्चर, ठीक है। अगर इंपैक्ट तक आ गया तो समझ लेना एग्रीकल्चर की बात हो रही है यहाँ पे। अब पार्टीशन का मतलब क्या होता है, सबको पता है बंटवारा। अब हमें पता है जब अंग्रेज हमारे देश से चले गए थे, जाते जाते भी वो क्या करके गए थे, फूट डाल के गए थे इंडिया पाकिस्तान में। हमारा इंडिया पाकिस्तान क्या हो गया था, बट गया था, बंटवारा हो गया था, पार्टीशन हो गया था इंडिया और पाकिस्तान में। ठीक है, जब इंडिया और पाकिस्तान में बंटवारा हो गया था ना, तो बहुत ज्यादा फूड क्राइसिस की प्रॉब्लम आ गई थी इंडिया में, फूड की बहुत ज्यादा एकदम से कमी हो गई थी इंडिया में। ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि पता क्या हो रहा था, कुछ ऐसे एरियाज थे जो जैसे कि अगर सिंध हो गया या वेस्ट पंजाब हो गया, ठीक है, जो बेसिकली इंडिया पाकिस्तान पहले तो एक ही था, ठीक है जी, कुछ बहुत ज्यादा रिच फूड प्रोड्यूसिंग एरियाज थे जिसमें बहुत ज्यादा फूड प्रोड्यूस होता था, जैसे सिंध हो गया, वेस्ट पंजाब हो गया, वो पाकिस्तान के अंडर चला गया, वो पाकिस्तान में चला गया, इंडिया में नहीं आया। इस चक्कर में हमारे देश में बहुत ज्यादा फूड की क्राइसिस हो गई थी, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो गई थी हमारे देश में और फूड प्रोड्यूसिंग एरियाज कम थे, ठीक है, तो इस चक्कर में हमारे देश में फूड की क्या हो गई थी, क्राइसिस होगी। तो हम वही बात करें कि पार्टीशन की वजह से हमारे एग्रीकल्चर पे क्या इंपैक्ट पड़ा था, हम उसकी बात कर रहे हैं। चलिए जी, तो partition of the country has a had a negative impact, बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा था हमारे इंडियन एग्रीकल्चर पे। कैसे पड़ा था? क्योंकि क्या हुआ था, India got 82% of population, population India में बहुत सारी आ गई थी, लेकिन जो फूड, फूड ग्रेन्स एरियाज थे वो बहुत ज्यादा क्या थे, कम थे। 65% फूड ग्रेन्स एरिया आए थे और एटी, 82% जो है पॉपुलेशन हमारे देश में आ गई थी। ठीक है जी, ऐसा क्या हुआ था, जो रिच फूड प्रोड्यूसिंग एरियाज थे जैसे कि वेस्ट पंजाब हो गया या सिंध हो गया, वो पाकिस्तान में चल गया। पहले इंडिया पाकिस्तान एक था, ठीक है जी, अब जब बंटवारा हुआ दोनों कंट्रीज के बीच में, तो ठीक है, तो बहुत जो रिच फूड प्रोड्यूसिंग एरिया जैसे कि सिंध हो गया, वेस्ट पंजाब है, वो पाकिस्तान के अंडर चला गया, इंडिया के अंडर नहीं आया। तो इस चक्कर में जो इंडिया के अंडर है फूड क्राइसिस की प्रॉब्लम आ गई। This cause the food crisis in the country. इस चक्कर में हमारे देश में फूड क्राइसिस यानी फूड की खाने पीने की कमी होने लगी, ये प्रॉब्लम आने लगी थी हमारे देश में। यहाँ तक ठीक है मेरे बच्चों। चलिए जी, अब आगे क्या चलते हैं फटाफट से। Industrial sector on the eve of independence की बात करते हैं। एग्रीकल्चर हमने समाप्त कर दिया, <clears throat> हमने पढ़ लिया कि अंग्रेज जब हमारे देश में आए तो हमारे देश के एग्रीकल्चर सेक्टर की क्या हालत थी, हमने अच्छे से पढ़ लिया। बहुत बुरी हालत हो गई थी हमारे देश में एग्रीकल्चर सेक्टर की, वो हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया, ठीक है। अब हम बात करते हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर कि भाई इंडस्ट्रीज पे क्या इंपैक्ट पड़ा अंग्रेजों के आने के बाद, हमारे देश की इंडस्ट्रीज पे क्या इंपैक्ट पड़ा, ठीक है, बहुत अच्छे से ठीक है। इसको समझने से पहले पहले तो वो समझाओ मैम कि अंग्रेजों से पहले हमारे इंडस्ट्रीज की क्या हालत थी और अंग्रेजों के आने के बाद हमारी इंडस्ट्रीज की क्या हालत है। तो बड़े ध्यान से समझना। <clears throat> अगर मैं बात करूं बेटा, जब हमारे देश में अंग्रेज नहीं थे, हमारा देश सोने की चिड़िया था, आजाद, इंडिपेंडेंट था, ठीक है, हर कोई अपने हिसाब से चल रहा था, अपने हिसाब से जो करना था वो कर रहा था, ठीक है। तो उस टाइम पे हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर बहुत ज़्यादा डेवलप कर रहा था अंग्रेजों से पहले। हमारे देश का एक हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज में बहुत डेवलप था, हमारा देश हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज में बहुत ज़्यादा पॉपुलर था, सिर्फ भारत के अंदर नहीं बाहर की कंट्रीज में भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फेमस था। मतलब हैंडीक्राफ्ट मतलब हाथ से, हाथ से प्रोडक्ट्स बनाए जाते थे, ठीक है, बड़े सुंदर सुंदर हाथ की कलाकारी होती थी, हाथ से प्रोडक्ट्स बनाए जाते थे और उसकी डिमांड सिर्फ इंडिया के लोग नहीं करते थे, सिर्फ उसकी सेल जो इंडिया में नहीं थी बाहर की कंट्रीज में भी बहुत बढ़िया सेल होती थी। यानी हमारा देश बाहर की कंट्रीज में भी हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करता था, ऑल ओवर द कंट्रीज में होती थी। मतलब हर, हर अगर मैं बात करूं हर देश में, मतलब बहुत सारे वर्ल्ड में, पूरे पूरे वर्ल्ड में उसकी एक्सपोर्ट थी। बहुत बढ़िया चल रहा था, बहुत पैसा आ रहा था देश में, इंडस्ट्रियल सेक्टर हमारा डेवलप कर रहा था, अच्छा चल रहा था, ठीक है, और ग्रो कर रहा था, जीडीपी भी अच्छी चल रही थी, जीडीपी भी, भी कंट्रीब्यूट कर रहा था हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर उससे पहले, बढ़िया कर रहा था। लेकिन कौन आ गए? अंग्रेज आ गए। अब अंग्रेजों से हमारी खुशी तो सही नहीं है ना। अंग्रेज कहते ये क्या भाई, अंग्रेजों से हमारी खुशी सही नहीं। उन्होंने बोला भाई अगर ये लोग हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज में इतना बड़ा व्यापार करते रहे तो इनको गुलाम कैसे बनाएंगे हम, ये तो पैसा बहुत छाप रहे हैं, ये तो सिर्फ भारत में डिमांड नहीं उनकी तो पूरे विश्व में डिमांड है इनके प्रोडक्ट की, तो हम इसको गुलाम कैसे बनाएंगे। तो उन्होंने आते ही हमें कंट्रोल करने की कोशिश करी। उन्होंने बोला ये इंडस्ट्रीज हटाओ भाई, ये इंडस्ट्रीज यहाँ नहीं चलेगी। उन्होंने बोला लोगों ने भाई क्यों नहीं चलेगी भाई, हमारी इंडस्ट्रीज है, हम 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 इस पे कर रहे हैं। कहते नहीं चलेगी इंडस्ट्रीज, मारना शुरू कर दिया लोगों को कि भाई इंडस्ट्रीज हटाओ, इंडस्ट्रीज को हटाओ, मारना शुरू कर दिया। और उनको बोला तुम एग्रीकल्चर के लिए बने हो, जाओ खेती बाड़ी करो और हमारे लिए रॉ मटेरियल प्रोड्यूस करो। क्यों रॉ मटेरियल प्रोड्यूस करो? कॉटन बनाओ, जूट बनाओ, इंडिगो बनाओ, रॉ मटेरियल बनाओ, ताकि हम अपने देश में लेके जाएं, अपने देश में प्रोडक्शन करें और तुम्हारे देश में आके तुम्हें ही लूट के तुम्हें ही खा जाए, ये उनकी प्लानिंग थी। तो अगर मैं यहाँ पे एक बना देती हूँ, देखो सीधी सी बात है, ये इंडिया है मान लो, दिस इज आवर इंडिया, ये हमारा भारत है, ठीक है जी। ये है हमारा, हमारा तो क्या, ये हमारा ब्रिटेन, ठीक है, ये क्या हो गया, ब्रिटेन हो गया, ठीक है जी। अब जब अंग्रेज आए हमारे भारत में, बढ़िया चल रहा था हमारा हैंडीक्राफ्ट बिजनेस, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज बहुत ही बेहतरीन चल रही थी। जब ये आए भाई इंडिया में, इनसे हमारी खुशी तो बर्दाश्त नहीं हुई, इन्होंने बोला कि भाई इंडस्ट्रीज हटाओ, हमें इतना मारा इतना मारा, लोग ऐसे ना घायल हो जाते थे बेचारे, खून खून हो जाते थे, इतना मारा, बोला कि भाई ये इंडस्ट्रीज हटाओ। क्यों? क्योंकि उनको पता था अगर ये इंडस्ट्रीज में इतना बढ़िया परफॉर्म करेंगे तो हमको गुलाम कैसे बनाएंगे, हम उनसे पैसा कैसे कमाएंगे, ठीक है जी। तो यही तो करना चाह रहे थे, हमें गुलाम ही तो बना रहे थे, हम पे जोर दब-, जबरदस्ती तो कर रहे थे, है ना, ठीक है। तो उन्होंने कहा भाई इंडस्ट्रीज हटाओ, और हमें बोला कि तुम एग्रीकल्चर में जाओ, जाओ खेती बाड़ी करो, तुम उसके लिए बने, जाओ रॉ मटेरियल बनाओ, कॉटन वगैरह बनाओ, ताकि हम अपने देश में लेके जाए कॉटन, इंडिगो, जूट, ये सब रॉ मटेरियल लेके जाए, अपने देश में प्रोडक्शन करे, प्रोडक्शन करने के बाद तुम्हारे देश में ही आके तुम्हें बेचे और बेच के लूट के खा जाए। सौ रुपए की कॉटन हमारे देश से लेके जाते थे और हजारों रुपए में शर्ट या फिर कॉटन के कपड़े, बेडशीट वगैरह बना बनू के हमारे देश में बेचते थे। ये करते थे अंग्रेज, समझ रहे हो, ये करते थे। तो हमारे देश में क्या हुआ, सबसे पहले जब इंडस्ट्रियल सेक्टर की क्या हालत थी, तो सबसे पहले क्या हुआ, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन कर दिया गया। इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब होता है इंडस्ट्रीज को लगाना, और डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब होता है इंडस्ट्रीज को हटाना। वो आ, जैसे ही हमारे देश में आए अंग्रेज, इंडस्ट्रीज को हटाना शुरू कर दिया, लोगों को एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया। तो वही है, तो एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया लोगों को, to remove the handicraft industry, कि भाई हटाओ इस इंडस्ट्रीज को, तुम इस पे काम नहीं करोगे, जाओ एग्रीकल्चर पे जाओ, एग्रीकल्चर पे काम करो, हमारे लिए रॉ मटेरियल बनाओ। क्यों रॉ मटेरियल बनाओ? ताकि हम उसको लेके जाए, हम उससे प्रोडक्शन करें अपने ब्रिटेन में जाके, हम उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करें, तुम्हारे देश में आके तुम्हें ही लूट के क्या कर जाए, खा जाए, ठीक है। जो मेन ऑब्जेक्टिव क्या था अंग्रेजों का, ब्रिटिशर्स का, वो to remove the industries from the India, कि भाई इंडस्ट्रीज को हटाओ भाई, अगर ये इंडस्ट्रीज में ऐसे ही करते रहे तो उनको कैसे गुलाम बनाएंगे हम, हटाओ भाई इंडस्ट्रीज को, ठीक है जी। और फोर्स किया लोगों के कि भाई तुम एग्रीकल्चर में जाओ, एग्रीकल्चर के लिए बने और जाके रॉ मटेरियल वगैरह बनाओ। क्या करो, रॉ मटेरियल वगैरह बनाओ ताकि इंडिया एक्सपोर्ट कर सके raw material to the Britain, ताकि हम तुमसे रॉ मटेरियल को खरीद ले, तुमसे खरीदने के बाद उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करके और तुम्हारे ही देश में आके तुम्हें ही बेच के तुम्हें ही लूट के क्या कर जाए, खा जाए। तो यही वो चाहते थे, ताकि वो इंडिया को एक्सपोर्टर बनाना चाहते थे रॉ मटेरियल का, कि भाई सिर्फ रॉ मटेरियल बनाए और एक्सपोर्ट करे हमें।
और इंपोर्टर बनाना चाहते थे फिनिश गुड्स का कि फिनिश गुड्स तो हमसे खरीदो और तू हमें रॉ मटेरियल वगैरह दो। तो वो चाहते थे कि इंडिया बस become the exporter of raw material, not become the exporter of finish goods, कि भाई फिनिश गुड्स वगैरह ना बनाए, फिनिश गुड्स मतलब फैक्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में कुछ भी प्रोडक्ट ना बनाए और रॉ मटेरियल वगैरह बनाए, यानी खेती बाड़ी में ही लगे रहे। ठीक है जी, तो वही हम बात करें, कहाँ गया, ठीक है जी, तो वही है। तो and become the exporter of raw material, कि हम बस रॉ मटेरियल के एक्सपोर्टर बन जाए, not the exporter of finish goods, कि भाई हम इंडस्ट्रीज में, फैक्ट्रीज में कोई भी फिनिश गुड्स ना बनाए। तो वो नहीं चाहते थे कि हम एक्सपोर्टर बने फिनिश गुड्स के, वो बस चाहते थे we are we become the exporter of raw material, ये वो चाहते थे, इसलिए वो इंडस्ट्रीज को हटाना शुरू कर दिया। अब देखो, बहुत मारा, लोगों को घायल कर दिया, कुछ लोग तो हट गए, कुछ लोग चले गए, परेशान हो गए अंग्रेजों से, कुछ लोग चले गए उस पर क्या कहते हैं एग्रीकल्चर पे चले गए, खेती बाड़ी करने लगे, रॉ मटेरियल वगैरह प्रोड्यूस करने, कुछ लोगों ने अपनी इंडस्ट्रीज बंद कर दी। लेकिन कुछ लोग निडर, भाई तुमने जो उखाड़ना है उखाड़, तू कौन होता है, तू हमारे देश में खड़ा है, हमारी भूमि पे खड़ा है, तू कौन होता है हमें हमारे देश में मना करने वाला कि हम क्या करें क्या ना करें। तो हम कुछ लोग निडर है ना, भगत सिंह जी है ना, भगत सिंह जैसे लोग कि भाई हम तो नहीं करने, जो उखाड़ना उखाड़, मारना है मार ले, ले मार ले भाई। कुछ लोग ऐसे थे, हम तो वही करेंगे जो हमारा मन है, हम करें। तो कुछ लोग निडर थे, वो उन्होंने हटाई, पहले तो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन कर दिया, मार धाड़ करके उनको हटवाना कोशिश कर। कुछ लोग नहीं हटे तो फिर उन्होंने दिमाग चलाया, दिमाग से चालाकी खेली। और क्या चालाकी खेली, एक डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी लेके आए हो। नाम से पता चला डिस्क्रिमिनेट, डिस्क्रिमिनेटरी मतलब भेदभाव किया, किसमें, टैक्स पॉलिसी में। टैरिफ मतलब टैक्स से रिलेटेड बहुत सारे भेदभाव किए। कैसे भेदभाव किए बड़े ध्यान से समझिए, कैसे क्या क्या किया उन्होंने। ये इंडिया है, ठीक है, ये मान लो मेरा बच्चा ब्रिटेन, ये क्या है मेरा बेटा, ब्रिटेन, क्या है मेरा बेटा, ब्रिटेन। उन्होंने क्या टैक्स से रिलेटेड किया, उन्होंने बोला, इंडिया को बोला कि अगर तुम रॉ मटेरियल प्रोड्यूस करते हो, रॉ मटेरियल मतलब कॉटन, जूट, इंडिगो, ये, ये प्रोड्यूस करते हो और उसको एक्सपोर्ट करते हो, हमें बेचते हो, हमें एक्सपोर्ट करते हो हमें, तो हम उस पर कोई टैक्स नहीं लेंगे, तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। अगर सौ रुपए की चीज है तो वहां जाकर सौ रुपए में ही बिकेगी, मतलब उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है जी। वो क्यों किया, ताकि वो उसको सस्ते में ले पाए, क्योंकि रॉ मटेरियल किसको खरीदना था, ब्रिटेन को खरीदना था। अगर टैक्स लगेगा तो रॉ मटेरियल उन्हीं के लिए ही महंगा हो जाएगा खरीदना, तो इसलिए किया। तो रॉ मटेरियल पे एक्सपोर्ट करने पे उन्होंने कोई भी टैक्स नहीं लगाया, अपने फायदे के लिए डिस्क्रिमिनेशन किया, भेदभाव किया अपने फायदे के लिए। दूसरा, उनको बोला अगर तुम रॉ मटेरियल, अगर तुम रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करते हो तो उस पर तुम कोई टैक्स नहीं लगाओगे, हम नहीं लगाएंगे। लेकिन अगर तुम फिनिश गुड्स को एक्सपोर्ट करते हो, यानी हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट जो तुम बना रहे थे ना, फिनिश गुड्स तो वही चल रहे थे, हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट, अगर तुम उसको एक्सपोर्ट करते हो, दूसरी कंट्रीज में बेचते हो, तो उस पर इतना हाई टैक्स लगाते थे, यानी सौ रुपए वाली चीज को हजार रुपए में वो बन जाती थी, इतना ज्यादा हाई उस पर टैक्स लगता था। इस चक्कर में सामने वाला कोई खरीदता नहीं था। सौ रुपए वाली चीज पे आप खुद बताओ हजार रुपए कौन देगा, कोई नहीं खरीदता था। बस थोड़े बहुत जो राजा महाराजा टाइप्स के जो थोड़े बहुत लोग होते थे, थोड़े शाही लोग होते थे, वो थोड़ा बहुत खरीद लेते थे, बाकी कोई भी नहीं खरीदता था उसको।
ठीक है, तो ये उन्होंने किया कि हमारे जो फिनिश गुड्स थे ना, हमारे, हमारे जो प्रोडक्ट्स थे, हमारे जो प्रोडक्ट्स थे उस पर इतना ज्यादा टैक्स लगा दिया, फिनिश गुड्स पे इतना ज्यादा टैक्स लगा दिया कि हम उसको एक्सपोर्ट ही ना कर पाए। तो एक्सपोर्ट करने पे, फिनिश गुड्स के एक्सपोर्ट करने पे उन्होंने इतना ज्यादा हाई टैक्स लगा दिया। इवन अगर हम अपने प्रोडक्ट, डोमेस्टिक प्रोडक्ट को इंडिया में भी बेच रहे हैं ना, उस पर भी इतना ज्यादा टैक्स लगा दिया। क्यों लगा दिया अभी समझाऊँगी, ताकि हमारे प्रोडक्ट की डिमांड ही ना हो, इवन हमारे देश के लोग भी ना खरीदे, इतना महँगा कर दिया उसको भी। ठीक है, तो पहला पॉइंट क्या था? पहला पॉइंट ये है कि अगर वो एक्सपोर्ट करते हैं रॉ मटेरियल, उनको बेचते हैं, तो उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगा, ताकि रॉ मटेरियल उनको सस्ते में मिल जाए। दूसरा पॉइंट क्या है, अगर वो एक्सपोर्ट करते हैं फिनिश गुड्स को, बने बनाए माल को अपनी इंडस्ट्रीज में बना के एक्सपोर्ट करते हैं, तो उस पर इतना ज्यादा टैक्स लगा दिया कि उनका कोई प्रोडक्ट, हमारा कोई प्रोडक्ट खरीदे ना। तीसरा, अगर हम इंपोर्ट करते हैं, अगर हम इंपोर्ट करते हैं फिनिश गुड्स को ब्रिटेन से, यानी ब्रिटेन से सामान खरीदते हैं, इंडिया में लेके आते हैं, फिनिश गुड्स को लेके आते हैं, इंपोर्ट करते हैं, तो उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगाया। वो भी उनका फायदा था, क्योंकि वो चाहते थे कि ब्रिटेन से इंडिया में उनका जो सामान है, फिनिश गुड है, वो सस्ते रेट में आए, ताकि जो इंडिया के लोग हैं वो उनका प्रोडक्ट खरीदे और खुद के देश का ना खरीद के उनका प्रोडक्ट खरीदे। तभी तो हमारे देश के प्रोडक्ट को उन्होंने इतना ज्यादा टैक्स लगा दिया, डोमेस्टिक प्रोडक्ट पे इतना ज्यादा टैक्स लगा दिया, ताकि जो लोग हैं वो उनका सामान खरीदे, हमारा सामान ना खरीदे, क्योंकि वो महँगे हो गए टैक्स लगाने की वजह से। तो ये सारी चालाकियां खेली है उन्होंने, ये सारी देश की हालत कर दी थी उन्होंने। तो वही हम पॉइंट्स की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है? सबसे पहला पॉइंट क्या है? हाई टैक्स लगाया उन्होंने। डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी को मतलब टैक्स रिलेटेड बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन कैसे किया उन्होंने, क्या किया सबसे पहले, पहला पॉइंट ये लिख देते हैं, no tax on the export of raw material. अगर जब वो रॉ मटेरियल को एक्सपोर्ट करते थे उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगाते थे, लेकिन वो अगर एक्सपोर्ट करते थे फिनिश गुड्स को तो उस पर बहुत ज्यादा हाई टैक्स लगाते थे। अगर हमारा भारत इंपोर्ट करता था फिनिश गुड्स को ब्रिटेन से, तो उस पर भी टैक्स नहीं लगाते थे, ताकि ब्रिटेन से उनका सामान सस्ते रेट पे आ जाए, लोग उनका सामान खरीदे। चौथा पॉइंट ये कि हमारे डोमेस्टिक प्रोडक्ट पे, हमारे देश के प्रोडक्ट पे बहुत ज्यादा टैक्स लगा दिया, ताकि जो लोग हैं हमारे देश के लोग अपने देश का प्रोडक्ट अफोर्ड ना कर पाए और उनके प्रोडक्ट का सामान, उनके देश का सामान खरीदे और उनके देश के सामान की जो है डिमांड बढ़े और वो ज्यादा पैसा कमाए। ये तो कर दिया था उन्होंने। तो वही हम बात कर रहे हैं। तो फटाफट से एक बार देख लेते हैं, no tax on the export of raw material from India to Britain, वही हम बात कर रहे हैं। एक बार फटाफट से ये, ये ब्रिटेन था ना आपका, और ये क्या था, इंडिया। एक बार यहाँ से देख लो, no tax on export of raw material from India to Britain, यानी जब इंडिया एक्सपोर्ट करती थी रॉ मटेरियल इंडिया से ब्रिटेन, तो उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगता था। दूसरा point, no tax on import of finish goods from Britain, ठीक है, जब इंडिया इंपोर्ट करती थी फिनिश गुड्स को ब्रिटेन से खरीदती थी, तो उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगता था, ताकि ब्रिटेन से सस्ते रेट पे माल को लिया जा सके, इंडिया में सस्ते रेट पे आ जाए, ठीक है, क्योंकि वो चाहती थी सस्ते रेट पे आएगा तो लोग उनके प्रोडक्ट खरीदेंगे, ब्रिटेन के प्रोडक्ट खरीदेंगे।
चलिए जी, तीसरा, high tax on export of finish goods या फिनिश गुड्स मतलब handicraft goods outside the India. जब हमारा भारत बाहर की कंट्री से एक्सपोर्ट करता था हैंडीक्राफ्ट गुड्स को, बेचता था फिनिश गुड्स को, तो उस पर इतना ज्यादा हाई टैक्स लगा दिया कि वो कोई लोग अफोर्ड ही नहीं कर पाए हमारे प्रोडक्ट को, कोई लोग खरीदे ही ना हमारा प्रोडक्ट, ठीक है जी। चौथा, high tax on domestic product, हमारे देश के प्रोडक्ट को इतना ज्यादा महँगा कर दिया था, इतना ज्यादा एक्सपेंसिव कर दिया था, उस पर इतना ज्यादा टैक्स लगा दिया था ताकि हमारे देश के लोग हमारे ही प्रोडक्ट ना खरीद के उनका प्रोडक्ट खरीदे। तो ये तो उन्होंने चालाकियां करी, ये तो उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन करा टैक्स से रिलेटेड पॉलिसीज का। पहले तो मार धाड़ करके निकालने की कोशिश करी, लेकिन जो निडर लोग थे वो डटे रहे, है ना भाई, हम तो नहीं जाएँगे भाई, हमारा देश है, हम जो मर्जी करें, तुम होते कौन हो हमारे देश से हमें बोलने वाले कि ये करे या वो ना करे, है ना। तो कुछ लोग टिके रहे, तो जो टिके रहे उसको कैसे निकालना था, उसको कैसे रोकना था इंडस्ट्रीज से, तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, डिस्क्रिमिनेशन किया टैक्स से रिलेटेड, ये सारी पॉलिसीज लेके आए, क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उस टाइम पे, अंग्रेजी सरकार थी, ब्रिटिश सरकार चल रही थी उस टाइम पे, ठीक है जी। तो सीधी सी बात है, तो ये उन्होंने ऐसे ऐसे चालाकियां खेली। चलिए जी, अब आगे के पॉइंट्स पे चलते हैं। चलिए जी, आपके बुक में शायद यही दो पॉइंट्स है, तीन पॉइंट्स और है, मैं एक बार समझा देती हूँ, ठीक है जी, और उसके बाद हम इस पे भी चलेंगे। चलिए जी, तीसरा पॉइंट है competition from machine made products. हमारे देश में, हमारे देश को बहुत ज्यादा कॉम्पिटिट करता था ब्रिटेन। ब्रिटेन क्या था, मशीनों से प्रोडक्ट बनाता था, मशीनों से प्रोडक्ट बनाता था तो उनके प्रोडक्ट बहुत ज्यादा अच्छी क्वालिटी के होते थे, सुपीरियर क्वालिटी के होते थे, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी उसकी कम होती थी क्योंकि मशीनों से बनता था, बहुत बढ़िया होते थे। हम क्या करते थे, हाथों से बनाते थे, बहुत ज़्यादा हाथों से बनाते थे, तो इतनी ज़्यादा क्वालिटी भी अच्छी नहीं होती थी और प्राइस भी ज़्यादा होता था। उनके प्रोडक्ट सस्ते भी होते थे क्योंकि मशीनों से बनते तो वो सस्ते भी होते थे, ठीक है नहीं। हमारे प्रोडक्ट ना ही इतनी अच्छी क्वालिटी के होते थे, ऊपर से हाथों से बनाए जाते थे, और हाथों वाली चीज़ हमेशा देखा होगा हैंडीक्राफ्ट चीज़ें ज़्यादा महँगी होती है और वो महँगे भी होते थे, और ये कॉम्पिटिशन होता था। इस चक्कर में जो लोग हैं वो उनके प्रोडक्ट ज़्यादा खरीदना पसंद करते थे as compare to our product. तो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिट करते थे, कॉम्पिटिट करते थे ब्रिटेन वाले, क्यों? क्योंकि उनके प्रोडक्ट जो है बहुत ज़्यादा मशीन मेड होते थे। Next, new pattern of demand. हमारे देश की जो लोगों की डिमांड है वो उनकी तरफ जा रही थी, लोग वेस्टर्न कल्चर को अडॉप्ट कर रहे थे, उनको उनका प्रोडक्ट ज़्यादा पसंद आने लगा था, बहुत ज़्यादा अच्छे होते थे, फैशनेबल प्रोडक्ट्स होते थे, इनोवेशंस करते रहते थे, टेक्नोलॉजी मशीनें होती थी, नए नए इनोवेशंस आती रहती थी, डिज़ाइन नए नए आते रहते थे। हम उनको कॉपी करने की कोशिश भी करें ना, क्योंकि हम हाथ से बनाते थे, कॉपी करने की कोशिश भी करें तो जब तक हम कॉपी करेंगे तब तक तो वो आउट ऑफ फैशन हो जाता था। तो ये तो हालत हो गई थी, लोगों को भी उनका पसंद आने लगा था, लोग भी वेस्टर्न कल्चर को अडॉप्ट करने लगे थे, लोगों को उनका रहन सहन पहनावा वो ज़्यादा पसंद आने लगा था, अट्रैक्ट करने लगा था, तो लोगों की डिमांड भी चेंज हो गई थी, न्यू पैटर्न ऑफ डिमांड मतलब उनकी डिमांड भी न्यू हो गई थी, चेंज हो गई थी। उनकी अंग्रेजों, ब्रिटिश, ब्रिटिश यानी ब्रिटिश प्रोडक्ट्स जो है उनको ज़्यादा पसंद आने लग गए थे, ब्रिटेन के प्रोडक्ट ज़्यादा पसंद आने लगे थे।
Next, introduction of railways. Railway जरूर लेके आए थे वो हमारे भारत में, लेकिन हम लोग रेलवेज को यूज नहीं कर सकते थे, यानी भारत के लोग रेलवेज को यूज नहीं कर सकते थे। अंग्रेज, ब्रिटिश, ब्रिटेन, ब्रिटिश वाले जो ब्रिटिशर्स थे वही अंग्रेज लोग ही उसको यूज कर सकते थे। कैसे कर सकते थे? हमारे देश से रॉ मटेरियल ले गए तब रेलवेज का यूज कर लेते थे, और अपने देश में फिनिश गुड्स बना ली, फिनिश गुड्स से रेलवेज के थ्रू हमारे देश में ले आते थे। तो ये करते थे। तो बहुत बुरी हालत हो गई थी, इससे भी हमारे देश को बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ा था, हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर को। कैसे इंपैक्ट पड़ा था, बड़े ध्यान समझो। मान लो मेरा बच्चा, एग्जाम्पल लेती हूँ, अब हमारे प्रोडक्ट इंडिया में है और ब्रिटिश लोग भी ले आए इंडिया में प्रोडक्ट्स अपने, ठीक है जी, वो भी बेच रहे हैं। <clears throat> तो क्या हुआ, मान लो लेट्स से दिल्ली से मुंबई, दिल्ली से मुंबई सामान भिजवाना है, ठीक है, तो अंग्रेज लोग तो गए ट्रेन, ट्रेन पे मालगाड़ी होती थी, लोड करते थे सामान, ठीक है, एक दो दिन में सामान चला जाता था। इंडिया सॉरी दिल्ली से मुंबई सामान चला गया, एक दो दिन में पहुँच गया। हम लोग अब हमें कोई, हमें, हम, अगर हम भिजवाए वही सामान तो हम किस पे भिजवाते थे, बैलगाड़ी पे। हमें तो महीनों लग जाते थे सामान को इधर से उधर भिजवाने में, और इसी चक्कर में जो लोगों की डिमांड है उनके प्रोडक्ट की ज़्यादा हो पाती थी as compare to our product. तो उसी चक्कर में हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर कम डेवलप कर रहा था इस रीजन से भी, ठीक है, क्योंकि रेलवेज आई ज़रूर थी लेकिन हम लोग उस रेलवेज को नहीं इस्तेमाल कर पा रहे थे, ठीक है जी। अच्छा ये देख रहे हो हाथ से हो रही है प्रोडक्शन, उनकी मशीनों से होती थी, हम लोग हाथ से करते थे। या जनरली आपके लिए एक पिक्चर है। चलिए जी, एक आपकी बुक में पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, यहाँ से आपके एक एक नंबर के क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है, स्पेशली टिस्को पे फुल फॉर्म्स आ जाती हैं, तो ये अच्छे से पढ़ लेना। चलिए जी, नेक्स्ट पॉइंट जो है आपका bleak growth of modern industry. Bleak का मतलब होता है स्लो, बहुत ही ज्यादा स्लो ग्रोथ हो रही थी हमारी मॉडर्न इंडस्ट्रीज की। मतलब हमारे देश में जो इंडस्ट्रीज थी वो जनरली क्या थी, एक तो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज थी, उसको भी हटवा दिया जा रहा था, ठीक है जी, और अगर हमारे जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो बहुत ज़्यादा कम ग्रो कर रहा था, डिस्क्रिमिनेटेड टेरिफ पॉलिसीज ले आए थे, हमने ये सब देखा। तो जो मॉडर्न इंडस्ट्रीज है वो बहुत ही ज़्यादा क्या हो रही थी हमारे देश में, कम ग्रो कर रही थी, स्लो ग्रोथ, मतलब स्लो ग्रोथ थी। तो एक बार बात कर लेते हैं। So under the British Raj, British Raj मतलब अंग्रेजों के समय की बात करी जा रही है, जो मॉडर्न इंडस्ट्रीज थी हमारे देश की, सो कौन कौन सी मॉडर्न इंडस्ट्रीज हम बात करेंगे, जैसे कि स्टील, टाटा होगी हमारी, और हमारी अगर मैं बात करूं कौन सी बोलूं, <clears throat> एक हो जाती है हमारी ये सीमेंट की, पेपर की, शुगर की, ये इंडस्ट्रीज हमारे देश में धीरे धीरे खुलने लगी थी, ठीक है, हम बात करेंगे अभी, ठीक है, कॉटन, जूट, टेक्सटाइल्स होगी, ये सारी चीजें। चलिए, तो modern during the during the British Raj या अंडर द ब्रिटिश राज, कुछ भी लिख लेना। <clears throat> <coughs> सॉरी, जो मॉडर्न इंडस्ट्रीज थी सो ओनली अ ब्ली ग्रो, बहुत ही स्लो ग्रोथ थी, मतलब ग्रो कर रही थी, बहुत ही स्लो ग्रोथ थी, मतलब एक तरह से मैं बात करूँ बहुत ज्यादा इनिशियल स्टेज पे थी। जो मॉडर्न इंडस्ट्रीज बहुत ही ज्यादा बिगिनिंग इन्फेंट स्टेज, मतलब इनिशियल स्टेज पे थी, बस शुरुआत ही हुई थी उस टाइम पे, ठीक है जी। It was only in second half, second half of nineteen century, जिसका मतलब होता है 1860 से 1899 के बीच में ही जो है, अगर मैं बात करूँ तो हमारे देश में मॉडर्न इंडस्ट्रीज धीरे धीरे क्या होने लगी थी, खुलने लगी थी, स्टार्ट होने लगी थी, ठीक है। तो इस पीरियड में ही हम देख रहे हैं कि हमारी इंडस्ट्रीज जो है धीरे धीरे एमर्ज हो रही थी, मतलब स्टार्ट हो रही थी, इनिशियल पीरियड था। The modern industry shows its emergence, धीरे धीरे इस पीरियड में जो इंडस्ट्रीज थी वो हमारे देश की स्टार्ट हो रही थी। <clears throat> अगर मैं बात करूँ कौन कौन सी इंडस्ट्रीज वगैरह धीरे धीरे खुलने लगी थी, तो इनिशियली सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो हमारे देश में cotton and jute textile mills आई थी, ये खुली थी, ठीक है, ये सेटअप हुई थी। जो कॉटन टेक्सटाइल मिल थी, एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ लेने पूरा का पूरा। जो कॉटन टेक्सटाइल मिल थी वो कहाँ पे लोकेटेड थी, वो एक वेस्टर्न इंडिया में, इंडिया का वेस्ट एरिया, आपको पता है ना, भारत का नक्शा देखा आपने, इंडिया का मैप देखा तो वेस्ट एरिया में, वेस्ट एरिया मतलब जहाँ पे गुजरात, महाराष्ट्र, मुंबई, वो वाला एरिया, ठीक है। जो वेस्टर्न एरिया में थी इंडस्ट्री, जो मेनली महाराष्ट्र और गुजरात में पाई ये जो इंडस्ट्रीज थी, ये मिल थी, ठीक है। And were mainly controlled by the Indian, और इसको कंट्रोल कौन कर रहे थे, हमारे देश के लोग, इंडियंस लोग ही इसको कंट्रोल कर रहे थे उस इंडस्ट्रीज को, ठीक है। लेकिन जो जूट टेक्सटाइल्स मिल थी, जूट टेक्सटाइल मिल्स कहाँ पे लोकेटेड थी, वो बंगाल में लोकेटेड थी, और उसको कंट्रोल कौन कर रहा था, वो फॉरेनर्स कंट्रोल कर रहे थे, यानी अंग्रेज लोग उस इंडस्ट्रीज को क्या कर रहे थे, कंट्रोल कर रहे थे, ठीक है जी। तो ये उस टाइम की बात है। चलिए जी, नेक्स्ट आपकी और, और कौन कौन सी इंडस्ट्रीज आई थी अंग्रेजों के टाइम पे, एक Tata iron and steel company आई थी जिसको हम टिस्को बोलते हैं, Tata iron and steel company आई थी, जो कब आई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए, एक नंबर का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। फुल फॉर्म आ जाती है टिस्को की, फुल फॉर्म क्या है तो आपको पता होना चाहिए, Tata iron and steel company. ये कब आई थी तो आपको पता होना चाहिए 1907 में आई थी। प्लीज ये नोट्स बना लो साथ के साथ, एक एक नंबर के हिसाब से ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कब आई थी, 1907 में आई थी। ये इंडस्ट्रीज हमारी थोड़ी डेवलप कर रही थी उस टाइम पे अगर मैं बात करूँ, इसका रीजन ये था क्योंकि ये आयरन और स्टील की कंपनी थी, राइट। आयरन और स्टील की अगर मैं बात करूँ तो उनको रेलवेज में, अंग्रेजों की इसकी रिक्वायरमेंट होती थी, रेलवेज बनाने में, मशीन वगैरह बनाने में उनको रिक्वायरमेंट होती थी आयरन और स्टील की। तो इस चक्कर में उस टाइम पे जो है, ये इंडस्ट्रीज थोड़ी अच्छी खासी डेवलप कर रही थी हमारे देश में, ठीक है। आगे हम बात करते हैं after the world war second, after यानी 1945, हम क्या बात करें, अंग्रेजों के समय की बात करें, ठीक है, सीधी सी बात है, 1947 में हमारा देश को आजाद मिली, तो 1945 की अगर बात, 45 के बाद की अगर मैं बात करूँ तो हमारे देश में और भी इंडस्ट्रीज खुलने लगी थी धीरे धीरे, सीमेंट की आ गई थी, पेपर की, शुगर इंडस्ट्रीज जो है हमारे देश में धीरे धीरे जो है खुलने लग गई थी। आगे, there was hardly any capital good industries in India. Capital good industries हमारे देश में नहीं थी, हार्डली, हार्डली मतलब अगर इक्का दुक्का हुई तो एक अलग बात है, वरना हमारे देश में कैपिटल गुड्स इंडस्ट्रीज नहीं थी। बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आएगा, what is capital good industries? Capital good industries मतलब ऐसी इंडस्ट्रीज जो जिसमें मशीनें बनती, अब हमें पता है इंडस्ट्रीज में मशीनें चाहिए होती है, है ना, इंडस्ट्रीज में प्रोडक्शन करते हैं तो मशीनें होती है ना, तो मशीनें भी तो किसी फैक्ट्री में बनती होगी, किसी इंडस्ट्री में बनती होगी। तो कैपिटल गुड इंडस्ट्रीज मतलब ऐसी इंडस्ट्रीज जिसके अंदर मशीनें बन रही है, वो हमारे देश में इंडस्ट्रीज ही नहीं थी। जब मशीनें बनने वाली इंडस्ट्रीज नहीं थी तो इस चक्कर में हमारे देश में मशीनें ही नहीं थी, और यही कारण था कि इंडस्ट्रीज में जो काम है वो हैंडमेड होता था, हाथ से होता था, मशीनें ही नहीं थी, क्योंकि मशीन बनने वाली इंडस्ट्रीज ही नहीं होती थी हमारे देश में। ठीक है, वही बात है। नेक्स्ट है contribution of industrial sector in GDP was extremely low, बहुत ज्यादा लो था जीडीपी में कंट्रीब्यूशन। इंडस्ट्रियल सेक्टर का कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज्यादा क्या था, लो था, बहुत ही बुरी हालत थी हमारे देश में। एग्रीकल्चर सेक्टर में मैं मानती हूँ बहुत सारे लोग जो है कंट्रीब्यूट कर रहे थे, बहुत सारे लोग एग्रीकल्चर सेक्टर में थे, लेकिन फिर भी इतनी प्रोडक्टिविटी नहीं हो रही थी। अगर 70% से ज़्यादा लोग एग्रीकल्चर सेक्टर पे थे तो लगभग सिर्फ 50% ही जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर रहा था। और इंडस्ट्रियल सेक्टर की बात करूँ तो इसमें तो लोग भी कम थे, बहुत ज़्यादा इनिशियल स्टेज में थी मॉडर्न इंडस्ट्री, और जीडीपी में कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा क्या था, कम था। चलिए जी, नेक्स्ट आगे हम आगे और बात करते हैं। ये बोल रहा है, ये पॉइंट है कि जब हमारे देश को आज़ादी नहीं मिली थी, यानी on the eve of independence, मतलब आज़ादी से जस्ट पहले की अगर हम बात करें, इंडस्ट्रियल सेक्टर की हम बात करें, तो क्या क्या कारण है कि हम बोले कि हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर बहुत ही ज्यादा जो है, अगर मैं बात करूं, क्या कारण है कि हम बोल सके कि हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर बहुत ही ज्यादा जो है बैकवर्ड था और लिमिटेड ग्रोथ कर रहा था। इंडस्ट्रियल सेक्टर बहुत ज्यादा बैकवर्ड और लिमिटेड ग्रोथ कर रहा था, क्या कारण थे? तो कुछ पॉइंट्स है। पहला कारण ये था कि हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज जो है डिस्ट्रॉय कर दी गई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। आपको पता है कि वही सारी चीजें जो अब रिपीट हो रही, पहले तो हटा दी गई थी, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया था, और उसके बाद उन्होंने क्या किया, it was largely owing to the discriminated tariff policy ले आए थे अंग्रेज लोग, और यही कारण है कि हमारे देश में हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज बिल्कुल ही क्या हो गई थी, खत्म हो गई थी। पहले एक्सप्लॉइट करके खत्म किया, दूसरा डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी लेके उन्होंने खत्म कर दिया था। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं हम। मॉडर्न इंडस्ट्रीज जो है हमारे देश में धीरे धीरे आई थी, लेकिन बहुत ही स्लो एक्सपेंशन था, बहुत ही बिगिनिंग की स्टेज में थी उस टाइम पे, बहुत ज्यादा beginning. It was by large restricted to the expansion of railways. It help expansion of Indian market for the British product. हमारे देश में नो डाउट रेलवेज भी आई है, लेकिन वो कौन यूज कर रहे थे, ब्रिटिश लोग ही यूज कर रहे थे। Indian market no doubt expand हुए, लेकिन ब्रिटिश प्रोडक्ट के लिए, हमारे लिए नहीं, क्योंकि हम तो यूज ही नहीं कर रहे थे ना। रेलवेज हम यूज नहीं कर रहे थे, रेलवेज अंग्रेज लोग यूज कर रहे थे। इंडिया में रेलवेज का यूज करके वो सामान को, मतलब फिनिश गुड्स को इधर से उधर लेके जा रहे थे, एक शहर से दूसरे शहर लेके जा पा रहे थे, लेकिन हम लोग नहीं। तो इंडियन मार्केट जरूर एक्सपेंड हुए, फॉर, लेकिन फॉर द ब्रिटिश प्रोडक्ट्स के लिए हुए, not for our, not for the Indian products. Capital goods industries वो ऑलमोस्ट नॉन एग्जिस्टेंट थी ही नहीं हमारे देश में, इक्का दुक्का हार्डली होगी तो होगी, थी ही नहीं मशीन बनाने वाली इंडस्ट्रीज, ठीक है। और इंडियन हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज वो डिकेइंग खत्म होते जा रही थी, और मॉडर्न इंडस्ट्रीज जो थी वो बहुत ज्यादा इन्फेंट स्टेज पे थी, बहुत ज्यादा बिगनिंग स्टेज पे थी। तो ये तो हमारी हालत थी। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि हमारा जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो बहुत ज्यादा बैकवर्ड था, जीडीपी में कम कंट्रीब्यूट कर रहा था, और बहुत ज्यादा लिमिट ग्रो, ग्रोथ कम, ग्रोथ कम होने का मतलब है जीडीपी में कम ग्रोथ कर रहा था, जीडीपी में कम कंट्रीब्यूट कर रहा था।
ठीक है, तो ये हमारी ये हमने बात कर ली हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर की भी। तो अभी तक हमने क्या कर लिया, अंग्रेजों के आने के बाद हमारे देश के एग्रीकल्चर सेक्टर की क्या हालत हुई थी और इंडस्ट्रियल सेक्टर की क्या हालत हुई थी। ठीक है जी, अब धीरे धीरे हम फॉरेन ट्रेड पे भी जाएंगे और धीरे धीरे हम आगे बात करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या था हमारे देश का वो भी हम चलेंगे। चलिए जी, एक आपकी शायद बुक में ये डब्बा सा होगा, ये कुछ टॉपिक्स होते हैं जो बॉक्स में होते हैं, मैं एक एक बॉक्स लेके आई हूँ इंडियन इकोनॉमिक्स के लिए। Each and every box is important for your exam. MCQ आ जाता है, पता नहीं कहाँ से क्या क्वेश्चन उठा के दे देते हैं टीचर्स, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एक एक नंबर के क्वेश्चन आ जाते हैं बॉक्स में से, कई बार तो तीन तीन नंबर के क्वेश्चन उठा के दे देते हैं टीचर। तो एक दो तीन ये इंपॉर्टेंट है, एक नंबर का भी आ सकता है, दो का भी, तीन का भी, कुछ भी। चलिए जी, तो प्रायर टू ब्रिटिश रूल की बात करें कि अंग्रेजों के आने से पहले की बात करी जा रही है। प्रायर मतलब पहले, किसके पहले? ब्रिटिश रूल यानी अंग्रेजों के आने से पहले की अगर हम बात करें तो हमारा देश जो है ना टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में बहुत ही ज्यादा क्या था, फेमस था। टेक्सटाइल मतलब कपड़ों की इंडस्ट्रीज में जो है बहुत ही ज्यादा क्या था, हमारा देश बहुत ज्यादा क्या था, फेमस था। टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में बहुत ज्यादा क्या था, फेमस था। एक इंडस्ट्री थी, उसका नाम मैं बता देती हूँ, डेकाय मुस्लिम, ये इंडस्ट्री का नाम है, जो कहाँ पे थी? बंगाल में थी। कहाँ पे थी मेरा बच्चा? बंगाल में थी। किसके पास थी? ढाका के पास। ढाका क्या है? बांग्लादेश की कैपिटल। आज की अगर हम बात करें तो बांग्लादेश की कैपिटल है आज के टाइम में ढाका। तो ढाका के बिल्कुल पास थी ये, ये इंडस्ट्रीज, ठीक है, बंगाल में थी, ढाका के बिल्कुल पास ये इंडस्ट्री थी, ठीक है। Was famous all over the world, पूरे वर्ल्ड में ये इंडस्ट्री हमारी जो फेमस थी, अंग्रेजों से पहले की बात है, ये जो इंडस्ट्री थी वो पूरे वर्ल्ड में फेमस थी। किस चीज को लेके फेमस थी? As a finest cotton textile, जो फाइनेस्ट मतलब बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी का कॉटन बनता था इस, इस टेक्सटाइल में, इस इंडस्ट्री में, बहुत ही सुपीरियर, मतलब एक मलमल का कपड़ा कहते हैं ना, बिल्कुल सॉफ्ट कॉटन का कपड़ा, बिल्कुल इतना सॉफ्ट होता था ना कि उस कपड़े को अगर मैं छोटी सी अंगूठी में भी डाल दूं ना तो इतना ईजिली उस, उस अंगूठी में से भी निकल जाता था, इतना सॉफ्ट मलमल का कपड़ा होता था, ठीक है जी। तो वो इतनी ज़्यादा फेमस थी, सिर्फ इंडिया में नहीं पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा फेमस थी, ठीक है। मलमल, ये मलमल एक कपड़ा है, ये मलमल जो एक फाइनेस्ट कॉटन जो एक कपड़ा है, बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी का कपड़े का नाम है मलमल, जो कहाँ पे डेकाई मुस्लिम इस इंडस्ट्रीज में बनता था। So malmal was the finest variety of Dhakai muslin. इस इंडस्ट्री का जो मलमल का कपड़ा है वो बहुत ज्यादा फाइनेस्ट, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का कपड़ा इस इंडस्ट्री में बनाया जाता था। And was primarily worn by, और इस कपड़े को पहनता कौन था? मलमल का कपड़ा कौन पहनता था? बाय द रॉयल्टी, मतलब नवाब लोग पहनते थे, बड़े बड़े राजा महाराजा नवाब लोग पहनते थे इस कपड़े को, ठीक है। और उन्होंने इस मलमल के कपड़े को एक नाम दे दिया था मलमल शाही, क्योंकि शाही लोग पहनते थे, शाही लोग पहनते थे तो इसको नाम दे दिया था मलमल शाही और मलमल खास, क्योंकि खास लोग पहनते थे, बहुत सुपीरियर क्वालिटी का कपड़ा होता था ये, बहुत ज़्यादा फाइनेस्ट, बहुत सुपीरियर क्वालिटी का कपड़ा होता था, ठीक है जी। तो ये लोग पहनते थे, तो इस कपड़े को क्या नाम दे दिया गया था? मलमल शाही या मलमल खास दे दिया गया था। तो ये छोटा सा टॉपिक है जो हमने बात कर ली है। चलिए जी, अब आगे चलते हैं मेरा बच्चा फटाफट से।
नेक्स्ट टॉपिक है आपका, नेक्स्ट टॉपिक है आपका foreign trade under British rule. क्या है मेरा बच्चों? Foreign trade under British rule की हम बात कर रहे हैं। देखो अभी तक हमने क्या बात करी, मैं मोटे मोटे टॉपिक्स की बात कर रही हूँ, वो छोटे छोटे बॉक्सेस को नहीं ले रही हूँ मैं। अंग्रेजों के आने के बाद एग्रीकल्चर सेक्टर की क्या हालत थी हमने पढ़ लिया, इंडस्ट्रियल सेक्टर की क्या हालत थी हमने पढ़ लिया। वो टॉपिक्स मत लेना कि पार्टीशन पे क्या हुआ, वो एक अलग एक वो बॉक्सेस हो गए, वो अलग हो गया, या ये मलमल वाला जो हो गया वो हमने पढ़ लिया, वो अलग हो गया, ठीक है। लेकिन हम क्या बात कर रहे हैं, अब हमने एग्रीकल्चर की बात कर ली, हमने इंडस्ट्रीज की बात कर ली, अब हम फॉरेन ट्रेड की बात कर रहे हैं कि विदेशी व्यापार कैसा था हमारे देश का। अंग्रेजों के समय में जब हमारे देश को आज़ादी नहीं मिली तो उससे जस्ट पहले की हम बात कर रहे हैं कि हमारे देश का विदेशी व्यापार, फॉरेन ट्रेड, फॉरेन मतलब विदेशी, ट्रेड मतलब व्यापार, व्यापार मतलब यहाँ पे क्या हो गया, विदेशी के साथ क्या हुआ, एक्सपोर्ट इंपोर्ट की बात करी जा रही है कि हमारे देश का एक्सपोर्ट इंपोर्ट कैसा था अंग्रेजों के समय, during the under British rule, मतलब ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल हमारे देश में एक्सपोर्ट इंपोर्ट कैसा था, विदेशी व्यापार कैसा था, यानी फॉरेन ट्रेड कैसा था। तो सबसे पहले ये पॉइंट्स तो आपको पता ही है, ये सारे पॉइंट्स आपको पता है, फटाफट से एक बार रिपीट कर देते हैं। ये आपको पता है यहाँ इंडिया था, एक्सपोर्ट इंपोर्ट की बात कर रहे हैं ना, ये मान लो ब्रिटेन, ठीक है जी। तो क्या था, कैसा था विदेशी व्यापार, क्या किया था अंग्रेजों ने, हमें पता है डिस्क्रिमिनेटेड टैरिफ पॉलिसी लेके आए थे एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड। तो क्या किया था, अगर भारत एक्सपोर्ट करता है रॉ मटेरियल को to the Britain, cotton, jute, indigo ये बेचता है तो उस पर कोई भी वो टैक्स नहीं लगाते थे, ठीक है जी। तो हमें एक सबसे पहले हमें क्या बना दिया था, only the exporter of raw material, कि भाई तुम जाओ खेती करो, एक्सप्लॉइट किया, तुम जाओ खेती करो, रॉ मटेरियल बनाओ और हमें रॉ मटेरियल बेचो। फिनिश गुड्स बनाने की नीड नहीं है, इंडस्ट्रीज तो हमें हटाई दी थी, यही किया था। इंडस्ट्रीज तो कितनी ज्यादा बंद हो गई थी उस चक्कर में, बहुत सारे लोग इंडस्ट्रीज छोड़ के एग्रीकल्चर पे चले गए थे। दूसरा पॉइंट क्या था, यही वाला पॉइंट जो मैं अभी समझा रही हूँ कि इंडिया जब एक्सपोर्ट करती है रॉ मटेरियल ब्रिटेन को तो उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगाया जाता था। So no tax on the export of raw material from India to Britain, कि कोई भी टैक्स नहीं लगता था रॉ मटेरियल पे जब इंडिया से ब्रिटेन उसको एक्सपोर्ट किया जाता था, ठीक है जी। पहला पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा, लेकिन अगर हम ब्रिटेन से ब्रिटेन से इंपोर्ट करते हैं फिनिश गुड्स, अगर इंडिया ब्रिटेन से इंपोर्ट करता है, खरीदता है फिनिश गुड्स को, तो उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगता था। क्यों नहीं लगता था? ताकि उनका जो माल है, उनका जो प्रोडक्ट है, उनका जो फिनिश गुड्स है इंडिया में आए सस्ते रेट पर, और जो लोगों को वो प्रोडक्ट सस्ते रेट पे मिले, ताकि जो लोग है वो उनका प्रोडक्ट खरीदे, ना कि हमारे देश का प्रोडक्ट खरीदे। तो वही है no tax on import of finish goods from Britain. अगर हमारा भारत फिनिश गुड्स को क्या करता है, इंपोर्ट करता है ब्रिटेन से, तो उस पर भी उन्होंने कोई भी टैक्स नहीं लगाया, ठीक है जी। तीसरा, हाई टैक्स लगाया on the export of finish goods, यानी फिनिश गुड्स मतलब हैंडीक्राफ्ट गुड्स आउटसाइड इंडिया। अगर हमारा भारत, अगर हमारा भारत एक्सपोर्ट करता है फिनिश गुड्स को, तो उस पर इतना ज्यादा हाई टैक्स लगा दिया, सौ रुपए वाली चीज भी हजार रुपए की हो जाती थी, दो हजार रुपए की हो जाती थी, इतना ज्यादा टैक्स लगा दिया ताकि कोई भी लोग हमारा प्रोडक्ट ही ना खरीदे। तो इतना, इतना ज्यादा उन्होंने ये किया, फॉरेन ट्रेड से रिलेटेड ही है। चलिए जी, जो आपके लिए ये तीन पॉइंट्स, चार पॉइंट्स आपके लिए समझना आसान था, कुछ दिक्कत नहीं, दो पॉइंट्स आप बड़े ध्यान से समझ लेना।
पांचवा, उन्होंने मोनोपोली कर दी थी, अंग्रेजों ने मोनोपोली कर दी थी। मोनोपोली होने का मतलब होता है कंट्रोल हो जाना, एक देश का कंट्रोल हो जाना, उसी को हम क्या कहते हैं, मोनोपोली कह देते हैं, ठीक है जी। तो अगर मैं बात करूं मोनोपोली का मतलब ये है कि उन्होंने बोला, अंग्रेजों ने बोला, ब्रिटेन ने बोला कि अगर हमारा भारत, अगर हमारा बोल रहे हैं कि अगर भारत, उन्होंने मोनोपोली कर दी कि जो भारत है ना, more than 50% of raw material, हमारा भारत क्या करता था, रॉ मटेरियल की प्रोडक्शन कर रहा था, हमें क्या बना दिया था, एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटेरियल बना दिया था। उन्होंने मोनोपोली कर दी कि more than 50% of raw material सिर्फ सिर्फ ब्रिटेन ही आएगा। उन्होंने बोला कि 50% से ज्यादा रॉ मटेरियल जो है सिर्फ हमारे देश में आएगा, ताकि हमारे देश में जितना ज्यादा रॉ मटेरियल होगा उतना ज्यादा हम उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करेंगे, और जितना ज्यादा फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करेंगे उतना ज्यादा हम आके बेचेंगे, बेच के क्या कमाएँगे, पैसा कमाएँगे, ठीक है। तो उन्होंने मोनोपोली कर दी, अपना कंट्रोल कर दिया कि 50% से ज्यादा जो रॉ मटेरियल है वो सिर्फ सिर्फ ब्रिटेन में बिकेगा, बाकी का जो बचा हुआ पोर्शन है जो वो नहीं खरीद पा रही ब्रिटेन, बाकी का थोड़ा बहुत जो बचा हुआ है वो दूसरी कंट्रीज में वो बेच सकती है। उन्होंने मोनोपोली कर दी रॉ मटेरियल पे कि more than 50% of the raw material जो है वो एक्सपोर्ट किया जाएगा सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन में। अगर बाकी का जो रिमेनिंग है, थोड़ा बहुत जो बच जाता है, रिमेनिंग जो पोर्शन है रॉ मटेरियल का, वो दूसरी कंट्रीज में इंडिया एक्सपोर्ट कर सकता है, जैसे कि चाइना में या श्रीलंका में, ईरान, इराक, दूसरी कंट्रीज में जो है एक्सपोर्ट किया जा सकता है उसका, ठीक है जी। तो ऐसे उन्होंने मोनोपोली करी, अपना कंट्रोल रखा, अपना दबाव रखा। तो वही है, so more than 50% of the raw material is to be exported to Britain. उन्होंने क्या करा कि जितना भी इंडिया रॉ मटेरियल की प्रोडक्शन करता है उसका 50% से ज्यादा सिर्फ सिर्फ ब्रिटेन में जाएगा, बाकी का जो थोड़ा बहुत बचा हुआ वो दूसरी कंट्रीज में जो है इंडिया एक्सपोर्ट कर सकता है। Remaining can be exported to other countries like China, Sri Lanka, Iran, Iraq, इनमें किया जा सकता है। एम आई क्लियर? समझ आया यहाँ तक मेरे बच्चों? तो भैया नेक्स्ट पॉइंट बड़े ध्यान से समझ लेना, इंपॉर्टेंट है वाला point, misuse of surplus received on trade. क्या किया, अब देखो समझाती हूँ उसका मतलब क्या। देखो अब हम, हमें क्या बना दिया था, एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटेरियल। हम क्या कर रहे थे, रॉ मटेरियल बेच रहे थे, और रॉ मटेरियल बेच के हमारे देश में क्या आ रहा था, पैसा आ रहा था, ठीक है, हमारे देश में पैसा आ रहा था। और जो पैसा हमारे देश में आ रहा था ना, जो पैसा हमारे देश में आ रहा था, अंग्रेज लोग वो पैसे को हमारे देश की डेवलपमेंट में यूज नहीं कर रहे थे, हमारे देश में ग्रोथ लाने की यूज नहीं कर रहे थे कि भाई जो हमारे देश में पैसा आ रहा है, हमने एक्सपोर्ट किया तो जो देश में पैसा आ रहा है उस पैसे को वो रोड्स बनाए, रेलवे मतलब रेलवे हमारे लिए भी बनाए, तुम्हारे लिए अलग है तो हमारे लिए भी होए, ठीक है, ठीक है, कोई स्कूल्स बने बच्चों के लिए, कोई हॉस्पिटल्स बने लोगों के लिए, कुछ देश में ग्रोथ आए, देश में डेवलपमेंट आए, देश का जीडीपी बने, उस पर्पस के लिए यूज नहीं किया। जो पैसा देश में आ रहा था ना, एक्सपोर्ट किया जो रॉ मटेरियल, जो पैसा आ रहा था देश में, उस पैसे को जो अंग्रेज है उन्होंने पता क्या किया, कहाँ पे यूज किया, अपने खुद के ऑफिसेज बनाने में, खुद के एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस उठाने के लिए, खुद के ऑफिस के खर्चे वगैरह उठाने के लिए, खुद के बिल्डिंग्स वगैरह बनाने के लिए उन्होंने उसको खर्चा किया। आप, आपने देखा होगा कई बार हम घूमने फिरने जाते हैं ना टूरिस्ट स्पॉट पे, हम कहते हैं ना ये अंग्रेजों के जमाने की बिल्डिंग है, अरे भाई हमारे पैसों से ही बनाई हुई है, वो तो चले गए, छोड़ के तो गए ना वो, तो वही है, जो हमारे देश का पैसा था ना, वो वो जो पैसा है, वो खुद के ऑफिसेज बनाने में, खुद की बिल्डिंग्स वगैरह बनाने में वो खर्च रहे थे। हमारे देश का पैसा हमारे लिए नहीं खर्चा हो रहा था, हमारे देश के लोगों के लिए खर्चा नहीं हो रहा था, हमारे देश में इतनी गरीबी आ रही थी, लोगों के हित के लिए कुछ भी नहीं हो रहा था वो खर्चा। और दूसरा क्या खर्चा हो रहा था, जो भी पैसा आ रहा था, या तो अपनी बिल्डिंग वगैरह, ऑफिस वगैरह अपने खुद के खर्चे उठाने के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस उठाने के लिए कर रहे थे, या फिर अपनी आर्मी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए कर रहे थे वो खर्चे। जैसे अपनी आर्मीज के लिए बम, बारूद, है ना, टैंकर्स, गन, बम्ब, ये सारी चीजें खरीदने में उन पे खर्चा कर रहे थे ताकि उनकी आर्मी क्या हो सके, स्ट्रॉन्ग हो सके। तो इस पे सारा पैसा खर्च रहे थे, यानी हमारे देश का पैसा हम जैसे लोगों पे, हम भारतीयों पे खर्चा ना होते हुए वो अपने पे खर्चा कर रहे थे। ये तो अंग्रेजों ने हमारी हालत कर दी थी। तो वही बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो हमारे देश में तो मिसयूज, मिसयूज मतलब गलत इस्तेमाल किया। किसका गलत इस्तेमाल किया? सरप्लस, जो भी पैसा आ रहा था, सरप्लस, जो भी फायदा, जो भी सरप्लस, जो भी पैसा आ रहा था हमारे देश में, रिसीव्ड ऑन ट्रेड, ट्रेड मतलब जो व्यापार किया, जो हमने एक्सपोर्ट किया, उस पर जो भी हमें सरप्लस आ रहा था, जो भी पैसा आ रहा था, उसका अंग्रेजों ने उसका बहुत ज्यादा मिसयूज किया, गलत इस्तेमाल किया। कैसे गलत इस्तेमाल किया? सबसे पहला administration expenses of British government in India, उन्होंने उस, उस पैसे को कहाँ खर्चा किया? अपने खुद के एडमिनिस्ट्रेशन के खर्चे उठाने में उन्होंने खर्चा किया। दूसरा उन्होंने एक्सपेंसेस ऑफ वॉर्स, मतलब वॉर्स, जंग वगैरह लड़ने के लिए, अपनी आर्मी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, उन चीजों में क्या किया, खर्चा किया। तो expenses of expenses of wars fought by the British government, जो हमारी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, जो अंग्रेज लोग थे, उनकी आर्मी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो वॉर्स होते थे, लड़ाइयाँ होती थी, जंग होती थी, उसमें उनकी उनकी आर्मी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उन पे खर्चा कर रही थी, ना कि हमारे देश पे। यानी हमारे देश का पैसा हम पे ना खर्चते हुए वो अपने ऊपर खर्चा कर रही थी, समझ रहे हो? तो ये हमारी हालत होगी थी। तो ये हमारे कुछ पॉइंट्स हैं, अच्छे से कर लेना, बहुत ईजी है, ये आपको पता ही है। तो मोनोपोली और यही दो पॉइंट्स आपके लिए नए हैं। मोनोपोली मतलब more than fifty percent of raw material Britain में जा रहा था, बाकी का कुछ परसेंट जो बचता था वो दूसरी कंट्रीज में वो बेच पाती थी। और जो भी ट्रेड से पैसा आ रहा था, एक्सपोर्ट करने पे जो भी हमारे देश में पैसा आ रहा था, उसका गलत इस्तेमाल किया जा रहा था ऐसे। चलिए यहाँ तक मेरा बच्चों डन है, यहाँ तक डन हो गया। तो अभी तक हमने क्या क्या कर लिया? अभी तक हमने एग्रीकल्चर का बात कर ली, इंडस्ट्रीज की बात कर ली और फॉरेन ट्रेड की बात कर ली कि अंग्रेजों के समय में हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर की क्या हालत होगी थी, इंडस्ट्रियल सेक्टर की क्या हालत होगी थी और फॉरेन ट्रेड की क्या हालत थी हमारे देश में। अंग्रेजों से पहले हमारा ट्रेड भी अच्छा चल रहा था, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज में तो हम बहुत बढ़िया ट्रेड कर रहे थे, एक्सपोर्ट कर रहे थे, बढ़िया पैसा आ रहा था हमारे देश में, और फिर क्या हालत हुई हमने बात कर ली। चलिए जी, नेक्स्ट है आपका demographic profile during the British rule. Demographic profile during the British rule का मतलब यह है, डेमोग्राफिक प्रोफाइल क्या है? ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल तो आपको पता चल गया होगा कि अंग्रेजों के समय की बात करी जा रही है। डेमोग्राफिक प्रोफाइल का मतलब होता है various aspects of population, various aspects of population, यानी हम डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में यहाँ पढ़ते हैं कि हमारे देश में कितनी बर्थ रेट थी, कितनी डेथ रेट थी, कितने लोग इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट मतलब कितने नवजात शिशु यानी कितने छोटे बच्चे हैं, ठीक है, वो मर रहे थे, उसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है जी। और अगर मैं बात करूं life expectancy, life expectancy, life expectancy का मतलब होता है एक इंसान की कितनी आयु थी मैक्सिमम, एक इंसान कितनी जी रहा था, कितने लोग पढ़े लिखे थे, कितने लोग अनपढ़ थे, उस टाइम की बात करें। यानी वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ पॉपुलेशन का मतलब है डिफरेंट डिफरेंट पॉपुलेशन के बारे में जब हम पढ़ रहे थे उसकी हम बात कर रहे हैं। चलिए जी, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, सबसे पहला जो पॉइंट है वो क्या था उस टाइम पे, उस टाइम पे अंग्रेजों के समय की बात करें, बर्थ रेट भी हाई था और डेथ रेट भी हाई था। बर्थ रेट हाई क्यों था? लोगों में अवेयरनेस नहीं थी कि भाई दो बच्चे बहुत हैं, बच्चे बहुत पैदा कर रहे थे, तो बर्थ रेट बहुत ज़्यादा हाई था उस टाइम की बात करें। और डेथ रेट भी बहुत ज़्यादा हाई था उस टाइम पे। क्यों डेथ रेट ज़्यादा था? क्योंकि आ, अगर मैं बात करूँ हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ थी नहीं उस टाइम पे। छोटी छोटी बीमारियों में भी लोगों की मौत हो जाती थी, बुखार जैसी बीमारियों में भी, मलेरिया हो गया, टाइफॉइड हो गया, लोगों की मौत हो जाती थी। बीमारियां डिटेक्ट ही नहीं हो, डिटेक्ट ही नहीं होती थी। कोई कोई एडवांस मॉडर्न टेक्नोलॉजी तो थी नहीं कि उनका स्कैन हो जाए, कोई टेस्ट हो जाए, कुछ होता ही नहीं था, ठीक है। तो छोटी छोटी बीमारियों में लोगों की क्या हो रही थी, मौत हो रही थी। अगर मैं बात करूँ हेल्थ केयर जो फैसिलिटीज़ थी वो बहुत ज़्यादा पुअर थी, हॉस्पिटल्स ही नहीं थे। अगर इक्का दुक्का अगर होगा भी सही तो वो वैद वूद वही होते थे और कुछ नहीं होता था वहाँ पे तो उस टाइम में, है ना, यही होते थे, हकीम बाबा, वो झाड़ा लगा दिया, वही थोड़ा बहुत होगा तो होगा, इसके अलावा नहीं था कोई एडवांस, कोई हॉस्पिटल्स वगैरह थे नहीं, ठीक है, बढ़िया हॉस्पिटल्स थे नहीं, तो वो तो हमारी हालत थी। तो इस चक्कर में डेथ रेट भी बहुत ज़्यादा क्या थे, हाई थे। चलिए जी, नेक्स्ट आपका इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। इन्फेंट का मतलब होता है नवजात शिशु, ऐसे बच्चे जो एक साल के भी नहीं हुए, यानी जिनका पहला हैप्पी बर्थडे भी नहीं आया। इन्फेंट, इन्फेंट मतलब नवजात शिशु, ऐसे बच्चे जो एक साल के भी नहीं हुए, उनकी मोर्टेलिटी का मतलब होता है डेथ, उनकी जो डेथ थी वो बहुत ज्यादा हाई थी। अगर मैं उस टाइम की बात करूं, अगर एक हजार बच्चे पैदा हो रहे हैं ना, उसमें से दो सौ अठारह बच्चे जो है मर जाते थे, एक हजार में से दो सौ अठारह बच्चों की डेथ हो जाती थी, इतनी बुरी हालत थी। लेकिन अगर मैं आज की बात करूं, ठीक है, अगर आज की बात करी जाए तो 33 पर थाउजेंड, यानी एक हज़ार बच्चे अगर पैदा हो रहे हैं तो सिर्फ 33 बच्चे ही मर रहे हैं। इसका कारण क्या था, उसमें इतने बच्चे क्यों मर रहे थे? Because of poor health care facilities, वहां पे कोई हॉस्पिटल्स नहीं थे। अब आपको पता है कई बच्चे होते हैं जो प्री मेच्योर पैदा हो जाते हैं, है ना, बहुत बार देखते हैं हम बच्चे सेवन्थ मंथ में, एट्थ मंथ में पैदा हो जाते हैं, यानी प्री मेच्योर हो जाते हैं। आज के टाइम तो निकू है, है ना, N I C U search कर लेना गूगल पे, आपको पता चल जाएगा क्या मतलब। उसमें बच्चों को ध्यान रखा जाता है, है ना, कोई आया कोई आ नहीं जा आ जा नहीं सकता, एक प्रॉपर ऑक्सीजन दी जाती है, एक प्रॉपर उनके लिए कितना केयर किया जाता है, तो वो बच्चा भी सर्वाइव कर, कर करा जाता है, है ना, हो जाता है, सर्वाइव करता है, ठीक है। और एडवांस हो गई है, नई नई टेक्नोलॉजी आ गई है, नई नई मशीनें आ गई है, तो एडवांस हो चुकी है हेल्थ केयर फैसिलिटी, तो इसलिए डेथ जो है बच्चों की कम हो गई है, है ना, इन्फेंट मोर्टेलिटी कम। और अगर मैं उस टाइम की बात करूं तो उस टाइम पे तो कुछ था ही नहीं, बच्चे प्री मैच्योर पैदा हो भी गए तो बेचारे बच्चे सर्वाइव ही नहीं कर पाते, तो उनको ऑक्सीजन ही नहीं मिलती, तो उनकी कोई टेक केयर नहीं हो पाती थी, बेचारा सर्वाइव नहीं कर पाते तो मर जाते थे। तो हम वही बात करें जनरली, तो उस टाइम पे कोई मेडिकल फैसिलिटीज़ इतनी इंप्रूव में इंप्रूव नहीं थी, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ इतनी ज़्यादा इंप्रूव नहीं थी, और इस कारण उस टाइम पे जो डेथ थी बहुत ज़्यादा थी एज कंपेयर टू आज के टाइम की बात कर रहे हैं।
चलिए जी नेक्स्ट है बेटा आपका लाइफ एक्सपेक्टेंसी। लाइफ एक्सपेक्टेंसी का मतलब होता है एक इंसान अपनी एवरेज, एक इंसान मैक्सिमम अपनी कितनी लाइफ जी रहा है, तो एक लाइफ, ये एवरेज की बात करी जा रही है, है ना, एवरेज हम लेके चल रहे हैं यहाँ पे। तो अगर मैं ब्रिटिश रूल के बारे में बात करूं, उस टाइम की बात करूं, तो बत्तीस साल, एक इंसान बत्तीस साल मैक्सिमम अपनी लाइफ जी पाता था, एवरेज लाइफ उसकी ये बात करी। कुछ बच्चे बोल रहे होंगे मैम फोर्टी फोर है कि थर्टी टू है, अगर मैं बता दूं जिंदगी में मेरे को इतने साल हो गए पढ़ाते हुए, मैं बत्तीस ही पढ़ा रही थी। लास्ट ईयर फोर्टी फोर हो गया तो हम फोर्टी फोर पढ़ाने लगे, अब फिर से थर्टी टू हो गया तो हम फिर से थर्टी टू पे आ गए, तो थर्टी टू ही है, ठीक है। तो इस बार जो नई पब्लिकेशन वाली बुक्स आई है ना, मैंने बुक्स देखी है, लास्ट ईयर वाली बुक्स में फोर्टी फोर ही है। अगर तुम्हारे पास लास्ट ईयर की किताबें हैं तो फोर्टी फोर मिलेगा तुम्हें वहाँ पे, लेकिन अगर तुम्हारे पास नई पब्लिकेशन की किताबें हैं, ठीक है जी, तो आपको बत्तीस मिलेगा वहाँ पे, तो बत्तीस पढ़ लेना, ठीक है। चलिए जी, चलिए जी, तो अगर मैं बात करूँ तो मैक्सिमम लाइफ जो है इस, उस टाइम पे सिर्फ बत्तीस साल ही होती थी। बत्तीस साल के बाद एवरेज बोला जा रहा है, लोगों को बीमारियां हो जाती थी, लोग मर जाते थे, सर्वाइव ही नहीं कर पाते थे, बीमारियां भी बहुत होती थी, ठीक है। छोटी सी बीमारी हुई मर गए, बुखार हुआ मर गए, तो ऐसे भी लोग मर जाते थे, मलेरिया हुआ मर गए, ठीक है। तो ये सिचुएशन थी उस टाइम पे। तो बत्तीस साल, अरे यार आज के टाइम पे तो बत्तीस साल तक लोग कई बार शादी नहीं करते, ठीक है, जनरली बोला जा रहा है, ठीक है। तो उस टाइम पे सिर्फ जो मैक्सिमम लाइफ, एक एवरेज लाइफ है, वो बत्तीस साल होती थी। क्यों? Because due to poor health care facilities, कोई मेडिकल फैसिलिटीज हमारे देश में अच्छी नहीं होती थी, छोटी सी बीमारी होती थी लोग मर जाते थे, लैक ऑफ अवेयरनेस, लोगों में अवेयरनेस नहीं होती थी, बस बैठे रहते थे, छोटी सी बीमारी है, ये नहीं कि वैद्य को या किसी को दिखा ले, कुछ हो जाए तो कुछ करते नहीं थे, तो इस चक्कर में लोगों में बीमारियाँ, बीमारियाँ हो जाती थी, बीमारियाँ फैलने लगी थी लोगों के अंदर, तो बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती थी इस चक्कर में, ठीक है जी। लेकिन अगर आज की बात करें, दो हज़ार सतारह का डेटा है आज तो अगर दो हज़ार, हाँ ये दो हज़ार सतारह का डेटा है, ठीक है, तो बिल्कुल रिसेंट डेटा नहीं होता आपके पास, ये टू थाउजेंड सेवनटीन लास्ट डेटा है, ठीक है, याद रखना इस चीज़ का। आज की बात करें तो 69 इयर्स जो है एक इंसान जी लेता है, धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। क्यों? क्योंकि एडवांस होती जा रही है मेडिकल फैसिलिटीज, टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, है ना। आप देख पा रहे हो हमारे देश में इतने बढ़िया बढ़िया हॉस्पिटल्स आ गए हैं, अब एम्स, फोर्टिस, है ना, मेदांता, पता नहीं कितने बढ़िया बढ़िया बेहतरीन हॉस्पिटल्स आ चुके हैं, हर बीमारी के इलाज होने लगे, कैंसर जैसी बीमारियों के इलाज अब हमारे देश में होने लगे, तो एडवांस होता जा रहा है। मैं ये नहीं कह रही कि बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुके हैं बाहर की कंट्रीज के कंपेयर, लेकिन बहुत ज़्यादा बेटर हो चुका है हमारे देश का, मेडिकल फैसिलिटीज़ हमारे देश में इंप्रूव होती जा रही है धीरे धीरे, तो हम उसकी बात कर रहे हैं। तो इस चक्कर में एवरेज लाइफ एक इंसान एवरेज इतना जी लेता है आज के ज़माने में। लिटरेसी रेट उस टाइम की बात करें, एक इंसान कितना पढ़ा लिखा होता था, तो उस टाइम में सोलह परसेंट से भी कम जो लोग हैं वो पढ़े लिखे थे। अगर आप फीमेल लिटरेसी की बात करूं तो सात परसेंट थी सिर्फ, ओनली सेवन परसेंट। अगर सोलह परसेंट में से सात परसेंट वुमेन्स है तो मेल ऑब्वियसली नौ परसेंट के आसपास हो, तो ये जेंडर, जेंडर बायसनेस को भी क्या कर रहा है, शो कर रहा है। जेंडर बायसनेस हो रही है कि ऑब्वियसली लड़के ज्यादा, लड़कों को ज्यादा पढ़ाया जा रहा है, लड़कियों को कम, तो ये जेंडर बायसनेस को भी क्या कर रहा है बेटा, शो कर रहा है, ठीक है जी। तो सिंपल से पॉइंट है, ये आपको ईजी है, कुछ भी नहीं है। यहाँ तक मेरा बच्चा ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं मेरे बेटों? चले आगे, चलिए जी।
आगे है बेटा आपका year of great divide, very important. Year of great divide 1921 बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लो, एक नंबर का क्वेश्चन एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड कई बार आ जाता है कि ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड कब हुआ था, तो आपको पता होना चाहिए 1921 में आया था, या क्वेश्चन आ जाता है कि 1921 में क्या आया था, तो आपको पता होना चाहिए ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड आया था। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक नंबर के हिसाब से, वन मार्क के हिसाब से, एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्वेश्चन के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लीजिए इस क्वेश्चन को भी। अब बात करते हैं है क्या ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड। इसको समझने से पहले बेटा हम तीन स्टेजेस के बारे में पढ़ेंगे। तीन स्टेजेस क्या है, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज और थर्ड स्टेज। पहली स्टेज में क्या था हमारे देश में, बर्थ रेट भी हाई था और डेथ रेट भी हाई था। पहली स्टेज की बात करी जा रही है यहाँ पे, ठीक है। पहली स्टेज मतलब हाई बर्थ रेट, मतलब बच्चे भी बहुत पैदा हो रहे थे, बर्थ रेट बहुत ज्यादा थी बिकॉज लोगों में अवेयरनेस नहीं थी कि भाई कम करो बच्चे। आपने खुद ही देखा होगा ना, नानियों के टाइम पे पांच पांच छह छह आठ आठ बच्चे होते थे कईयों के, दस दस बच्चे भी होते थे कईयों के, तो बर्थ रेट बहुत ज्यादा हाई थी और डेथ रेट भी बहुत ज्यादा हाई थी। क्यों? बिकॉज एडवांस नहीं थी मेडिकल फैसिलिटीज, छोटी सी बीमारी में भी लोग जो है मर जाते थे, ठीक है। सेकंड स्टेज की बात करें तो बर्थ रेट तब भी ज्यादा थी because of lack of awareness, लेकिन धीरे धीरे जो डेथ रेट थी वो धीरे धीरे क्या होने लगी थी, कम होने लगी थी, क्योंकि धीरे धीरे मेडिकल फैसिलिटीज धीरे धीरे आने लगी थी, हॉस्पिटल धीरे धीरे खुलने लगे थे, तो थोड़ा थोड़ा होने लग गया था, लोगों में अवेयरनेस आने लगी थी, छोटे लोग लोगों की बीमारियों के इलाज धीरे धीरे होने लग गए थे, ठीक है जी। अगर मैं थर्ड स्टेज की बात करूं, थर्ड स्टेज में बर्थ रेट भी क्या हो गया था, कम हो गया था, क्योंकि लोगों में अवेयरनेस आ गई थी कि भाई कम बच्चे सही रहते हैं, दो बच्चे बहुत हैं, तो लोगों में अवेयरनेस आ गई थी, लो बर्थ रेट हो गया था और डेथ रेट भी जो है वो कम ही था बिकॉज धीरे धीरे मेडिकल फैसिलिटीज भी क्या आने लगी थी, एडवांस होने लगी थी, हॉस्पिटल्स खुलने लगे थे, लोगों में अवेयरनेस आने लगी थी, बीमारियों के इलाज होने लगे थे, तो डेथ रेट भी धीरे धीरे क्या हो गई थी, कम होने लगी थी। अब बात करते हैं मैम ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड का। ये तो सबने तीन स्टेजेस बता दी बेटा। ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड का मतलब क्या होता है, बड़े ध्यान से समझना बेटा। ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड का मतलब होता है कि जब आपकी फर्स्ट स्टेज खत्म होगी, जब आपकी फर्स्ट स्टेज खत्म होगी and the beginning of second stage, ending of the first stage and the beginning of second stage, ये डिवीजन हो रहा है, इसका डिवीजन हो रहा है, तो ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड 1921 में हुआ था। 1921 में जब आपकी फर्स्ट स्टेज खत्म हो रही है एंड द बिगिनिंग हो रही है आपकी सेकंड स्टेज में, इसी को बोलते हैं आप year of great divide. Divide मतलब डिवीजन होना, कहां से, जब पहली स्टेज खत्म होना और दूसरी स्टेज की शुरुआत होना, इसी को हम बोलते हैं ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड, जो कब हुआ था, 1921 में हुआ था। यानी 1921 में अगर मैं बात करूं तो पहली स्टेज खत्म हो गई, दूसरी स्टेज शुरू हो गई थी, ठीक है। 1921 में पहली स्टेज खत्म हो गई थी और दूसरी स्टेज आपकी 1921 में शुरू हो गई थी, वही हम बात कर रहे हैं। तो वही है, so ending of first stage and the beginning of second stage, पहली स्टेज की खत्म होगी और दूसरी स्टेज की बिगिनिंग होगी, इसी को हम क्या बोलते हैं, ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड, जो कि 1921 में आया था। बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से।
चले मेरा बच्चों आगे नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट चले नेक्स्ट टॉपिक पे चलिए जी। आ, ये वाला टॉपिक हो गया है आपका। अच्छा इसमें आइए अब पॉपुलेशन सेंसस क्या है, बक्सा मिल जाएगा ये भी आपको किताब में आपकी। पॉपुलेशन सेंसस क्या है, तो पॉपुलेशन सेंसस का मतलब क्या होता है बेटा, जनगणना, देश में जनगणना यानी देश में कितनी पॉपुलेशन है उसकी जनगणना, जनगणना की बात कर रहे हैं। पॉपुलेशन सेंसस मतलब देश में कितनी पॉपुलेशन है उसकी हम बात कर रहे हैं। तो पॉपुलेशन सेंसस का मतलब होता है कि देश में कितनी पॉपुलेशन है उसके बारे में स्टडी किया जाता है, इसमें एस्टिमेट किया जाता है। और डिफरेंट, अगर मैं बात करूँ डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ पॉपुलेशन के बारे में भी स्टडी किया जाता है, यानी डेमोग्राफिक प्रोफाइल के बारे में भी स्टडी किया जाता है कि देश में कितने लोग पढ़े लिखे हैं, कितने लोग अनपढ़ हैं, कितने लोग, कित हाइट, बर्थ रेट क्या है, डेथ रेट क्या है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या है, कितने नवजात शिशु की डेथ हो रही है, ठीक है। मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, मैटरनल का मतलब होता है कितनी वुमेन्स है जो प्रेग्नेंट है और उनकी डेथ हो रही है, maternal pregnant, maternal mortality rate, बहुत सारी चीजें उसमें निकाला जाता है। और एक इंसान कितनी मैक्सिमम लाइफ जी रहा है, यानी एक्सपेक्टेड, अगर बात करूँ एक्सपेक्टेड लाइफ एक्सपेक्टेंसी, जैसे लाइफ एक्सपेक्टेंसी बोल सकते हो, एक इंसान कितनी लाइफ जी रहा है, तो यहाँ पे सारा निकाला जाता है। एक पॉपुलेशन की जनगणना होती है, पॉपुलेशन सेंसस होता है, तो वही हम बात कर रहे हैं। तो पॉपुलेशन सेंसस का मतलब क्या होता है, Population census in India is a detailed estimation. आप एस्टिमेट कर रहे हो किसके बारे में, पॉपुलेशन साइज के बारे में कि हमारे देश में कितनी पॉपुलेशन है, ठीक है, उस टाइम वो बात करें। अलोंग विद दिस, इसके साथ साथ हम क्या निकालते हैं, कंप्लीट डेमोग्राफिक प्रोफाइल के बारे में भी स्टडी करते हैं। कंप्लीट डेमोग्राफिक प्रोफाइल के बारे में आपको पता है, वही हमने बात करी कि देश में बर्थ रेट क्या है, डेथ रेट क्या है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है, कितने लोग पढ़े लिखे हैं, कितने लोग नहीं है, वो सारी चीजों के बारे में हम पूरी पॉपुलेशन के बारे में स्टडी करते हैं। और जो पहला पॉपुलेशन सेंसस हुआ था, यानी जब देश में सबसे पहली जनगणना कब हुई थी पॉपुलेशन की, कि कितनी है देश में पॉपुलेशन, वो कब हुई थी? So it was first conducted under the British rule in 1881। 1881 में जो है फर्स्ट कंडक्ट, कंडक्ट हुई थी आपकी पॉपुलेशन सेंसस, यानी देश में कितनी पॉपुलेशन है, जनगणना जो पॉपुलेशन की हुई थी वो कब हुई थी, 1881 में, अंग्रेजों के समय की बात करी जा रही है। और उसके बाद 1881 के बाद क्या हुआ, हर 10 साल के बाद पॉपुलेशन सेंसस किया जाता है, यानी हर 10 साल के बाद देश में पॉपुलेशन की जनगणना होती है कि कितनी पॉपुलेशन है देश में, तो हर दस, 10 साल के बाद। Since then it is conducted after every 10 years. और 1881 के बाद हर 10 साल के बाद जो है पॉपुलेशन सेंसस किया जाता है, यानी देश में जनगणना करी जाती है कि देश में कितनी पॉपुलेशन है। तो ये सिंपल सी बात है, ठीक है जी, आसान था। चलिए जी, अब तो बस मोटे मोटे टॉपिक्स हो चुके हैं, थोड़े बहुत टॉपिक्स रह गए हैं। एक इंफ्रास्ट्रक्चर का टॉपिक है, वो भी इंपॉर्टेंट है, वो भी कर लेंगे अच्छे से। चलिए जी, एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज वाला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। चलिए जी, आगे चलते हैं बेटा फटाफट से। Occupation structure on the eve of independence, यानी on the eve of independence का मतलब आपको समझा दिया, जस्ट बिफोर द independence की बात करी जा रही है, यानी अंग्रेजों के समय की बात करी जा रही है, ठीक है। ऑक्यूपेशन स्ट्रक्चर, यानी ऑक्यूपेशन स्ट्रक्चर का मतलब क्या है, फटाफट से बताना मुझे। What is occupation structure? Occupation structure का मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्किंग पॉपुलेशन। मैं यहां लिख देती हूँ distribution of working population across different sectors, across different sectors, across different sectors. इसका मतलब ये है कि हमारे देश में जितने भी वर्किंग पॉपुलेशन है, जितने भी लोग काम कर रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में कितने कितने लोग काम कर रहे हैं, हम उसकी बात करें, कितने कितने परसेंट लोग काम कर रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में, उसको हम कहते हैं ऑक्यूपेशन स्ट्रक्चर। ठीक है, हमें पता है तीन सेक्टर्स होते हैं आपके देश में, एक होता है प्राइमरी सेक्टर, एक होता है सेकेंडरी सेक्टर और एक होता है आपका टर्शरी सेक्टर। प्राइमरी सेक्टर मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें, सेकेंडरी सेक्टर मतलब इंडस्ट्रियल सेक्टर की बात करी जा रही है, और टर्शरी सेक्टर मतलब आपका क्या है, आपका सर्विस सेक्टर है, जिसके अंदर आपकी बैंकिंग, कम्युनिकेशन, ये सारी चीजें आ जाती है। ठीक है जी, तो अब बात करते हैं प्राइमरी सेक्टर में, तो आपको पता है 72.7% पॉपुलेशन यानी सेवन, मोर देन 72% जो पॉपुलेशन है वो किस पे डिपेंड थी, एग्रीकल्चर सेक्टर पे डिपेंड थी, यानी उनकी रोजी रोटी किससे आती थी, एग्रीकल्चर यानी खेती बाड़ी पे डिपेंड थी, तो वो इस पे काम करते थे, एग्रीकल्चर पे, खेती बाड़ी, एग्रीकल्चर पे डिपेंड थे। ठीक है, सिर्फ सिर्फ 10.1%, सिर्फ इतने परसेंट पॉपुलेशन ही इंडस्ट्रीज पे डिपेंड थी। आपको पता ही है इसका रीजन क्या है, हम बात करेंगे क्या है इसका रीजन। और अगर मैं बात करूं तीसरा टर्शरी सेक्टर, तो ये भी बहुत ही कम डेवलप हुआ था हमारे देश में उस टाइम पे, अंग्रेजों के समय की बात करी जा रही है तो बहुत कम डेवलप हुआ था, 17.2% ही सिर्फ डेवलप हुआ था हमारे देश का टर्शरी सेक्टर यानी सर्विस सेक्टर। तो अगर मैं बात करूं सबसे पहले एग्रीकल्चर पे, the the principal source of occupation, the principal source of occupation का मतलब है कि जो एग्रीकल्चर है वो एक मतलब सबसे ज्यादा जो लोग है वो एग्रीकल्चर पे डिपेंड है। क्या रीजन था एग्रीकल्चर पे डिपेंड होने का? एक तो देखो सीधी सी बात है, अगर हमें पता हो अंग्रेजों ने क्या कर दिया था, इंडस्ट्रीज को जो हटा ही दिया था, हमें क्या बोला गया था, तुम बने ही एग्रीकल्चर के लिए, जाओ खेती बाड़ी करो। ठीक है, तो जाओ खेती बाड़ी करो, तो पहले एग्रीकल्चर पे ज्यादा ही थे लोग, कम नहीं थे, और इंडस्ट्रीज हटा दी गई थी बहुत सारी, तो उनको काम भेज दिया गया था एग्रीकल्चर पे कि तुम रॉ मटेरियल प्रोड्यूस करो। तो इस चक्कर में एग्रीकल्चर पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी हो गई थी, एग्रीकल्चर पे बहुत ज्यादा लोग जो है डिपेंड हो गए थे, एग्रीकल्चर पे बहुत ज्यादा लोग क्या रह गए थे, आ, कह सकते हो खेती बाड़ी पे ही लोग अपना सर्वाइवल करने लगे थे। तो agriculture is the principal source of occupation था। नेक्स्ट, इंडस्ट्री जो थी only a bleak source of occupation. Bleak मतलब बहुत ही, अगर मैं बात करूं स्लो, मतलब बहुत कम ग्रो कर रहा था, बहुत कम लोग जो है इंडस्ट्रियल सेक्टर पे डिपेंड थे। क्यों डिपेंड थे, ऐसा क्यों? क्योंकि जब अंग्रेज आए थे हमारे देश में तो उन्होंने एक्सप्लॉइट किया, हमें डी इंडस्ट्रियलाइजेशन कर दिया, इंडस्ट्रीज को हटा दिया, तो कितने लोग, कितने लोग बेरोजगार हो गए, इंडस्ट्री से हट गए, तो वो एग्रीकल्चर में चले गए। और दूसरा डिस्क्रिमिनेटेड टेरिफ पॉलिसी ले आए थे वो, तो इन्होंने इतना ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन का खेल किया तो बहुत सारे लोग इंडस्ट्रीज छोड़ के चले गए थे और एग्रीकल्चर पे वो मूव कर गए थे। तो यही कारण है कि उस टाइम पे इंडस्ट्रियल सेक्टर पे जो लोग हैं वो कम डिपेंड थे। तो यही चीजें। तीसरा अगर मैं बात करूँ अनबैलेंस ग्रोथ, अनबैलेंस ग्रोथ का मतलब क्या होता है?
देखो बैलेंस ग्रोथ क्या होता है, सबसे पहले मुझे बता बैलेंस ग्रोथ। बैलेंस का मतलब होता है जब तीनों सेक्टर इक्वली ग्रोथ करे तो उसको हम बोलते हैं बैलेंस ग्रोथ। इक्वल ग्रोथ हो रही है बिटवीन, अगर मैं बात करूं डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर, यानी तीनों सेक्टर जब इक्वली ग्रो करे तो उसको हम कहते हैं बैलेंस ग्रोथ। लेकिन यहाँ पे हमारा अनबैलेंस ग्रोथ हो रहा था, क्यों? क्योंकि प्राइमरी सेक्टर यानी एग्रीकल्चर सेक्टर तो ज्यादा ग्रो कर रहा था, एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत सारे लोग डिपेंड थे, है ना। लेकिन अगर मैं टर्शरी और अगर मैं सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर की बात करूँ तो वो बहुत ही ज्यादा कम डेवलप हो रहा था हमारे देश में, बिल्कुल इन्फेंट स्टेज थी, बिल्कुल बिगिनिंग स्टेज थी उसकी, है ना, इनिशियल स्टेज पे था। तो यही कारण है कि एग्रीकल्चर सेक्टर तो इतना डेवलप हो रहा है, लेकिन जो हमारा सेकेंडरी यानी इंडस्ट्रियल सेक्टर और सर्विस सेक्टर यानी टर्शरी सेक्टर वो बहुत ज्यादा कम डेवलप हो रहा था, बिल्कुल इन्फेंट स्टेज पे था। तो इसको हम कहते हैं अनबैलेंस ग्रोथ, कि एक तो ज्यादा ग्रो कर रहा है बाकी कम ग्रो कर रहे हैं, तो हमारे देश में अनबैलेंस ग्रोथ हो रही थी। तो वही बात करें, growth is said to be balance. Growth balance कब बोला जाएगा? जब all the sectors of the economy are equally develop, जब जब जितने भी सेक्टर्स हमारे देश के यानी तीनों सेक्टर्स इक्वली ग्रो कर रहे हैं तो हम इसको क्या बोलते हैं? बैलेंस ग्रोथ कहते हैं। But in case of India, लेकिन हमारे देश में क्या आ रहा था? Secondary and tertiary sector were in their infant stage. Infant मतलब बिल्कुल चाइल्ड एज, बिल्कुल ही बिल्कुल छोटी स्टेज पे थे, बिल्कुल वो मतलब बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे थे, बहुत ही ज्यादा बिगिनिंग स्टेज पे थे। हेंस द कंक्लूजन दैट, अरे कहाँ गया, अरे ये भी, hence the conclusion that Indian economy at the time of independence shows unbalance growth. और यही कारण है कि उस टाइम पे अंग्रेजों के समय की बात कर रहे हैं, before the independence, just before the independence अगर मैं बात करूं उस टाइम पे भी, तो हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर ज्यादा डेवलप कर रहा था। अगर दूसरी बात करूं टर्शरी और सेकेंडरी सेक्टर वो कम डेवलप कर रहा था, तो इसलिए हम उसको कहते हैं कि हमारा देश में जो अनबैलेंस क्या चल रही थी, ग्रोथ चल रही थी। तो कंक्लूजन ये निकल गया। एम आई क्लियर मेरे बच्चों? यहाँ तक डन है? कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई मुसीबत तो नहीं है? ठीक है जी, थक गए हो तो थोड़ा पॉज ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं भी एक मिनट पानी ले लूँ, फिर हम यहीं से शुरू करते हैं। चलिए जी आगे चलते हैं बेटा, नो ब्रेक, ठीक है, आप ले सकते हो, रिकॉर्डेड है आपके पास तो, है ना। चलिए जी आगे चलते हैं मेरा बच्चा। अब हम बात करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर की। Infrastructure on the eve of independence की हमारे देश में अंग्रेजों के समय की बात करें, जस्ट बिफोर द independence, जब हमारा देश आजाद नहीं हुआ था, जस्ट बिफोर द independence की अगर बात करी जा रही है तो उस टाइम पे हमारे देश का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा था। इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि road, railway, dam, school, bridges, ये इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे देश का उस टाइम की बात करी जा रही है तो वो कैसा था। अभी तक हमने किसकी बात करी, एग्रीकल्चर की बात कर ली अंग्रेजों के समय में, इंडस्ट्रीज की बात कर ली, फॉरेन ट्रेड की बात कर ली, वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ पॉपुलेशन के बारे में हमने बात कर ली उस टाइम पे, डेमोग्राफिक प्रोफाइल की बात कर ली। अब हम किस पे आ रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर पे आ रहे हैं। बस छोटी छोटी चीजें रह जाएगी, इसके बाद चैप्टर खत्म हो जाएगा। उस टाइम पे इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा था हमारे देश का, फटाफट से मुझे बता दीजिए। तो आप इंफ्रास्ट्रक्चर आपको समझ गए, road, railway, dam, school, bridges, वही सब। तो अगर मैं बात करूँ उस टाइम पे रेलवेज थी, रेलवे जरूर आई थी, ध्यान रखना 1850 में हमारे देश में रेलवेज इंट्रोड्यूस हो गई थी। हमारे देश में अंग्रेज जो है रेलवेज को ले आए थे 1850 में।
इंट्रोड्यूस हो गई थी। लेकिन जो रेलवेज है, हम हिंदुस्तानी लोग उसको यूज नहीं कर सकते, सिर्फ अंग्रेज लोग ही उसको यूज कर रहे थे उस रेलवेज को। अंग्रेज लोग किसमें यूज कर रहे थे? ताकि अंग्रेज लोग मतलब अंग्रेज रॉ मटेरियल लेके जा सके हिंदुस्तान से, इंडिया से रॉ मटेरियल लेके जा सके अपने देश में, और वहां से फिनिश गुड्स को बना के रेलवेज के थ्रू, रेलवेज के थ्रू लेके आ सके टू दी इंडिया। तो वो इसीलिए, इसलिए यूज कर रहे थे, सीधी सी बात है। यहाँ पे बना देती हूँ यार, चलो ब्रिटेन, ये हो गया इंडिया। तो रेलवेज का यूज किस लिए किया जा रहा था? ताकि रॉ मटेरियल को एक्सपोर्ट किया जाए, किया जा सके टू द ब्रिटेन, ठीक है जी। और दूसरा रेलवेज का यूज किस लिए कर रहे थे? ताकि ब्रिटेन से फिनिश गुड्स को इंपोर्ट किया जा सके टू दी इंडिया, ठीक है। तो बस वही रेलवेज का यूज कर रहे थे, ब्रिटिशर्स लोग ही यूज कर पा रहे थे, हम लोग तो यूज ही नहीं कर पा रहे थे, वही है। So benefits were only restricted to Britishers, सिर्फ अंग्रेज लोग यूज कर रहे थे। क्यों डेवलप करी थी, क्यों रेलवेज लेके आए थे? ताकि एक्सपोर्ट किया जा सके raw material from India to Britain, ताकि एक्सपोर्ट किया जा सके raw material from India to Britain and import किया जा सके फिनिश गुड्स को from Britain to India and import किया जा सके फिनिश गुड्स को फ्रॉम ब्रिटेन टू इंडिया, ठीक है जी। दूसरा रोड्स, हमारे देश में जो रोड्स थी थोड़ी बहुत ही डेवलप हुई थी, बिल्कुल थोड़ी बहुत हुई थी। वो किस पर्पस के लिए हुई थी वो बता देती हूँ। जो, जो थोड़ी बहुत रोड्स जो डेवलप हुई थी वो सिर्फ अपने फायदे के लिए करी थी, ताकि अपनी आर्मी को इधर से उधर शिफ्ट कर सके। दूसरा रॉ मटेरियल को भी इधर से उधर शिफ्ट किया जा सके, अपने सामान को भी इधर से उधर शिफ्ट कर पाए, सिर्फ उतनी ही उन्होंने रोड्स बनाई थी। बाकी जो गांवों में ऐसे ही मतलब बारिशों के टाइम में तो दलदल मच जाता था, कुछ नहीं सोचा कि यार थोड़ा खर्चा कर दे, हमारे देश का जो पैसा है, हमारे देश में जो सरप्लस आ रहा था एक्सपोर्ट करने पे, रॉ मटेरियल को बेचने में जो पैसा आ रहा था वो हमारे देश की सड़कों पे लगा दे, हमारे देश में डेवलपमेंट पे लगा दे, घंटा फर्क नहीं पड़ता था उनको, कुछ ही नहीं कर रहे थे हमारे देश की डेवलपमेंट के लिए। जो रोड्स बनाई थी वो भी अपने फायदे के लिए बनाई थी, ताकि मोबिलाइज कर सके अपने आर्मी को from one place to another. Mobilise का मतलब मूवमेंट हो सके आर्मी की एक जगह से दूसरी जगह, या फिर अपने रॉ मटेरियल को शिफ्ट कर सके एक जगह से दूसरी जगह, अपने सामान को इधर से उधर शिफ्ट करने में उन्होंने थोड़ी बहुत सड़कें बनाई थी। कोई एफर्ट नहीं लिया उन्होंने, no efforts were made to develop the all weather roads in rural areas, कि गांवों में सारे वेदर्स में जो काम आ जाए वो सड़क बना दे, यानी जो ड्रेनिंग सी-, रेनी सीजन में भी, क्योंकि बारिश के टाइम तो दलदल मच जाता कि उस टाइम के लिए काम आ जाए, उनके लिए सड़कें बना दूं, दलदल मच जाता था उस टाइम पे। As a result, people living in rural areas suffered a lot at the time of natural calamities. तो जो गांवों में जो लोग थे वो इतना ज़्यादा सफ़र करते थे नेचुरल कैलेमिटी के टाइम पे, कोई, अ, आंधी आ जाए उस टाइम पे उनको बहुत दिक्कत होती थी, या बाढ़ आ जाए या एकदम तेज ब-, बारिश आ जाए तो उन, उस टाइम पे उनको बहुत दिक्कत होती थी, दलदल मच जाता सब कुछ, बहुत प्रॉब्लम होती थी, ठीक है। तीसरा सी पोर्ट की हम बात करें, सी पोर्ट मतलब समुद्री की, समुद्र की बात करें सी पोर्ट के थ्रू। तो अगर मैं बात करूं सी पोर्ट जो है वो थोड़े बहुत डेवलप हुए थे, बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं होते पहली चीज, जो थोड़े बहुत डेवलप हुए थे वो भी सिर्फ उनके फायदे के लिए होते। कैसे? सी पोर्ट मतलब सीज के थ्रू, सी के थ्रू यानी वो शिप्स के थ्रू, अगर मैं बात करूं शिप्स के थ्रू वो सामान को इधर से उधर करते थे, यानी शिप्स के थ्रू वो क्या करते थे, इंडिया से एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट करवाते थे रॉ मटेरियल और ब्रिटेन ले जाते थे। और शिप्स के थ्रू वो क्या करते थे, इंपोर्ट, हम जो इंडिया है शिप्स के थ्रू क्या करते थे, इंपोर्ट करते थे फिनिश गुड्स को फ्रॉम ब्रिटेन टू इंडिया। तो शिप्स के थ्रू वो अपना काम करते थे ताकि रॉ मटेरियल लेके जा सके शिप्स के थ्रू और प्रोडक्शन करके फिनिश गुड्स को शिप्स के थ्रू लेके आ सके इंडिया में। तो वो इसलिए यूज करते थे। तो वो भी सिर्फ अपने फायदे के लिए। तो पहले तो डेवलप्ड ही बहुत कम हुआ था, लेकिन जो भी डेवलप हुआ था सिर्फ अंग्रेजों ने अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, अपने बेनिफिट्स के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत डेवलप किया था। उसका क्या पर्पज के लिए यूज करते थे वही है जो आपको बताया, सेम पॉइंट है, देख लेना एक बार, पॉज करके पढ़ लेना। चलिए जी, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? नेक्स्ट पॉइंट है कम्युनिकेशन, पोस्ट एंड टेलीग्राफ्स की बात कर रहे हैं। कम्युनिकेशन, पोस्ट एंड टेलीग्राफ। देखो अंग्रेजों से पहले तो क्या था, कबूतर जा जा जा, कबूतर जा जा जा, यही था यार, कुछ भी चिट्ठी वाला सिस्टम था यार, कबूतर के पकड़ा दी वो इधर से उधर ले जाता था या जो भी वो था। लेकिन अब अंग्रेजों ने देखा कि भाई उनको अब लॉज बनाने हैं, ऑर्डर्स बनाने हैं, है ना। होता था उनको कि भाई गुलाम बनाना है तो बहुत सारे रूल्स, रेगुलेशन, पॉलिसीज, लॉज बनाने हैं, बहुत सारे ऑर्डर्स वगैरह पास करवाने। तो उन्होंने, उन्होंने बोला कि भाई कुछ तो कम्युनिकेशन का सोर्स करना बैठेगा, करना पड़ेगा। देखो भाई सीधी सी बात है, मैं इंडिया में बैठा हूँ, मुझे बात करनी है मेरे कोई सीनियर बंदे से जो बैठा है ब्रिटेन में, मान लो एग्जाम्पल ले रही हूँ। तो अब मैं क्या करूंगी, मैं पहले जाऊंगी, फिर उनसे बात करूंगी, फिर मैं वापस आऊंगी, बहुत दिक्कत होती थी, नहीं कर सकती थी। तो उन्होंने पोस्ट का सिस्टम निकाला कि पोस्ट वगैरह करके पोस्ट कर देते थे, चिट्ठी को पोस्ट किया जाता था, ठीक है, पोस्ट हो जाती थी, फिर वहां से उनका रिप्लाई आता था। एक तो ये हो गया, ये हो गया। दूसरा टेलीग्राफ, जो सबसे बढ़िया चलता था टेलीग्राफ। टेलीग्राफ अगर आप देख पा रहे हो, ये टेलीग्राफ है, वो ऐसे ऐसे करते थे, टक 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 टक, टाइप फॉर्म में होता था, टाइप फॉर्म में होता था और उनके पास मैसेज पहुंच जाता था, प्रिंटेड फॉर्म में उनके पास मैसेज पहुंच जाता था कि ये, फिर उसके बाद वो टक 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 करके जवाब दे देते तो हमारे पास जो रिप्लाई आ जाता था। तो बहुत सारे अंग्रेज लोग यही करते थे कि क्या करना है, कैसे उनको गुलाम बना के रखना है, क्या क्या करना है, क्या क्या पॉलिसीज लेनी है, कैसे लॉज ऑर्डर्स मेंटेन करने हैं, सब कुछ करके वो ऐसे टेलीग्राफ के थ्रू बातचीत करते थे, कम्युनिकेट करते थे। तो यही सब है। और टेलीग्राफ इतना महंगा कर दिया था उन्होंने, ये जो मशीन आप देख रहे हो, जो टेलीग्राफ वो इतना एक्सपेंसिव होता था, वो जानबूझ के उन्होंने इतना एक्सपेंसिव रखा था ताकि जो, ताकि जो इंडियन लोग हैं उसको अफोर्ड ही ना कर पाए और सिर्फ वही लोग ही उसको यूज कर पाए और अपने लॉज और ऑर्डर्स को मेंटेन कर पाए। ये भी किया उन्होंने। तो वही है, तो सिस्टम ऑफ इलेक्ट्रॉनिक टेलीग्राफ जो था वो इंट्रोड्यूस किया, बहुत ज्यादा हाई कॉस्ट पे इंट्रोड्यूस किया, सो that Indian people तो उसको अफोर्ड ही नहीं कर पाए। जो पर्पस था इस कम्युनिकेशन का, चाहे वो पोस्ट हो चाहे टेलीग्राफ, उसका मेन पर्पस क्या था, लॉज और ऑर्डर्स को क्या करना, मेंटेन करना, सिंपल सी बात है, ठीक है। अपनी बुक को पढ़ लेना, ईजी हो जाएगा अब आपके लिए बुक पढ़ना, आसान हो जाएगा, ठीक है। ये नोट्स भी बन गए, वो नोट्स भी आ गए, दोनों को मिक्स करके बढ़िया तरीके से बना लेना। चलिए जी, अब देखो, अब मैंने आपको बोला था, अब सारा निचोड़ पढ़ लिया चैप्टर का कि क्या क्या अंग्रेजों ने किया। अंग्रेज आए हमारे देश में तो हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर की क्या हालत कर दी थी उन्होंने, इंडस्ट्रियल सेक्टर की क्या हालत कर दी थी, है ना, फॉरेन ट्रेड की क्या हालत हो गई थी हमारे देश में, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या था हमारे देश का, हमने सब पढ़ लिया, पढ़ लिया। अब हम बात करते हैं कुछ पॉइंट्स है, फटाफट से एक बार देख लीजिए।
ठीक है जी। तो अब वही है Indian economy during the British rule की हमारे देश की क्या हालत थी अंग्रेजों के समय में। तो सबसे पहले वही है स्टेगनेंट इकोनॉमी, हमारा देश रुक गया था, ग्रोथ ही नहीं हो रही थी हमारे देश में, क्योंकि अंग्रेज जो कर रहे थे अपने खुद के लिए कर रहे थे, हमारे देश की डेवलपमेंट के लिए तो कुछ कर ही नहीं रहे थे। तो हमारा देश रुक गया था, हमारे देश की जीडीपी रुक गई थी। बैकवर्ड इकोनॉमी, हमारा देश बिछड़ता जा रहा था, गरीबी आ गई थी हमारे देश में, फेमिनिस्ट भूखमरी आ गई थी हमारे देश में, हमारे देश में कोई डेवलपमेंट ही नहीं हो रही थी, कोई ग्रोथ ही नहीं हो रही थी। इवन जो हमारे देश में पैसा आता था वो पैसा तो वो अंग्रेज अपने फायदे के लिए यूज करते थे, अपने खुद के एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस उठाने के लिए, खुद की बिल्डिंग्स बनाने के लिए, खुद की आर्मी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उसमें खर्च रहे थे। हमारे देश के लिए तो कुछ खर्च ही नहीं रहे थे। हमारे देश में तो इतनी गरीबी आ गई थी, लोग मर रहे थे, फेमिनिस्ट की प्रॉब्लम आ गई थी, भूखमरी की प्रॉब्लम आ गई थी। तो ये प्रॉब्लम आ गई थी, बहुत ज्यादा बैकवर्ड हो रही थी हमारी इकोनॉमी, ठीक है। Dominance of agriculture, agriculture sector पे उन्होंने इतना ज्यादा डोमिनेंस किया, बहुत ज्यादा डोमिनेट किया, जमींदारी सिस्टम ले आए थे, प्रोडक्शन हमारे देश में बहुत ज्यादा कम हो रही थी, बहुत ज्यादा जमींदार सिस्टम था, बहुत ज्यादा गैप था जमींदार और उसके बीच में, फार्मर्स के बीच में बहुत ज्यादा एक्सप्लोइटेशन होता था। तो ये सारी चीजें आप इसमें मेंशन कर दोगे, जमींदारी सिस्टम को थोड़ा एक्सप्लेन कर देना हो जाएगा। डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रीज को हटा दिया, आते ही हमें इतना एक्सप्लॉइट किया कि हम, हमें इंडस्ट्रीज हटा दिया और हमें एक्सपोर्टर बना दिया रॉ मटेरियल का, instead of the exporter of finish goods. हमें बोला तुम सिर्फ रॉ मटेरियल की बने जाओ, एग्रीकल्चर में जाओ, खेती बाड़ी करो और हमारे लिए रॉ मटेरियल बनाओ, हम जाएंगे अपने देश में प्रोडक्शन करके तुम्हें आके बेच के लूट के खाएंगे। दूसरा क्या किया, डिस्क्रिमिनेटेड टैरिफ पॉलिसीज लेके आए। तो इस चक्कर में इंडस्ट्रीज कितनी हट गई थी हमारे देश में। पहले तो एक्सप्लॉइट करके हटाया, लेकिन अगर कुछ लोग एक्सप्लॉइट से नहीं माने तो उनके लिए फिर वो इन, अ, वही डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी ले आए। हैवी डिपेंडेंस ऑन इंपोर्ट्स, हम लोग क्या था, अब एक बात बताओ, इंडस्ट्रीज हमारे देश से हट गई, अब हम एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे फिनिश गुड्स को, अब इंडस्ट्रीज अब हमारे देश से हट गई तो अब जो सामान है वो हम कहाँ से खरीद रहे थे, ब्रिटेन से खरीदे थे। इंपोर्ट किससे कर रहे थे, ब्रिटेन से। तो बहुत ज्यादा depend, heavy dependency on imports पे हम डिपेंड हो गया था हमारा देश। बहुत ज्यादा जो सामान है ब्रिटेन से आ रहा था, बाहर की कंट्री से हम इंपोर्ट कर रहे थे, ब्रिटेन से हम बहुत ज्यादा फिनिश गुड्स को क्या किया जा रहा था, इंपोर्ट किया जा रहा था। तो वही वाली हालत है। लिमिटेड अर्बनाइजेशन, अर्बन एरियाज बहुत ज्यादा लिमिटेड थे। क्यों? क्योंकि मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन थी किस पे, एग्रीकल्चर पे थी, ठीक है। एग्रीकल्चर का मतलब क्या है, किस पे थी, अर्बन एरिया, एग्रीकल्चर मतलब रूरल एरियाज, खेत वगैरह कहाँ पे है, रूरल एरियाज में ना। तो मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन थी किस पे, एग्रीकल्चर पे थी, ठीक है, यानी रूरल एरियाज में थी। तो इस चक्कर में जो अर्बन एरियाज थे वो बहुत ही ज्यादा क्या थे उस टाइम पे लिमिटेड थे। तो ये ये बहुत बड़ी समस्या थी। नेक्स्ट, सेमी फ्यूडल इकोनॉमी की अगर मैं बात करूं, सेमी फ्यूडल इकोनॉमी मतलब एक तरह से मिक्स्ड इकोनॉमी, आपकी बुक में ये लिखा हुआ है, पॉइंट स्पेशली लिखा हुआ है, सेमी फ्यूडल इकोनॉमी और the mixed economy. Mixed economy थी यानी पूरा गवर्नमेंट, ऐसी इकोनॉमी जिसमें ना ही पूरा गवर्नमेंट है ना ही पूरा कैपिटलिज्म है, यानी ना ही पूरा इंडिविजुअल है। तो अगर उस टाइम की बात करूं तो उस टाइम तो ब्रिटिश गवर्नमेंट का पूरा कंट्रोल था, तो इसको हम बोलते हैं सेमी फ्यूडल इकोनॉमी, जिसको आप मिक्स्ड इकोनॉमी भी लिख सकते हो यहाँ पे वर्ड, ठीक है जी। यहाँ तक डन हो गया। चलिए जी, अब बहुत कम पॉइंट रह गए, लो जी बस दो चीजें रह गई, चैप्टर को हम फिर यहीं पे समाप्त कर देंगे, ठीक है। चलिए जी, क्या है आपका अगला, Was there any positive impact of the British rule? कि भाई देखो भाई, अंग्रेजों ने बहुत बुरी हालत कर दी हमारे देश की, इतनी प्रॉब्लम्स हुई हमारे देश को, बैकवर्ड हो गया हमारा देश, रुक गया हमारे देश का जीडीपी नहीं बढ़ रहा, हमारे देश में ग्रोथ नहीं हो रही थी, इतनी समस्याएँ हुई हमें हमें अंग्रेजों से, अंग्रेजों के आने से। अब भाई 1947 को हमारे देश को मिली आजादी। अब अंग्रेजों को क्या कर दिया, दफा कर दिया। अब अंग्रेजों को दफा करने के बाद, लेकिन हमें पता है पूरी तरह आजादी हमें 1950 में मिली, ये जरूर याद रखना। अब अंग्रेजों को दफा करने के बाद क्या हमारे देश में कुछ पॉजिटिव हुआ अंग्रेजों के, मतलब अगर मैं बात करूं अंग्रेजों के आने से क्या थोड़ा बहुत कुछ पॉजिटिव हुआ, तो वही बात करें, was there any positive impact, क्या कुछ पॉजिटिव हुआ of the British rule of India, यानी अंग्रेज जब हमारे देश में तो क्या उससे हमें पॉजिटिव हुआ? अब वो तो चले गए, लेकिन उनके रहने से क्या कुछ पॉजिटिव आया हमारे देश में? तो कुछ चीजें पॉजिटिव भी है। सबसे पहले रेलवेज आई, रेलवेज नो डाउट वो अपने फायदे के लिए लेके आए थे ताकि सामान को इधर से उधर लेके जा सके, लेकिन वो तो चले गए। अब रेलवे से उठा के नहीं लेके जाएँगे ना, रेलवे से हमारे देश में रही, तो इस चक्कर में हमारे देश में रेलवेज आ गई। अगर वो नहीं होते तो हमें पता नहीं कितने और साल लग जाते रेलवेज को लाने में, तो वो वो चले गए तो रेलवेज हमारे पास रहेगी, तो रेलवेज हमारे देश में आई। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक नंबर के हिसाब से बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ध्यान समझना, एक नंबर के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। जो रेलवेज आई थी वो हमारे देश में 1850 में थे, लेकिन जो पहली रेलवे चली थी, जो पहली ट्रेन चली थी, जो पहली ट्रेन चली थी वो बॉम्बे से थाने चली थी, याद रखना, बॉम्बे से थाने चली थी। और वो चली कब थी? 1853 में चली थी। कब चली थी? 1853 में। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, पता क्या लिखते हो तुम, कौन पहली ट्रेन कब चली थी बॉम्बे से थाने, तो आप लिख देते हो 1850। बच्चा रेलवे आई 1850 में थी, लेकिन जब पहली ट्रेन चली थी वो कब चली थी, बॉम्बे से थाने कब चली थी, 1853 में चली थी, तो देख लेना, ठीक है। तो पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा point, introduction of money transaction. उससे पहले जो हमारे देश में बार्टर सिस्टम होता था, है ना, goods are exchange with goods, लेकिन जब अंग्रेज आए तो लोगों के जो पैसा देखा उन्होंने, तो लोगों के अंदर पैसे का लालच आया, पैसे कमाने का लालच आया उनके बीच में, है ना, ये हमने बात करी। तभी तो आपने देखा होगा पहले सबसिस्टेंस फार्मिंग थी, कोई लालच नहीं था। उसके बाद कमर्शियलाइजेशन हो गया, पैसा मोह माया से थोड़े जुड़ गए लोग, जब अंग्रेजों को देख लिया तो थोड़ा बहुत उनमें भी आ गया, ठीक है। तो हुआ क्या, money monetary transaction, money transaction, money का इंट्रोडक्शन हुआ। इससे पहले बार्टर सिस्टम था, फिर क्या आ गया, मनी की ट्रांजेक्शन होगी, मनी की फॉर्म में लेन देन होने लग गया। फिर उसके बाद फिर आगे कमर्शियल फार्मिंग, इससे पहले हमें पता है सबसिस्टेंस फार्मिंग थी, जो भी गुड्स बनते थे वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए बनते थे, लेकिन अब कमर्शियल फार्मिंग होने लगी, जो भी गुड्स वगैरह बनाते बनाई जाती थी या जो भी क्रॉप्स वगैरह उगाते थे, क्रॉप्स ले लो, सॉरी गुड्स बोल देती हूँ मैं, ठीक है, जो भी पहले क्रॉप्स उगती थी वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए उगती थी, अब जो क्रॉप्स उगती है वो किस पर्पज के लिए उगती है, बेचने पर्पस के लिए भी लोग जो है उगाने लगे थे, तो कमर्शियल हो गए थे, कमर्शियलाइज कमर्शियल फार्मिंग होने लगी थी, कैश क्रॉप्स उगने लगी थी हमारे देश में। चलिए जी, एडमिनिस्ट्रेशन सेटअप। अब हमने बात करी, हम लोग एक्सपोर्टर थे रॉ मटेरियल के अंग्रेजों के समय में, तो हमारे देश में पैसा आता था। अंग्रेज कहाँ यूज करते थे? अपनी खुद की बिल्डिंग्स, ऑफिसेज, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसेज बनाने में, है ना, ये सब में। अब वो तो चले गए, अब बिल्डिंग तो उखाड़ के नहीं लेके जा सकते, और जो बिल्डिंग बनी है वो हम कौन, हम यूज करें। बड़े बड़े पॉलिटिशियंस वगैरह उस पर बैठते हैं, प्लानिंग्स करते हैं देश की, तो हम बात करते हैं, ठीक है। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन सेटअप जो है वो छोड़ के गए हैं लेगेसी, वो हमारे देश के लोग, हमारे देश के नेता लोग, पॉलिटिशियंस वगैरह उसको यूज कर रहे हैं। Next, control of feminist. Feminist यानी भुखमरी की प्रॉब्लम भी कंट्रोल हुई है, मैंने आपको पहले भी बताया था अंग्रेजों के समय में तो बहुत ज्यादा भुखमरी थी, लेकिन आफ्टर the independence हमने देखा फेमिनिस्ट की प्रॉब्लम जो है हमारे देश में बहुत ज्यादा कंट्रोल होने लगी थी। एटलीस्ट कोई बंदा भुखमरी से मर नहीं रहा था, ये सिचुएशन हमारे देश में कंट्रोल हो गई थी। तो ये कुछ पॉजिटिव बात कर रहे हैं कि अंग्रेजों के आने से हमारे देश में ये कुछ पॉजिटिव चीजें हुई थी जो अंग्रेजों के जाने के बाद हमने उसको इस्तेमाल किया था। ये हमने देख लिया, यहाँ तक ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी कोई मुसीबत तो नहीं होगी मुझे लग रहा है, आसान से पॉइंट से। चलिए जी, अब एक टॉपिक और है, फिर इस चैप्टर को हम क्या करते हैं, अंत कर देंगे, ठीक है, बस यही है ना यस, बस तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है, दी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीन नंबर के हिसाब से ये क्वेश्चन आ जाता है आपका, दो नंबर तीन नंबर के हिसाब से आ जाता है, चार नंबर का कम देखा जाता है बट तीन का आ जाता है, दो का भी आ जाता है, दो तीन नंबर का आ जाता है, दो से तीन नंबर का, ठीक है, तो दो से तीन नंबर का क्वेश्चन आ जाता है। तो टॉपिक है आपका Suez Canal and access to Indian market. Suez Canal क्या, सुएज कैनाल देखो मैं समझाती हूँ, पहले टॉपिक को समझो फिर हम इस पे आएंगे। क्या होता था, ये मान लो ब्रिटेन है, ठीक है जी, ये मान लो हमारा भारत, ये हमारा भारत, ये हमारा हो गया इंडिया, ठीक है। पहले क्या होता था, ये सी के थ्रू हमने बात करी, सी के थ्रू सामान जाता था, तो ब्रिटेन और इंडिया के बीच में हमें पता ट्रेड होता था। इंडिया, ब्रिटेन क्या करता था, नॉर्मली क्या करता था, रॉ मटेरियल, ब्रिटेन क्या करता था, सामान ले जाता था, रॉ मटेरियल ले जाता था अपने देश में और उससे प्रोडक्शन करता था और फिनिश गुड्स को हमारे देश में आके बेचता था, यही करता था, रॉ मटेरियल ले जाता था सीज के थ्रू। नॉर्मली क्या था, सी के थ्रू रॉ मटेरियल उठा के ले जाता था, फिर अपने देश में प्रोडक्शन करता था, प्रोडक्शन करने के बाद फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करने के बाद सी के थ्रू हमारे देश में ले आता था। रेलवेज के थ्रू भी आते थे, सीज के थ्रू भी आती थी, तो वो सारी चीजें, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ सी के थ्रू हमारे देश में आ जाता था, रेलवेज का ज्यादा यूज देश के अंदर ही होता था। आ, अगर मैं बात करूं रेलवेज का ज्यादा जो इस्तेमाल होता था ना बेटा, वो होता था आ, एक जगह से, जैसे दिल्ली से मुंबई सामान भेजना है, मुंबई से चेन्नई सामान भेजना है, इसमें वो ज़्यादा इसको यूज़ करते थे अपने सामान को बेचने पर्पस के लिए, जो हम लोग यूज़ नहीं करते थे, हम बैलगाड़ी पे थे। चलो एक बार छोड़ो, यहाँ पे आ जाओ फटाफट से। चलिए जी, सुएज कैनाल पे थे ना, यहाँ इंडिया है, ये मान लो ब्रिटेन है, ठीक है जी। आ, ब्रिटेन लोग क्या करते थे, सामान ले गए सी के थ्रू, ठीक है, रॉ मटेरियल ले गए, प्रोडक्शन करी, सी के थ्रू ले आए। तो पहले जब सामान लेके जाते थे ना तो उनको बहुत लंबा चक्कर काटना पड़ता था, अफ्रीका से होके गुजरना पड़ता था। जब सी के थ्रू, सी के थ्रू यानी शिप्स के थ्रू जब सामान आता था, रॉ मटेरियल वगैरह लेके जाते थे शिप्स के थ्रू, तो अफ्रीका से होके आना पड़ता था, फिर प्रोडक्शन करके जो भी प्रोडक्शन हुई, प्रोडक्शन करके फिनिश गुड्स कन्वर्ट हुए तो फिर से अफ्रीका से होके निकलना पड़ता था, तो बहुत ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा हो जा, हो जाता था, फ्यूल वगैरह लगता था यार, सीधी सी बात है, फ्यूल वगैरह बहुत ज्यादा लगता था, तो इस चक्कर में बहुत ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा होता था, ठीक है, सीधी सी बात है, क्योंकि अफ्रीका से होके गुजरना पड़ता था। तो इन्होंने क्या किया अंग्रेजों ने, अंग्रेजों ने बीच में पेड़ पौधे काट के एक कैनाल बना दी, पेड़ पौधे काट दिए, एक कैनाल बना दी, एक समुद्र सा, एक बना दी, कैनाल सी बना दी, ठीक है। अब शिप्स यहाँ से जाने लगी, इस कैनाल का नाम दे दिया उन्होंने सुएज कैनाल। क्या नाम दे दिया? Suez canal. अब जो शिप्स है वो यहाँ इस, इस कैनाल से जाने लगी, यानी अब जो रॉ मटेरियल है इंडिया से ब्रिटेन शिप्स के थ्रू ऐसे जाने लगा, फिर वो प्रोडक्शन कर रहे थे, प्रोडक्शन करके फिनिश गुड्स भी इस कैनाल से लेके जाने लगे। अब रास्ता इनका छोटा हो गया, पहले कहाँ से होके आना पड़ता था, अब उन्होंने रास्ता क्या कर दिया, छोटा कर दिया, एक आर्टिफिशियल कैनाल बना दी। अब इसके थ्रू जो है रॉ मटेरियल इधर से उधर जा रहा है, ठीक है, और फिनिश गुड्स भी इधर से उधर जा पा रही है। इस चक्कर में अब ब्रिटेन की क्या होगी, अब ब्रिटेन के लिए ट्रांसपोर्टेशन खर्चा कम हो गया, फ्यूल कम लग रहा है, पहले कहाँ से घूम के आना पड़ता था, ट्रांसपोर्टेशन खर्चा बहुत होता था, अब फ्यूल कम लगेगा, ट्रांसपोर्टेशन खर्चा कम हो गया। तो अब यही हम बात करें तो यही आपकी सुएज कनाल है। सुएज कनाल आई कब थी, हम बात करेंगे 1869 में, जो बेसिकली सुएज कनाल उन्होंने बनाई थी, ठीक है। तो पहले उनको अफ्रीका से होकर गुजरना पड़ता था, तो उन्होंने एक आर्टिफिशियल कैनाल बना दी ताकि उनके लिए ईजी हो जाए रॉ मटेरियल को इधर से उधर लेके जाने में और फिनिश गुड्स को इधर से उधर लेके जाने में, और जिससे उनका ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बहुत बचा था। और एक फायदा ये हुआ था, अब ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा जब बचा ना तो उनकी मोनोपोली हो गई थी। मोनोपोली का मतलब क्या है, जब उन्होंने देखा, ब्रिटेन ने देखा यार बढ़िया यार कितना सही खर्चा बच रहा है मेरा, तो उन्होंने क्या कर दिया, ज्यादा ज्यादा जो है रॉ मटेरियल लेके आने लगे यहाँ पे और ज्यादा ज्यादा फिनिश गुड्स को इंडिया में लेके जाने लगे बेचने के लिए। तो इस चक्कर में जो ब्रिटेन की है वो मोनोपोली हो गई थी इंडियन मार्केट पे, ज्यादा ज्यादा इंडिया का रॉ मटेरियल लेके आने लगे थे, ज्यादा ज्यादा प्रोडक्शन करके इंडिया में सामान अपना बेचने लगे थे। तो इंडियन मार्केट पे जो ब्रिटेन की है वो मोनोपोली हो गई थी। क्यों? क्योंकि छोटा रास्ता पड़ने के चक्कर में उनकी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बहुत बच गया था, फ्यूल जो है बहुत ज्यादा सेव हो गया था, तो खर्चा बचने के चक्कर में वो ज्यादा ज्यादा जो है इम्पोर्ट, ज्यादा ज्यादा जो है, अगर मैं बात करूँ ब्रिटेन ज्यादा ज्यादा रॉ मटेरियल खरीदने लग गया था और ज्यादा ज्यादा फिनिश गुड्स को इंडिया में आके बेचने लग गया था। तो उनकी मोनोपोली हो गई थी किसकी, ब्रिटेन की, किस पे, इंडियन मार्केट पे। चलिए एक बार पढ़ लेते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा, फटाफट से देखिए। सो सुएज कनाल क्या एक आर्टिफिशियल वाटरवे है। एक आर्टिफिशियल क्यों बोला गया? क्योंकि पहले से नहीं बनी हुई थी, इसको बनाया गया स्पेशली, पेड़ पौधे काट के बनाया गया। तो एक artificial waterway which provides a direct trade between India and Britain, जिससे क्या हो गया, डायरेक्ट ट्रेड होने लगा इंडिया और ब्रिटेन के बीच में, एक डायरेक्ट ट्रेड होने लगे। उनको अफ्रीका से गुजरना नहीं पड़ रहा था, एक डायरेक्ट ट्रेड होने लगे इंडिया और ब्रिटेन के बीच में। आगे सुएज कनाल ओपन कब हुई थी? 1869 में। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है वन मार्क के हिसाब से एमसीक्यू के लिए भी कि सुएज कनाल कब आई थी? 1869 में आई थी, ठीक है। अब क्या हो गया, एक कैनाल बना दी तो इसकी वजह से क्या हुआ, रास्ता छोटा हो गया तो उनका फ्यूल का खर्चा बढ़ गया, यानी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बहुत ज्यादा बचने लगा। इससे हुआ क्या था, significantly reduce the cost of transportation, transportation of goods between Britain and India. India से जब ब्रिटेन इधर से उधर जो भी इनका व्यापार होता, ट्रेड हो रहा था, है, अब उनके बीच में जो ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा जो है बहुत ज्यादा क्या हो गया था, बच गया था उनका, ठीक है। अब आगे देखो, अब इतना ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बच गया तो अब ब्रिटेन वाले लोग सोचने लगे यार बढ़िया सस्ता पड़ने लगे, तो ज्यादा ज्यादा जो है सामान खरीदने लगे, ज्यादा ज्यादा रॉ मटेरियल खरीदने लगे और ज्यादा ज्यादा फिनिश गुड्स इंडिया में जाके बेचने लगे, जिसके चक्कर में ब्रिटेन की क्या हो गई थी, मोनोपोली हो गई थी। तो वही बात करें, a significant reduction in transportation cost, बहुत ज्यादा ट्रांसपोर्ट का खर्चा जो है बचने लग गया था। इससे क्या हो गई थी, मोनोपोली हो गई थी। मोनोपोली मतलब ब्रिटेन का कंट्रोल हो गया, मोनोपोली हो गया था control of Indian foreign trade by the British government. जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, जो अंग्रेज थी, जो ब्रिटिश सरकार थी, जो हमारी ब्रिटिश, जो ब्रिटिश सरकार थी, उन्होंने क्या किया, मोनोपोली कर ली थी किस पे, सारा का सारा कंट्रोल हो गया था इंडियन फॉरेन ट्रेड पे। वो ज्यादा ज्यादा इंडिया से सामान रॉ मटेरियल खरीद रहे थे, ज्यादा ज्यादा फिनिश गुड्स को बेच रहे थे। तो इंडियन फॉरेन ट्रेड पर ब्रिटिश सरकार की क्या हो गई थी, मोनोपोली हो गई थी। वो ज्यादा ज्यादा सामान खरीद रहे थे और ज्यादा ज्यादा प्रोडक्शन करके फिनिश गुड्स को इंडिया में आके बेचने लगे थे। तो वही बात करें तो एक तरह से ब्रिटेन की मोनोपोली होगी थी। तो मोनोपोली किसकी होगी थी, ब्रिटेन की, ठीक है। ब्रिटेन मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट की मोनोपोली हो गई थी, ब्रिटिश सरकार की जो है मोनोपोली हो गई थी। किस पे मोनोपोली हो गई थी, क्या कंट्रोल हो गया था, कंट्रोल हो गया था पूरा इंडियन फॉरेन ट्रेड पे। इंडिया और फॉरेन के बीच में जो, मतलब इंडिया और ब्रिटेन के बीच में जो भी ट्रेड हो रहा था उसके बीच में उनकी क्या हो गई थी, मोनोपोली हो गई थी। एम आई क्लियर? पूरा कंट्रोल हो गया था ब्रिटेन का, ब्रिटिश गवर्नमेंट का। एम आई क्लियर मेरा बच्चा? तो ये आपका टॉपिक था, इंपॉर्टेंट है, तीन नंबर के हिसाब से अच्छे से उम्मीद है आपको यहाँ तक समझ आया होगा। तो यहीं पे बेटा चैप्टर अंत होता है, एक बार देख लीजिए, ये हमारे सारे टॉपिक्स हैं, हमने कर लिए, ठीक है, ये गलती से लिखा गया। चलिए जी, तो ये बेटा आपके कुछ टॉपिक्स हैं, हमने अच्छे से कर लिए, देख लेना सारे टॉपिक्स को बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने इसको पढ़ लिया है। चलिए जी, तो यहीं से आपको थैंक यू लेंगे, अलविदा कहेंगे। So thank you so much last तक बने रहने के लिए, बस ऐसे ही अपना प्यार देते रहो, ठीक है। उम्मीद है आपको चैप्टर अच्छे से समझ आया होगा, ठीक है, बहुत अच्छे से कोशिश करिए आपको डीप में समझाने की। सो बस मिलते हैं आपसे जल्द नेक्स्ट क्लास में, ठीक है जी, एक नए चैप्टर के साथ। So bye bye, take care, enjoy, love you all.